चलो, futures का discussion स्टार्ट कर रहा हूं, देखना, let's say, time 0, time capital T, this is time small t, that is during the life of the contract, ठीक है, time 0 पे S0 दिया होगा, इससे F निकल आएगा, F क्या रहेगा, S0 into 1 plus R, hold to the power T, ठीक है, अब देखना, forward के case में क्या होता है, आप time 0 से चालू होते हो, आपको maturity पे, maturity पे जाके, पूरे के पूरे trade से exit करने मिलता है, दुबारा, मैंने यहाँ पे contract किया, यहाँ पे S0 था 20, F था 25, किया था ना, हमने एक question ऐसा, F was 25, isn't it, बड़ा सा example चेंज कर रहा हूं, time is equal to 1 year, लिया, R ले लिया मैंने 10%, ठीक है, F कितना आएगा, 22, F will be 22, correct, अब एक चीज देखना, वापस चलते हैं, potatoes वाले case में, यहाँ पे, F plus कौन करेगा, MacDs, और F minus कौन करेगा, farmer, ठीक है, दोनों ने किया, at 22, ठीक है, हम time 1 पे पहुँचे, time 1 पे, let's say, S1 is equal to 75 रुपीज, इसका क्या मतलब हो गया, S1 is equal to 75 रुपीज, who has won the bet, MacDs has won the bet, MacDs has won the bet, correct, MacDs को डर था, कहीं भाव बढ़ना चाहिए, भाव बहुत जादा ही बढ़ गया है, ठीक है ना, हम एक साल के बाद पहुचे, MacDs पहुचा, farmer के पास, कह रहा है, या तो physical delivery दे दे, आलू दे दे, मुझसे 75 रुपीज ले ले, cash settlement कर दे, at time 1 होना क्या चाहिए, MacDs बोल रहा है farmer को, कि भाव तुम मुझे चुप चाफ से 53 का cash settlement कर दे, और मैं जाके market से trade कर लूँगा, मैं market से क्या trade करूँगा, मैं potatoes ले लूँगा, और उन्हें 75 रुपीज दे दूँगा, MacDs के angle से, cash outflow कितना हुआ, minus 75 plus 53 is equal to minus 22, यही उसका contract था, तो यह whole true भी हो रहा है, पिल्कुल perfect है, यह यहाँ पहुँचे, MacDs वाले पहुँचे farmer के पास, कह रहे हैं मेरे 53 रुपे निकालो, farmer कह रहे हैं, जो करना कर ले, एक रुपे निदूँगा, possible, not possible, पॉसिबल, not possible, counter party risk है या नहीं है इस केस में, MacDs कह रहे हैं, तुमने यह contract sign किया था, farmer कह रहा है, contract यह तेल लेने, जन नहीं करता आप में कुछ भी, MacDs कह रहे हैं, मैं तुझे sue कर दूँगा, farmer कह रहे हैं, जकर, क्यों, वो कह रहे हैं, मुझे क्या परवा है, क्या होगा मेरा, तेरी केस लड़ने की cost जादा आजाएगी, यहां क्या, पच्चिस, पचास जार लाख रुपे का loss होगा, उससे आदा तो, केस में लगा देगा तू, जाहां मेरे को यह contract and honor नहीं करना है, is this possible, the answer is very much yes, अब सुनना forward और future में फरख है, forward में, forward को कहते हैं, OTC, over the counter, forward is in OTC contract, over the counter exchange, बतब over the counter, this happens, over the counter मतलब, what is the meaning of the word counter, table, over the counter, तो, बैट के दो parties, one on one negotiate करती है, तो उस वज़े से यह जो contract होता है, यह customized होता है, जब मेगडी यह contract करता होगा, जब मेगडी यह contract करता होगा, तो मुझे बताओ, वो इसमें बोलता होगा कि नहीं बोलता होगा, तो मुझे जो आलू supply करोगे, जो farmer मुझे potatoes supply करेगा, यह लिखता होगा ना कौन सी variety के आलू होगे, कौन सी size के potatoes होगे, हाँ या ना, यह लेज या मेगडी अगर यह contract कर रहा है, तो उस पर लिखते होगे, कि तुम मुझे x y z variety के आलू supply करोगे, अदर्वाइस देराज वो छोटे-छोटे से आलू आते हैं, वो थोड़ी ना ले लेंगे यह लोग, और नहीं तो कुछ varieties आती होगे, जिससे उनका taste अच्छा settle होता होगा, तो forward contractor, OTC contract, मतलब over the counter contract, and customized contracts, इन में क्या रहता है, इसमें counterparty risk रहती है, counter party risk, क्यों, क्योंकि यह one on one किये गए, one on one मतलब, Magdees ने enter किया, farmer one के साथ, फिर Magdees ने enter किया, farmer two के साथ, and so on and so forth, ठीक है न, इसी के सामने एक दूसरे type के contract है, which are called futures contract, which are called futures contract, सारा कुछ सेम है इसमें, इसमें pricing कैसे की थी, F is equal to, S into one plus R hold to the power T, इसमें कैसे करेंगे, F is equal to, S into one plus R hold to the power T, यहाँ F का मतलब था forward, बहुत बढ़ी है, यहाँ F का मतलब है, futures, S, with me so far, हाँ सर, बस यह जैसे OTC contracts है, यह exchange traded contracts है, मतलब, यह आप stock market में listed देख सकते हो, because यह listed है, exchange traded है, तो यह customized नहीं हो सकते, यह standardized है, यह आई क्यों थे, because ऐसे बहुत बार हो गया, MacDies और farmer वाले case में, कि MacDies पहुंचता था, अपना पैसा लेके, और farmer लट लेके बैठे होते थे, कहते थे, आ लेके दिखा पैसे, है हम्मत तेरे में, तो MacDies, बतलब, आप contract में एंटर क्यों कर रहे हो, कि कल मुझे loss हो जाए, अगर कल market मेरे से unfavorable position में चले जाए, तो मुझे loss ना हो, और farmer क्या बोल रहा है, अगर तुझे loss हो गया, अगर तुझे loss हो गया, in that case, अगर तुझे farmer बोल रहा है, अगर तुझे loss हो गया in that case, तो मैं ही धोका दे दूँगा तो practically मैंगी को ऐसे contract में एंटर करने का कोई फायदा ही नहीं है तो he will never enter into this contract this was the problem कि forward के case में counter party risk was a very big risk this was the problem इस वजह से the solution that came up the solution that came up was exchange traded contracts exchange traded contracts में क्या difference आरा था देखिएगा exchange traded contracts में क्या difference आरा था एक्षेंज ट्रेड़ कॉंट्राइक्ट में क्या था यह बीच में बैड़ गया एंस्सी पॉब्लीक बीएस्सी पॉब्लीक एक्स्चेंज अब अगर मेगडीस को ट्रेड करना है तो मेगडीस फार्मर वन के साथ ट्रेड नहीं करेगा मेगडीस ट्रेड करेगा इनस्सी के साथ और चाहे फार्मर वन हो चाहे फार्मर टू हो चाहे फार्मर थ्री हो चाहे कोई भी farmer हो ये सारे ये ट्रेड करेंगे एक्षचेंज के साथ इसका impact क्या होगा मुझे बता रहा इसका impact मुझे बतार है the impact will be such that farmer ने potato's sell करने है farmer ने potatoes sell करने है येस नो तो farmer को क्या बोला जा रहा है कि भॉस तुम आके potatoes दे दो और हम तुम्हें इसके बदले में पैसे देंगे और मेल्डीज को क्या बोला जा रहा है तुम्हें पोटेटोस चाहिए तुम हमें पैसे दे देना ये कौन से केस में होगा फिजिकल डिलिवरी के केस में ये होगा फिजिकल डिलिवरी के केस में एक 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 लिए मैं बोल रहा हूं कोई फिजिकल डिलिवरी होती नहीं तो आप यहां से पोटैटो जटा दो यहां से पोटैटो जटा दो तो कुल मिलाके क्या होगा आपको यह पता है कि एफ जीरो आपको यह पता है कि एफ जीरो इस ट्वेंटी एफ जीरो इस ट्वेंटी टू मुझे बताओ मैंडीज एफ प्लस करेगा या एफ माइनस करेगा मैंडीज करेगा एफ प्लस तो यह तो आपने वो टिकर देखा है जब आप कई बार नुज बिजनेस नुज देख रहे होगे तो नीचे टिकर चल रहा होता है वो टिकर क्या है वो टिकर रेट कार्ड है न जैसे आप रेस्टरों जाके खाना खाते हैं उस पर मेन्यू पर लिखा रहता है कि आंजी इड़ली 70 रुपे दोसा 100 रुपे इसी तरीके से उस पर नीचे लिखा रहा होता है कि स्पॉट पोटैटो स्पॉट 20 रुपे पोटैटो फूचर 22 रुपे मैगडी पोटैटो फूचर को देखके क्या कर देगा लॉंग कर देगा तो मैगडी ने अपनी पोजिशन बना ली एफ प्लस और ये भाईयों ने अपनी पोजिशन बना ली एफ माइनस ये क्या है वन इयर पॉवर्ड का प्राइस दिख रहा है 22 रुपे का मैगडी ने पोजिशन बना दी 22 रुपे में मैं गया लॉंग एक साल के बाद रेट आगया 75 एस वन आगया 75 रुपे अब मैडीज को मतलब नहीं है कि फार्मर ओनर करेंगे या नहीं करेंगे आप हाईरार्की पे बहुत अच्छे से ध्यान दीजेगा मैं जैसे स्टोरी को मूग कर रहा हूँ मैडीज यहां पे मैडीज के लिए काउंटर पार्टी कौन है यह वाले ए ग्जेंपल में यह तरकौइज ब्लु raises में मुझे बताओ मैडीज के लिए मैडीज के लिए काउंटर पार्टी कौन है f1 yes no macd's के लिए the counterparty in this case is f1 with me on this or not who is the counterparty for macd's in this case he is farmer 2 if farmer 1 defaults if farmer 2 defaults will macd's suffer the loss yes in this case who is the counterparty for macd's who is the counterparty exchange for farmer who is the counterparty exchange तो आपको इस बात से फरक ही नहीं पढ़ रहा है आपको इस बात से फरक ही नहीं पढ़ रहा है कि दूसरी party honor करेगी यह नहीं करेगी अगर f1 अगर f1 default कर गया अगर f1 default कर अच्छा s1 75 होने पर s1 के 75 होने पर क्या होना चीए था मुझे यह बताओ कि वार्ट शुड हैव happened at if the s1 turns out to be 75 भाई यह 53 रुपीज तो 53 रुपीज इसको मिल जाने चीए थे और nsc यहां उठा कि 53 रुपीज दे देगा येस नो अब because beach में exchange बैठा है और यह दो अलग-अलग contracts हैं तो अगर मान लो इसने 53 रुपीज नहीं भी दिये तो भी exchange अपने जेव से निकालके 53 रुपीज मेकडीज को देगा एक्सचेंज के नौट से कि भाई मुझे फार्मर ने पैसे नहीं दिये मैंने तुझे नहीं दिये because what will मेकडीज से मैं नहीं जानता फार्मर को मैं तो तुझ से ट्रेड कर रहा हूं ना मैं तो तुझ से ट्रेड कर रहा हूं तो practically जो position बनती है वो क्या बनती है देखना कि देखना यह कॉंट्राक्ट वन हो रहा है कॉंट्राक्ट नॉम्बर वन यह जैसे ही मेकडीज एफ प्लस पोजिशन लेता है इसके सामने एक्सचेंज एफ माइनस पोजिशन ले लेता है और जैसे ही यहाँ पे फार्मर एफ माइनस पोजिशन लेता है यह भाई एफ प्लस पोजिशन ले लेता है net position क्या रह जाती है net position रह जाती है F plus इसकी रहती है निल इसकी रहती है F minus but please understand this is one separate contract this is second contract net net में कड गई position इसको मिल गानिल but this guy has an F plus on his plate and this guy has an F minus on his plate हां या ना सर ऐसे ही चलता रहा तो एक्सचेंज कंगाल हो जाएगा हां या ना बिकॉस फ़स्ट वॉपड यहां लिख लेता हूं नो एकाउंटर पार्टी तो रिस्क है कि आना बिकॉस काउंटर पार्टी इस एक्सचेंज अब देखना इसका अगला स्टेप क्या होगा मुझे बताओ इस अगर कोई बीद में अब यह से लिए तीन अलग अलग पार्टीज अब दो कॉंट्राक्ट्स बन रहे हैं एक इनके बीच में और एक इनके बीच में ठीक है नदीज टू कॉंट्राक्ट्स अरे अब एक्चुशन के सानिक तो organization प्रक्रक्राइघज थे शानिकर भूब एक्चनेज वोलेगा यहां वर्बात हो जाओं and exchange बोलेगा वियंगिएट माई सरसे कंपनेंट इसलिए एक दूसरा सॉल्यूशन निकाल को ठीक है न अभी तक कि एक सॉल्यूशन क्या लिया था कि मैगडी बोल रहा है मुझे फार्मर से मतलब नहीं फार्मर बोल रहा है मुझे मैगडी से मतलब नहीं बीच में एक्सेंज आगे खड़ा हो जा रहा था कि हांजी मैं आपकी काउंटर पार्टी जो लेना देना होगा मुझे से होगा अब क्या हो रहा है वो ध्यान दीजेगा मैंडी और एक्सचेंज एक्सचेंज तो उठाके 53 रुपीज दे देगा मैंडी को लेकिन बात यहां फस जाएगी इफ एवरी टाइम मैंडी स्पेस प्रॉम इट्स ओन पॉकेट प्राक्टिकली एक्सचेंज विल गो बैंकरप्ट एक्सचेंज विल गो बैंकरप्ट ठीक है न तो इस वज़े से दे कॉंसेप्ट ओफ मार्जिन वाज इंट्रोडूस्ट पहला और दूसरा दे कॉंसेप्ट ओफ डेली सब्सक्राइब यह दो कॉंसेप्ट लेकर आएगा अब देखेगा क्या मैं आपको कुछ टर्म्स बता रहा हूं इस सम्थिंग कॉल्ड इनीशियल मार्जन इस सम्थिंग कॉल्ड मेंटेनेंट्स मार्जन एंड देन यह हो गया एंड देन डेली सेटल्मेंट में हम सीखेंगे मार्क टू मार्केट यह सारे के सारे एग्जेंपल्स मतलब यह सारे का मीनिंग मैं आपको एक के स्टेडी से समझा रहा हूं अभी तक कि हमने देख लिया था नीड ओफ फ्यूचर्स के है पॉरवर्ड में कुछ प्रॉब्लम थी उसको फ्यूचर सॉल कर रहा था जब हमने फ्यूचर के डिटेल में डिस्कस किया तो हमको समझा है कि बहुच यह सारे के सारे एस्पेक्ट हमको फॉरवर्ड में जो परिशानिया थी उससे बचा सकते हैं अब मैं आपको के स्टेडी करा रहा हूं देखिएगा यही मदब टू डिस्कस ओल दीस प्राक्टिकल पॉइंट मैंने पूछा एफ कितना रही है बताईए एफ देखिए का आप लोगों ने कैसे कैलकुलेट करना था एफ वाज एस इन्टू वन प्लस और होल्टू दी पावर टी एस कितना है अठारह सो आर कितना है पांच पर 60 डिवाइड़ वाइ 360 नहीं होगा है ठीक है एफ पूछ रहा हूं मैं यहाँ पे अगर ध्यान हो आपको एक्विटी बॉन्ड करेंसी स्टॉक यह सारे के सारे केस में टी बाइ 365 और कंपाउंड इंग यह चलता था कंवेंशन ठीक है ना इस तो दिस विल बी 181 पोर पॉइंट फाइफ जीरो दिस यूर एफ इस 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 करेक्ट इस इस का एफ कितना आ रहा है इस इस देज एफ इस कमिंग आउट एफ एफ इस वन एट वन फोर पॉइंट फाइफ जिरो 60 डेज एफ इस कमिंग आउट एफ इस वन एट वन फोर पॉइंट पाइफ जीरो ठीक है नहीं यह एफ किस केस में आ रहा है फॉवर्ड के केस में ये केस ये एफ किस एमें आ रहा है फॉवर्ड के केस में अब this was 0.1 this was forward में 1 यह था गिवन इससे आपने निकाल लिया यह इसकी interpretation क्या है देखिएगा you know for a fact that this price this price forward price of original contract will remain constant throughout the life of the contract तो यह 1814.50 यह यही नंबर पर रहेगा पूरे के पूरे टाइम ठीक है नब यह फॉरवड प्राइज यह रहेगा सर लेकिन एक बात बताओ यह टाइम जीरो है यह टाइम सिक्स्टी डेज है अगर यहाँ पर स्पट चेंज ओता रहां गॉर्ट प्रोट इस पॉर्ट चाइज है लेकिन पूर्म प्रोट क्ता का यह कै नहीं होता अब आपने टाइम जीरो पे लॉंग पोजिशन एंटर कर लिया था तो इस वज़े से आपको इस गैप का ये जतना गैप है ये इसके जितनी आपके आपके कॉंट्राक्ट की वैल्यू बन रही है दिस वुड़ बी दा वैल्यू लेकिन प्राक्टिकली स्पीकिंग आपका जो ओरिजिनल कॉंट्राक्ट था उसका तो एफ सेम ही रहने वाला है सर आप इतना एंफिसाइज क्यों करें ये तो बात हमको पता ही है कि 1814.50 दिस वुड़ रिमेन दे एफ मुझे एक बात बताना फ्यूचर्स के केस में वाट वोड़ बी दे प्राइस दे प्राइस वूड बी एग्जाक्टली सेम इस इस दे प्राइस फ्यूचर्स कॉंट् देखिएगा फ्यूचर्स के केस में लेट से वन एट वन फोर पॉइंट फाइफ जीरो दिस इस दिस इस थी एफ ठीक है मान लीजे कॉंट्राक्ट साइज इस हंडरी युनिट्स वरी कॉंट्राक की कॉंट्रीटी इस हंडरी उनिट्स तो कॉंट्राक का साइस केटना हो गया तो इस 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 मॉल्तिप्लाइड बाइद बैस तो इपकोंस वन एट वन फोर फाइफ जेरो 181450 एजन्ट इट 181450 ठीक है अब यहाँ पर आता है concept margin का ध्यान दीजेगा let's say let's say initial margin सर initial margin होता क्या है यह तो बता दो इनिशेल margin is 10% so let's say the initial margin is 181450 का 10% so the initial margin is 18145 18145 देखना initial margin का क्या मतलब है initial margin का यह मतलब है एक बार forward contract imagine करो forward contract enter करते समय macdiz और farmer जब यह दोनो एक दूसरे के साथ forward contract enter करते थे तो time zero पे cash flow कितना होता था मुझे यह बताओ what was the cash flow at time zero कोई पैसे किसी ने देई नहीं रखे थे futures क्या बोल रहा है देखना futures बोल रहा है boss एक contract के बदले दो contract हो गए एक हो गया है macdiz with bsc वो दूसरा हो गया है bsc with farmer ठीक है ना अब macdiz कर रहा है f plus और यह कर रहा है f minus वो कह रहा है boss exchange क्या बोल रहा है कि भाई मैं तुम दोनों के लिए risk ले रहा हूँ मैं तुम दोनों के लिए risk ले रहा हूँ अगर farmer default करेगा तो मैं macdiz को पैसे बरूँगा macdiz default करेगा तो मैं farmer को पैसे बरूँगा लेकिन I do not want कि मैं कोई भी risk लो मैं तो दोनों को facilitate कर रहा हूँ नो why should I take any risk this is just facilitation so whether you are f plus और you are f minus जितनी भी total contract value है जितनी भी total contract value है total contract value क्या है 181450 तुम दोनों के दोनों मेरे पास जमा करा होगे तो time 0 पर time 0 पर macdiz क्या करेगा macdiz देगा exchange को कितना पैसा 18145 और time 0 पर ही farmer भी देगा exchange को कितना पैसा 18145 18145 time 0 पर macdiz और farmer दोनों के दोनों macdiz और farmer दोनों के दोनों exchange को 18145 deposit करा देंगे consider this as security consider this as security अब दूसरी चीज़ देखना there is a term called maintenance margin यह क्या हुआ 18145 दोनों ने macdiz ने और farmer ने दोनों ने deposit कर दिये दोनों ने deposit कर दिये with the exchange ठीके यह हुए time 1 पर पर यह हुए time 0 पर T1 देखना हूँ this is time 0 अब मान लो time 1 पर यह भाव change हो जाकर at time 1 मान लो this changes यह time 0 था time 1 पर देखना क्या हो रहा है यह जो rate था 1800 रुपय का यह जो rate था 1800 रुपय का let's say यह अगले दिन आ जाता है 1820 पर next day this rate comes to 1820 1820 यह था जीरो यह था जीरो डेज पर यह हो गया वन एट्थ डेपर यह कितना हो गया 1800 मान लो rate रह गया 5 परसेंट डेज लेफ्ट कितने हैं यहां पर डेज लेफ्ट कितने आएंगे यह बताओ what is the number of days left 59 days एक आंसर नहीं आया अच्छा नहीं नहीं बहुत सारे लोगों ने आंसर दिया था मेरे इसमें पॉप नहीं हो रहा था okay the days number of days left are 59 days ठीक है मुझे बताओ अब f कितना हो जाएगा what will be f अगर new f compute करना होता तो वो कितना हो जाता यह price rise होके होगे 1820 करेट 1820 कि यह मुझे बताएगे what would be the new what would be the new price कि यह आया one eight three four point four one प्रीक है ना one eight three four point four one ठीक है अब देखना जब one eight two zero जब eighteen hundred का spot था let's say this curve is a spot curve and this curve is a forward curve यह है forward curve sorry future बोलना चाहिए यह है futures और यह है spot जब spot 1800 था तो future कितना था future था one eight one four point five जब spot 1820 है तो future कितना होगा future होगा one eight three four point four one the future should be one eight three four point four one ठीक है ना अब मुझे बताओ इस point पे contract की क्या value होनी चाहिए इस point पे contract की क्या value होनी चाहिए इन टू हंड्रेट वन एट थ्री पोर फोर वन अब समझेगा अपने प्राब्लम पर चलते हैं प्राब्लम यह थी कि हो सकता है हो सकता है यहां पर मैगडीज फार्मर को पैसे देने से मना कर दे तो एक्षेंज ने बोला बीच में खड़ा हो जाता हूं उसने क्या बोला एक्षेंज ने बोला जितने पैसे का contract है उसका 10% पहले ही दिन पे रख लो जो loss और profit होगा वो इसी से settle कर लेंगे बट क्या पता 60 दिन में loss और profit इससे बहुत जादा vary कर जाए इससे बहुत जादा vary कर जाए यह भी तो हो सकता है आपका जो stock है या आपका जो commodity है वो हिलता है अगर आप large cap stock में हो अगर आप large cap stock में हो और यह बहुत जादा हिलता नहीं है यह लेट से टाटा स्टील जैसा है यह ऐसे ऐसे रहता है यह ठीक है ना मतलब जिसमें dispersion कम है उस case में margin छोटा रख लेते हैं जिस case में जिस case में अदानी जैसा stock है ऐसे भम भम उपर नीचे जाएगा तो वहाँ पे margin को increase कर लेंगे क्योंकि risk जादा है क्योंकि risk जादा है ठीक है ना अब इन्होंने का यह तो initial margin deposit कराया था एक और हम लॉक कर लिए एक और safe point रख लेते हैं अपने लिए वो क्या होगा exchange says that भाई अगर तुमने time 0 के बदले time 1 में contract enter किया होता time 0 के बदले time 1 में contract enter किया होता तो contract की value change होती दुबारा time 0 पर time 0 पर time 0 पर mcd's ने जो position लिए एक बार वो देख रहा हूँ position इसने लिए f प्लस की इसने लिए f माइनस की इसकी better upside इसकी better downside time 0 पर rate था 1814.50 ठीक है उसके इसके इसाब से यह दोनों ने initial margin deposit करा दी अब बोल रहे है time 1 पर time 1 पर rate कितना हो गया rate हो गया 1834.41 1834.41 f प्लस अभी तक की क्या लग रहे है he is he is towards winning the bet or he is towards losing the bet he is towards winning the bet and by how much is he winning 1814.50 sorry 1814.50 इस contract की जो size है वो कितनी हो गई है 1834.41 कितने से winning है 19.91 in 200 units मतलब जो total winning है वो कितनी है जो total winning है वो कितनी है 19.91 पर यूनिट की win है मतलब अगर मैं यहां पर value देखूंगा अगर यहां पर value देखूंगा तो क्या आएगा 19.91 पर यूनिट ठीक है ना in 200 units 19.91 हां या ना 19.91 करेक्ट तो time 1 पर क्या होगा देखना time 1 पर यह जितना जीतर है न यह जितना पैसा जीतर है इसे realize करा दिया जाएगा what will happen is that farmer farmer अपने जेव से 19.91 देगा और यह 19.91 एड़ कर लेगा आप कोई बात समझ आई practically क्या हो रहा है at time 1 at time 1 यहां पर forward में क्या होता था आप time 60 days पर जाके देखते थे winning यह losing क्या हुआ है यहां पर आप बोल रहे हो नहीं भाई 60 दिन रुकेंगे यह नहीं daily की daily देख लेंगे daily की daily देख लेंगे देखना अब क्या हो रहा है यहां पे जो contract की value थी वह क्या थी 181450 अब contract की value हो गई 183341 183341 आपने बोला जितना भी ऊपर या नीचे आया है जो भी हिसाब बनता है लेना लिवाना आज ही कर लो 181450 से 183341 ठीक है ना वर्किंग नोट बिलोग यह स्टार देखा ठीक है अब क्या होगा अट टाइम वन पार्मर विल पे टू एक्सचेंज वू विल पे टू मेग्डीस हाव मच वन नाइन नाइन वन इस विल वन नाइन नाइन वन आर यू विथ मे तिल इस पूंट तो मार्जिन कितना डेपॉजिट कराया था इसने मार्जिन डेपॉजिट कराया था वन एट वन फोर फाइफ इसने कितना कराया था वन एट वन फोर फाइफ वन एट वन फोर फाइफ वन एट वन फोर फाइफ देखो 18145 deposit कराया था 19.91 रुपीस पर यूनिट से जीते हो आप कि इतने की विनिंग आई यह आपकी कि 1834.41 माइनस 1815 अब क्या होगा मुझे बताना इनीशियल मार्जन कितना डिपॉजिट था इनीशियल मार्जन कितना डिपॉजिट था 1814.5 इन फाक्ट लेट मी चेंज दिस लिटल मैं लिख देता हूँ यहाँ पर मेगडीज यहाँ पर लिख देता हूँ मैं फार्मर 18145 यह था टाइम जीरो पर टाइम वन पर क्या होगा मेगडीज को मिल जाएंगे 1991 इसके यहाँ से चले जाएंगे 1991 कितना आ गया मार्जन डेपॉजिट यह बताओ यह आ गया 20136 यह आ गया 16554 ठीक है डे जीरो के एंड पर ऐसा सीन था डे वन के एंड पर ऐसा सीन हो गया हाँ या ना यहां तक के कोई queries हैं तो पूछी है अब देखना आगे चल रहा हूं मैं यह एक candidate ने ब्रेक मतलब जब मैं doubts के लिए session open कर रहा था तो एक बहुत अच्छा चीज पूछा गया वो कह रहे हैं यह 18344 यह settlement price है क्या बिलकुल इसी को settlement price कहते इस इस settlement price ठीक है ना यही है आपका settlement price ठीक है अब एक बार ने यह मैं दुबारा बोल दे रहा हूं क्या हुआ है यह 18145 मेकडीज ने so what will happen is that exchange के पास ने मेकडीज अपना एक account खुलवाएगा मेकडीज अपना एक demat account खुलवाएगा exchange के पास exchange उसे बोलेगा कि अगर तू 100 units का contract करना चाहता है तो at least 18145 यह पैसा deposit कर दे time 0 पे ठीक है नो तो यह मैं बोल रहा हूं demat account और यह मैं बोल दे रहा हूं bank account मेकडीज के एंगल से क्या होगा मेकडीज time 0 पर time 0 पर अपने bank account से demat account में 18145 भेज देगा तो bank account में minus 18145 demat account में plus 18145 ठीक है इसी तरीके से एक bank account और एक demat account इसका भी होगा किसका farmer गा यह macd's का है यह farmer का है ठीक है ना macd's भी क्या करेगा फार्मर भी क्या करेगा 18145 अपने account से डाल के अपने demat account में डाल देगा यह demat account का control यह demat account आपने कहा खोला है मैंने जिरोधा में ही खोल रखा है तो जिरोधा के पास है जिरोधा is an extension of exchange अभी के आप मान लीजे ठीक है अब time 1 पे क्या होगा time 1 पे macd's जीता है 181991 से macd's जीता है तो what will happen is that इसके account से कम हो जाएंगे 1991 इसके account में आके जुड़ जाएंगे 1991 ठीक है ना यहां से पैसे यहां पे जा रहे है that's it this is exchange of money that's it nothing else और कोई difference नहीं आ रहे है इसमें ठीक है with me so far बहां सर यह clear है अब देखना मान लो अगले दिन अच्छा रूको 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 ठीक है time 1 के end पे time 1 के end पे value of the contract के time 1 पे इस point पे during time 1 यह जब time 1 चल रहा था जब यह दिन खतम होने के तरफ था तो मैडीज क्या सोच रहा होगा आज मैं 1991 जीत गया हाँ या ना आज मैं 1991 जीत गया हाँ या ना बिलकुल यही सोच रहा होगा और time 1 के end पे उसको पूरे की पूरे वन नाइन नाइन वन मिल भी गए उसे पूरे यह वन नाइन नाइन वन मिल भी गए अब मुझे बताओ what would be the value of what would be the value of the futures contract at time 1 end what would be the value of the futures contract at time 1 end after this 1991 has been paid after this 1991 has been paid what would be the value of the futures contract it is 0 forward contract में क्या होता forward contract की value यही case अगर forward में हुआ रहता अगर यही case time 1 वाला यहां पे आके बन जाता 1 8 कितना है था 3 4.41 अगर यह यहां हुआ रहता इसकी value निकालते तो यह आता 1 9 9 1 यहां पे क्या हो रहा है अगर इसकी value निकाल रहे हो तो भाई जितनी value निकली थी हो तो pay कर दिया न forward contract में क्या बोल रहे थे forward contract में day 1 के end पे मैं बोल रहा था देख मैंने जो शर्त लगाई थी वो सही तरफ जा रही है मेरी अभी की winning at this point what is the meaning of the word value value means that if I close the contract at this moment of time what will I get तो forward contract के case में 1 9 9 1 मिलता future के case में already मिल गए 1 9 9 1 तो अगर अभी contract को close कर भी दू तो और क्या मिलेगा 0 और क्या मिलेगा 0 तो what is the value of the futures contract on day end 0 futures contract की value हमेशा 0 हो जाएगी दिन के end पर are you with me till this point यहां तक के कोई queries तो नहीं है नहीं सर्च चलो इसके अगले दिन फिर भाव बदलते हैं इसका यह time one था इसके अगले दिन पर इसका भाव फिर से बदलते हैं रुको time two लिख रहा हूँ अब मैं हाँ पर let's say this is time two इसके अब बस्टो जीरो वन थ्री सिक्स एक सेगन रुके गाए बस time two पर देखर हैं one six five five four यहां पर मैं लिख दे रहा हूँ value इसके बाद का take away क्या होगा मेरा value of futures contract on day end is equal to nil अब time two पर देखना लेट से इस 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 एट टाइम तू यह वन इट टू जीरो था लेट से इट ड्रॉप्स it drops to one eight zero five this will also drop future surprise will also drop यह कितना हो जाएगा बताना एक बार at time two days this will become at time two days this becomes one eight zero five this remains five percent this remain this becomes 58 days what will this price be it will become one point zero five y to the power x 58 divided by 365 bracket close is equal to into one eight zero five यहांसर आ रहा है one nine one eight one nine point zero five one eight one nine point zero five आ रहा है one eight one nine point zero five कि कैसे आ रहा है देखते हैं यह this becomes एक्राइट बेक्ट बेड़ा है इन फिट्स जाहे हैं तो फॉन इन इस इस दिन पर क्या होगा अब गया इस दिन पर क्या होगा कितना अब यह नया सेटलमेंट प्राइज यह अब मुझे बताइए वाट वोड बी दम मनी देट वुड बी एक्सचेंज़ वाट वोड बी दमनी देट वुड बी एक्सचेंज कितने पैसे लेने देने के बनेंगे ओरिजनल कॉंट्राक कितने का था वन एट वन फोर पॉइंट फाइज अब कितने का है वन एट वन नाइन पॉइंट जिरो फाइज 1819.05 माइनस 1814.5 यह बना 4.55 इन टू हन्डर्ड यूनिट्स हाँ या ना यह कौन किसको देगा मुझे बताना यह कौन किसको देगा एफ प्लस पार्टी पे करेगी सॉरी एफ प्लस पार्टी रिसीव करेगी एफ प्लस पार्टी गेट्स पूर फॉर्टी फाइव एफ माइनस पार्टी पेज फॉर फॉर्टी फाइव येस नो सारे के सारे नालाएट सब उल्टा सीधा लिख रहा हूं मैं मेकडीज मैंने शर्थ लगाई day 0 पे मैंने शर्थ लगाई at time 0 मैंने शर्थ लगाई कि 60 दिन पे भाव 1814.5 से उपर होगा time 0 the bet was that at time 60 the price would be north of 1814.50 अगले दिन पे वो भाव पहुंच गया 1834.41 तो इसके बीच का जो winning था वो already मैडीज को मिल चुका है because the price had moved in favor of मैडीज the price had moved in favor of मैडीज ना ये मैडीज को मिल चुका है oh sorry यह वाला जो अपसाइड है यह मेंग डी पॉकेट कर चुका है आज अशर कर चुक है इन फाक्ट मुझे यह बोलना चाहिए यह वाला जो गेन यह मेंग डी पॉकेट कर चुक है अब प्राइस गिर गया अब तो फार्मर को पैसे मिलने बाकी है अब तो फार्मर को मिलने बाकी है जो वन नाइन नाइन वन मिले थे उसमें से कुछ वापस आएगा और बचा हुआ चारसो पचपन मेकडी के पास नेट नेट रह जाएगा यह होगा तो मुझे बताओ कितना वापस मिलने वाला है अब वाट इस दा प्राइस बन्दब वाट वाट इस देल्टा ओर है यह हो गया वन एट वन नाइन पॉइंट जीरो फाइफ यह हो गया फिफ्टीन पॉइंट थ्री सिक्स पर यूनिट डेल्टा इस इक्वल टू 1819.05 माइनस जो प्रीवियस था जो प्रीवियस था वो कितना था? 1834.41 आप ग्राफ से देखोगे तो आपको जादा अच्छे समझाएगा ग्राफ नीचे आ रहा है F माइनस पार्टी जीत रही है ग्राफ उपर जा रहा है प्लस पार्टी जीत रही है यह कितना नीचे आया है यह कितना गैप कितना बना है This is 15.36 15.36 बता रहे हैं मुझे सारी यह यह करेक्ट है न? यह न? इस इस 15.36 15.36 यह हो गया 15.36 यह आ गया 15.36 एट टी वन एट टी वन क्या होगा? अब मेकडीज एक्सचेंज को देगा और एक्सचेंज फार्मर को देगा क्या? 15.36 15.36 यह कैसा दिखेगा? टाइम टू पे क्या होगा? यह देगा 15.36 इसे मिलेंगे 15.36 टी टू एंड पे क्या पोजिशन दिखेगी बताओ मुझे अट टाइम टू एंड अट टाइम टू एंड कितनी दिखेगी पोजिशन? इसके अकाउंट में कितने पैसे दिखेंगे? 20.36 माइनस 15.36 1 186.00 यह ही आ रहा है ना? 20.136 18.145 पॉलस 19.91 माइनस 15.36 यह दिखे रहा है 18.600 और यह कितना दिखेगा? 16554 प्लस 15.36 यह दिखेगा? 18090 अचीक है ना? अब टाइम टू पे क्या हुआ होगा? देखो टाइम टू पे 15.36 यहां से चले गए होंगे और इसके पास आ गए होंगे यहां पे 15.36 ठीक है जी? कुल मिलाके डीमेट अकाउंट में कितने रुपे थे? अट दे स्टार्ट 18145 इंटू टू पैसे थे 36290 36290 और बाद में कितने रजाएंगे? यहां भी वही रजाएंगे यह सब कुछ होने के बाद कितने रजाएंगे? सेम ही रजाएंगे 18600 प्लस 1890 यहां यह कुछ अलग क्यों हा रहा है? 18145 माइनस 1991 प्लस 1536 17690 हा रहा है 17690 अच्छा यह 16154 था यह 16154 था सौरी इस वाज 16154 तो टोटल पैसे क्या रह जाएंगे बाद में भी बाद में भी 36290 ही रह जाएंगे आर वी क्लियर तिल दिस पॉइंट यह जो चीज कर रहे हुआ इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं M2M Mark to Market दिन का हिसाब किताब जो Profit Laws है दिन के End में सब दे दवा दो अब हो क्या रहा था Forward में Time 0 पे Enter कर रहे थे Time 60 पे Win और Lose देखा जा रहा था तो 60 दिन तक के दोनों पार्टी यां एक दूसरे पे भरोसा कर रही थी अब क्या हो रहा है? हर दिन के End पे Exchange बोलते है भाई तू जितना पैसा जीता अतना लेके जा चितना पैसा हरा अतना देके जा तो पहले Counter Party, पहले एक पार्टी को Instrument Initial Marx USB तो आप initial margin लगा रहे हो और daily M2M कर रहे हो सर आपने एक और word बताया था maintenance margin maintenance margin ये क्या था मान लो maintenance margin इस case में है 9 maintenance margin है 10,000 रुपे let's say maintenance margin is 10,000 रुपे इसका क्या मतलब होगा कि अगर किसी दिन के settlement में अच्छा चलो एक सेकंड रुप जाओ पहले अभी तक जो M2M में कराया उसको उसको close करो वहां तक के कोई queries हैं तो बताईए नहीं तो मैं आगे चल रहा हूँ initial margin और maintenance margin पढ़ा रहा हूँ ये वाला discussion यहीं end होता है मैं ये M2M लिख रहा हूँ this is mark to market this is mark to market M2M mark to market mark to market मतलब कि दिन के end पे price वहां पहुचा दो जितना market पे है mark to market अब देखो न ये जो forward ये जो future contract है ये जो future contract है on time on day 1 1834.41 हो गया 1834.41 हो गया correct तो what will you do you are actually reprising the contract यहां पे आप future contract को adjust कर दे रहे हो किस पे नए price पे पहले आपका futures contract का जो price था 1814 था अब आपने उसको adjust करके 1834.41 पे ला दिया अब जब भी आप इसके अगला profit या loss देखोगे तो 1834.41 से देखोगे ना कि 1814.5 से ठीक है नो तो आप हर बार अपने contract को recalibrate कर ले रहे हो that is why this this function is called mark to market ठीक है ना अब कुल मिलाके forward और future में आपने अभी तक के difference क्या देखा है देखिएगा ये है forward और ये है futures as far as the concept of pricing is concerned दोनों में formula same दोनों का pricing formula is same in both the cases ठीक है ना pricing of original contract original contract price of original contract forward के case में remains constant remains constant during the life और future में क्या होगा changes on daily basis अज़ अगर आप अगर आप original contract वाल्यू यहां पर क्या होगा पॉवर्ट के कॉन फॉर्वर्ट कॉंट्राक्ट में चेंजेज डेली चेंजेज डेली यहां पर क्या होगा फुक्टर्स गामा फूर्वर्ट तो थेली अठ वोचेंग है शॉक्टर्वश डेली आखर शॉर्ट ल hina कुर्ण तो जर। on day end ठीक है ना due to M2M mark to market आपकी books इसे MTM भी कहती है mark to market mark to market या M2M जो भी लिखो आप दोनों सही है आपकी books इसे MTM कहती है Indian books इसे M2M कहती है mark to market ठीक है जी अभी मैंने सिर्फ maintenance margin नहीं पढ़ा है कोई doubts है तो प्लीज पूछिए एक candidate ने पूछा कि 1536 कैसे बच गए 1536 बचे नहीं है 1536 DMAT account MACDES के DMAT account से कड़ जाएगा और farmer के DMAT account में आ जाएगा ठीक है ना कितना बचेगा farmer MACDES के account में उसने डाले थे कितने उसने डाले थे 18145 और अब कितने रहे गें 18600 यह कितने प्लस हुए है उसके टोटल में what is the total plus the total plus is 445 याद है आपने जो 445 निकाला था यह total profit था यह total profit था उसे पहले दिन profit हुए 11991 का दूसरे दिन loss हुए 1536 का total profit is 445 और farmer के case में उसे total loss हुए 445 फाइब का वो भी यहां पर पहले लिस्टेड था अपने एंड ठीक है ना कि इनीशियल मार्जन डल फ्यूचर्स पूरा का पूरा खतम है मेरे इन पर इनीशियल मार्जन मैंने समझा दिया मैंने मार्क टु मार्केटश समझा दिया एक आखरी कॉंसेट सिखा रहा हूं और कि एकarin डिवाएं पर पूरा का पूरा दिस्कुर्शन फ्रोजर के लिए एक और डाउट पूछा गया अगर किसी एक के दिमाग में है तो अगले दिन इस पॉट्रेट 1820 यह कैसे आया तुमारा इस पॉट्रेट नहीं किया है अगर ऐसा हो कि एक ही दिन में भाव 10% से जाधा तूट जाए ऐसा नहीं होता दोस्ती ऐसा होता है कि मैं आपको डेवन के ये थो साथ फी प्लस माइनस होते रहते हैं आपके अकाउंट में प्लस माइनस जैसे जैसे स्पॉत चेंज हो रहा होता यह वेसे फ्यूचर चेंज हो रहा होता है और यह जो इनाитर यह ऒी frontier कि आपका इनिश्यल मार्जिन बहुत नीचे आने लग जाता है यह बहुत नीचे आने लग जाता है जैसे रिस्क पर आता है उसी समय मार्जिन कॉल आ जाती है मार्जिन कॉल कि बॉस यह पैसे डेपॉजिट कराओ अदर्वाइस आपका यह ट्रेड हम स्कुएर ओफ कर देंगे और आपका जितना उस समय का आपका लॉस मान लेंगे आपकी कैपिटल विल गो बस्ट ट्रेड आपका स्वेर और कर देगा एक्सचेंज कोई रिस्क नहीं लेता तो एक्सचेंज विल नेवर बीए अट रिस्क आप इसके लिए बिलकुल चिंता ही ना करें अगले डिसकुशन कर रहा हूं में चोटा सा सब्सक्राइब करेंगा अब देखना क्या है यह है आपका कि इनीशियल मार्जिन यह मेरे पिछले कुश्चन में था 18145 ठीक है ना यह निकाला कैसे था उसको छोड़ो यह चलो ठीक है जो टोटल कॉंट्राइक वैल्यू थी उसका 10% था इनीशियल मार्जिन मान लो मेरा एक मेंटेनेंस मार्जिन है मेंटेनेंस मार्जिन इस 10,000 रुपे इनीशियल मार्जिन मतलब वो पैसा जो दोनों की दोनों पार्टीज डे जीरो पर कॉंट्राक्ट एंटर करते ही डेपॉसिट करेंगी एल सेक्यूरिटी विट दे एक्सचेंज विट मी सो फार मेंटेनेंस मार्जिन क्या है मेंटेनेंस मार्जिन ये बोलता है कि बॉस जब ये हमने डे जीरो पे कहानी स्टार्ट की थी दोनों पार्टीज ने 1,8,1,4,5 जमा करा दिया ठीक है न अब अगले दिन क्या हुआ था अगले दिन 1,9,9,1 का गेन हो गया आप यहां पहुँच गए ठीक है न इसके बाद उसके अगले दिन माइनस 1,5,3,6 का लॉस हो गया ये जो टोटल बीच में गैप आ रहा है ये गैप की साइज कितनी है ये गैप की साइज कितनी है गैप की साइज है 4,45 मान लो ये ये किसका अकाउंट चल रहा था ये चल रहा था मैगडीस का अकाउंट हाँ या ना ये मैगडीस का अकाउंट चल रहा था इसी के सामने एक बार फार्मर का अकाउंट देख लेते हैं रुको ये था मैक डीस का अकाउंट इसी के सामने मैं एक फार्मर का अकाउंट बना रहा हूँ विट पहले दिन लॉस दूसरे दिन गेंड इसके केस में ये जो छोटा सा ग्रीन पोर्शन दिख रहा है ये जो छोटा सा रेड पोर्शन दिख रहा है लॉस का ये ये क्या है यह 441 का लॉस हुआ है इसे वन नाइन-नाइन-वन का लॉस हुआ अगले दिन इसे 1536 का गेन हुआ था कि यह माइनस वन नाइन या उस沒錯 इसे हुए प्लस 1536 यह रेड वाला कितना रहेता माइनस 145 और यहां पी रह गया था यह रह गया था प्लस 445 इसके अगले दिन पर मन लो इसके अगले दिन पर हुटा है इसके अगले दिन पर कि मान लो कि मैं ओके सुनना कॉंसेप्चुली बोल रहा हूं उसके बाद नंबर्स के साथ बोलूंगा यह उपर नीचे होते रहेंगे प्राइजस तो यह आपका इनीशियल मार्जिन है यहां से ऐसे कुछ-कुछ उपर नीचे होता रहेगा ठीक है न अगर उपर हो रहा है त तो इसके अकाउंट से पैसे जाते जाएंगे यह वाले पीस में इसका लॉस हो चुका है मैकडीस को कोई जहुरत नहीं है पैसा जमा कराने की देखना अभी तक कि यह जो ट्रांजेक्शन्स हुएं वो कुछ ऐसे हुआ है जो ट्रांजेक्शन्स आर समवाट ओन दीज देखना कुल मिलाके हुआ क्या है हमारा तो फोकस होना चाहिए एक M2M पर दूसरे M2M पर करेक्ट मान लो इसके अगले दिन का एक और M2M हो जाता है यह यह दो दिन के M2M थे इसके अगले दिन का मान लो एक और M2M हो जाता है M2M होता है इसको मिलते हैं इसको मिलते हैं 10,000 और इसके जाते हैं 10,000 तो T3 के end पे account balance क्या रहे गया बताना यह हो गया 28,600 और यह हो गया 7,690 ठीक है maintenance margin का क्या मतलब था minimum account में हमेशा 10,000 रुपए पड़े रहने चाहिए इस account से 10,000 से नीचे हो गया balance हाँ या न न 10,000 से नीचे हो गया इस account में balance ठीक है जैसे ही account में balance 10,000 से नीचे हुआ क्या होगा बताओ इसका अगला स्टेप यह 10,000 रुपए ऊपर चला गया यह 10,000 रुपए नीचे चला गया यहां पर ठीक है with me so far यहां तक की story clear है आपको maintenance margin से नीचे आ गया यह कौन से लेवल पर आ गया यह 7690 पर आ गया इसको पैसे कितने जमा कराने पड़ेंगे यह बताओ इसे पैसे कितने जमा कराने पड़े what will be the funds that will be required to be deposited what will be the funds required to be deposited ideally देखके लगता है 2310 दस अजार पर वापस आने के लेकिन ऐसा नहीं होता है अगर आपका account maintenance margin से नीचे चला गया है तो आप funds deposit कराओगे कितने initial margin पे पहुंचने के लिए initial margin में पहुंचने के लिए ऐसा क्यों बोलता एक्सचेंज एक्सचेंज बोलता है यार 7690 से 10,000 पे लाया इससे 2310 ले लिया अब इसका account यहां पे border पे आगया वापस से जैसे ही दो रुपे का out loss होगा दोबारा margin कॉल करनी पड़ेगी फिर margin कॉल करूंगा है फिर 10,000 पे लेके आएगा फिर नीचे जाएगा फिर margin कॉल होगी है तो बड़ी बेवकुफी हो जाएगी तो एक्सचेंज बोलता है यह काम करने के लिए नहीं बैठा मैं तुम्हार अकाउंट जैसे maintenance से नीचे गया तो मैं मान लूँगा कि भाईया यह अकाउंट डिफॉल्ट हो रहा है अब तुम उतने पैसे जमा कर आओ जितने इनीशेली होने चाहिए तो इनीशेली होने चाहिए थे 18145 तो यह margin deposit कराएगा कितने गा 18145-7690 यह कितना रहा है 10455 रुपीज यह जमा कराएगा अपने अकाउंट में यह होता है futures का pricing और valuation का overall discussion nothing more to add at my end next piece पर move कर रहें मैं forward price और future price के बीच में आपको relationship दिखा रहा हूं in the light of the impact of interest rate and future price का correlation दुबारा अभी आपको forward price और future price दोनों निकालने आता है formula wise हम बोल रहे हैं इन दोनों यह दोनों कैसा behave करेंगे if the correlation between interest and future prices is as follows यह discussion कर रहें ध्यान से सुनियों correlation between interest and future prices कैसा हो सकता है correlation के bounds है minus 1 to plus 1 to correlation can either be there can either be no correlation or positive correlation or negative correlation चीगे नहीं है how can the interest rate behave how can the interest rate behave it can either remain constant or it can increase or it can decrease so these are the bounds these are the bounds interest rate कैसा behave करेगा एक यह देखना है आपको और दूसरा correlation कैसा है between interest rate and future prices यह देखना है अब ध्यान दीजेगा मान लो में यह कह रहा हूं कि correlation between interest rate and future prices interest rate and future prices is positive अगर यह positive है और interest rate increase कर रहा है मतलब मैं यह वाले box की बात कर रहा हूं इंट्रस रेड इंक्रीज कर रहा है और correlation positive है मैं यह वाले box की बात कर रहा हूं ठीक है ना let's call this box as a if I'm talking about box A इस case में क्या होगा अगर correlation positive है and interest rate increase कर रहा है interest rate increase होने का impact क्या होगा future prices increase होगा future prices increase होगा future price increase होने से मुझे बताओ क्या होगा future price increase होने से M2M gain आएगा M2M gain आएगा margin account increase हो जाएगा margin account increase हो जाएगा अब because M2M gain आए margin account increase होगा तो आप क्या कर सकते हो you can draw out cash out लिख दे रहा हो सब्सक्राइब cash out funds from margin account इसका क्या मतलब हुआ cash out funds from margin account आप margin account से पैसा निकाल के अपने cash account में डाल दोगे अपने bank account में डाल दोगे यू विल पूल आउट फंड्स प्रॉम यर मार्जिन अकाउंट गेटे डिपोजिटेट इंटो यूर बैंक अकाउंट अब सुनना यह जो बैंक अकाउंट में पैसा आए यह आपको हायर इंट्रस्ट इंड गरेगा आप इन फाक्ट यह पैसा निकाली क्यों हो रहे हो यू विल कैश आउट डिस टू अर्न मोर इंट्रस्ट ठीक है नहीं अब देखना यहां क्या हो रहे है प्रक्टिकली समझना आई इंक्रीज हुआ फ्यूचर प्राइज इंक्रीज हो गए क्यों बिखाज इन दोनों में को режosition हाई था आई इंक्रीज हुआ फ्यूचर प्राइज हिए क्योंकि इंक्रीज हाई था अब हम यह बोल रहे हैं कि बॉस अगर फ्यूचर प्राइज मेंप्रीज होगा तो आप पैसे वो कैशा उप कर पाऊगे और कैशा उपकर पाऊगे तो दिस बिकम्स मोर एडवांटेजियस नो वें दर इंट्रस्ट रेट इस इंक्रीजिंग यूट वांट तो मेक मोर इंट्रस्ट नो तो तो दैट्स वाइब वाट इस हैपनिंग इस दाइट इफ इफ आए इफिद्र इस थे सरता हैं baptized केंउ नode क्या फिचला गाले heu Bar組 । तो किया फॉर्वर्ट में हं आप् All nord इंट्रस्ट कम आपाथे क्या नए तो Richardson's पेंजेभिन preferred to forward, in which scenario, future becomes more preferred to forward, in which scenario, when the correlation is positive and the interest rate is increasing, when the correlation is positive and the interest rate is increasing, case number b lena, case number b lena, yaha bhe kya ho raha hai? Correlation is positive but the interest rate is decreasing, is case me kya ho ga? Is case me kya ho ga? Correlation is positive but the interest rate is decreasing in this scenario, in this scenario, when the interest rate is decreasing, because the interest rate is decreasing, future prices will, futures prices will decrease, m2m mein kya ho ga? loss, margin account niche, ab kya ڈalna padega? ab kya ڈalna padega? you will have to invest funds in margin account, invest funds in margin account by taking loan at lower price. lower rate, lower rate, lower rate, lower rate, per, top-up, kya na? ये इसको मैं top-up भी लिख देता हूँ, top-up. तो again futures is better than forward, because forward वाले case में क्या होता है? सब कुछ end में देने वाले की बात थी, यहाँ पर क्या हो रहा है? जब interest rate कम हो रहा है, तो आप उसका advantage ले ले रहे हो, जब interest rate increase हो रहे हो, तो उसका भी advantage ले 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 रहे हो, तो A और B, दोनों के दोनों cases में क्या होगा? बताइए, A and B, in both the cases, A and B, both cases में, future price is more than forward price, आपको end में क्या मनब लिटरली याद रखने की जहुरत है, आपको end में यह याद रखने की जहुरत है, इस जगह पे, future is more than forward, exact opposite logic जाएगा की correlation negative हो जाए, in that scenario, future will be less than forward, और जब कोई correlation है ही नहीं, उस time पे तो फरक ही नहीं पड़ता हूँ, उस time पे यह सारे के सारे सेम ही, उस time पे यह दोनों में, there is no competitive advantage, there is no competitive advantage, इस point पे सब कुछ सेम रहेगा, चाहे forward लो, चाहे future लो, दोनों का भाव से, this is it, आपको क्या, मनदब exam में क्या पूछा जाएगा, आपसे exam में यह वाला portion पूछा जाएगा, कि अगर positive correlation है, और interest rate increase होगा, वो interest rate increase बोले, चाहे decrease बोले, ऐसी की तैसी कराएगा, आपको इस बात से मतलब भी नहीं होना चाहेगा, positive correlation है, तो future better than forward, negative correlation है, तो future worse than forward, यह कराया करो, ऐसी चीज़ें बताया करो, logic logic तो हमें पसंद ही नहीं आते हैं, ओके जी, no worries, आपको जो पसंद आते हैं, बैसी की तैसी करते है, this is how they close the discussion, nothing more to edit mind on forwards and futures, everyone I am moving ahead, यह questions दिये हैं मैंने आपको solve करने के लिए, please try solving these, once you are done with these questions, you will find solution on the other half of the video, ऐसा है, अगर आप recording देख रहे हैं, so let me say this out loud, first question के दो पार्ट, second question के दो पार्ट, third question के तीन पार्ट, तो 2, 2, 4 and 3, 7, 7 questions है, you should take about 20 minutes to solve this, if you are watching this in recording, pause the video over here, read all these questions, solve by your own pen, paper, calculator, सब कुछ solve करें, answer निकालें, फिर video कौँ करें, कोशिच करके time it and see आपका क्या स्वोर आता है, at least 5 सवाल के तो answer correct आने ही चाहिए, उतने भी नहीं आ रहे हैं, तो हम CFA Institute के benchmark से बहुत नीचे है, ठीक है, class मैंने ये questions पहले ही दे दिये थे, अब मैं इलके answers डिसक्स कर रहा हूँ, आइए start करते है, मैंने solve कर लिया है, ये mean why, let us have a look at all this, आइए दिखते है, it says B purchases a 100 ounce gold future contract, the current spot price is 1770, 1770 is the current spot price, this is S0, RF is 2%, we assume that gold has no storage cost, यहां बोल रहा है, क्या होगा, 1770 into 1.02, hold to the power, hold to the power what, 91 days का contract है, 3 months ले सकते हैं कि 91 लेना पड़ेगा, 3 oblique 12 कर सकते हैं, 91 oblique 365, 91 oblique 365 ही करना पड़ेगा, कोई इसमें कलाकारी नहीं दिखानी है, लगने को, this is how we do, go about it, we get, the answer is 1778.76, और 100 contracts लिये थे तो into 100 कर लिया है, यह आगई contract price, with me, हाँ जी सर, second case में बोल रहा है, मान लो, दो आउंस, दो डॉलर पर आउंस की अगर cost लग रही है, दो डॉलर पर आउंस की अगर cost लग जाए, तो क्या होगा, यह 100 आउंस का contract था, दो डॉलर हर आउंस की cost लग रही है, क्या करेंगे, what would you do, अगर दो आउंस पर डॉलर की cost लग रही है, तो आप cost भी incorporate कर लेंगे, you'll have to add the cost as well, what do you do, दो डॉलर cost थी, sorry, दो आउंस, दो आउंस इसकी cost थी, जो की pay करनी पढ़ रही थी at the end of the contract, दो डॉलर cost थी जो की pay करनी पढ़ रही थी at the end of the contract, so यह 2 डॉलर is what, present value या future value, FVC is 2 डॉलर, PVC कितना हैगा, PVC कितना हैगा, 2 divided by 1.02 hold to the power 91 by 365, ठीक है न, यह कर दिया, इससे present value of cost आ गए थी, उसे add कर दिया, and then did the whole computation, alternatively आप क्या कर सकते थे, यह जो आंसर आपका आया है, यह आपका जो आंसर आया है, यह आपके book में solution ऐसा किया हुए, मैं ऐसे नहीं करता, मैं करता तो क्या करता, I would have said, S into 1 plus R hold to the power T plus FVC minus FVI करते हैं, यह portion आगया, 1778.76, यह portion है 2, तो आंसर क्या होगा, 1780.76 और क्या, सिर्फ add करना 2 यहाँ पर, सिर्फ 2 यहाँ पर add करना था, इन्होंने पहले 2 को discount back किया, फिर 2 को compound किया, यह क्यों कर रहे हैं लोग ऐसा, इन्होंने कसम खा रखी हम अपने formula पर ही लेके आएंगे चीजों को, हमने थोड़ी था कसम खाई है, हमने तो बोला है, हम logically solve करेंगे, तो we will just add 2, my easy question था 1.2, next, say the above contract was a forward contract, यह चल तो रहा है future, लेकिन बोल रहे हैं, अगर यह forward होता, और 71 days बीच जाते, यह forward होता और 71 days बीच जाते, और 71 days बीच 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 बाद 1720 का भाव आता, जीरो, 91, आप बोल रहे हो, day 71 पर, अगर 1720 की spot आती है, तो इसकी value निकालो क्या है, इसकी value निकालो क्या है, क्या होगी value, s minus present value of f, s कितनी है, 1720 minus present value of f, कितनी है, 1778.86, 0.76, divided by 1.02, 20 by 365, 20 दिर के discounting, हाँ या ना, answer आ रहे है, 56.83, total loss आगे है, 5683, ठीक है, 100 ounces का loss आगे है, 5683, इता 2.1, next up, what would be the realized MTM today, realized MTM क्या होगा, what would be the realized MTM today, forward के case में, realized MTM होता ही नहीं है, यह तो unrealized MTM है, ना, मतब यह तो unrealized value है, जो value आ रहे होई होई तो unrealized piece है, realization कुछ नहीं होगी, तो the answer would be nil, future के case में, exchange होता है, यह और वर्ट के case में, exchange होता ही नहीं है, यह answer would be nil, 2.2 is nil, आगे बढ़ रहे हैं, say the above contract, was the future's contract has stated, now one day has elapsed, तो 91 days थे, अब one day elapsed होगे हैं, प्राइस पॉलन बाइ 5 डॉलर पर आउंस, क्या गिर गया है, future का price, f has fallen by 5 बोल रहा है, ठीक है न, f has fallen by 5, तो f था कितना, 1778.76, माइनस 5, 1773.76, 76 लिख लेना है आपकर, ठीक है न, कुल मिलागे, आपको तो loss से मतलब है, ये loss है, 100, क्या किता है, quantity 100 थी, तो loss कितना हो गया, 500, आपने margin कितना deposit किया था, 4950, 500 का loss 4450 बन गया, maintenance margin कितना था, आपका initial margin था, 4950, ठीक है, ये maintenance margin था, 4500, जैसे ही loss हुआ आपका, यहां से आपने start किया, जैसे ही loss हुआ, आप यहां आगए, 4450 पर, margin call, A होगी या margin call, B होगी, margin call, A होगी या B होगी, margin call था, कितना होगा, 4450 से 4950, 500 की होगी, margin call, ठीक है, contract की value क्या होगी, day 1 के end पर, कुछ नहीं, 0, ठीक हूँ ना, मुझे क्या लगता है, गलती होने के chances कहां कहां पे थे, मुझे लगता है, one cut two हो सकता है, कुछ लोहोग का गलतो, two cut two हो सकता है, कुछ लोहों का गलतो, 3 132 में, यह गलती हो सकती थी, कि आप इसे, spot price ले ले लेते, आप इसे स्पॉर्ट प्राइज ले लिए कि स्पॉर्ट के लिए क्योंकि मैंने पहले को दिया था आपको यह इडेंटिफाय करना है कि फ्यूचर प्राइज पांच से यह बोल रहा है कुश्चिन कि दन नथिंग मोर्ट वेडिस बूट वर्ट प्राक्टिस यह जो आपने गलती बोली है वही गलतियां हमने की है मैं इतने समय से लोगों की गलतियां ही तो देखते आ रहा हूं तो मुझे पता है क्या पॉसिबल मिस्टेक्स रहती है नॉट सब्राइज वन बिट इंट्रस् रेट फोड अनॉट एंटिसक्स कर लिया यह नहीं किया है हम यह मैं इंट्रस पॉरवर्ट में क्या बॉल रहे हैं क्या बोल रहे हैं क्या थे हैं we said we are at this time this was FRA start this was FRA expiry FRA start this was FRA expiry and this was deposit expiry deposit maturity कुल मिला की था क्या को मिला के वी वर सेइंग दाइख कि एक टाइम जीरो विए आप आइम स्माल देंट्रस्ट राइज और या रईज देन वी एंटर इंटो एक और एक एगरिमें इंग एक आगे डियांग तरेंट इंग त्वी तु पार्टी स वन अन वन वही जो सारे फॉर्स इंट्रस्ट्रेट फॉचर्स में निकलेंगे तो यहां पर वुन ऑन वन पार्टी का हो रहा था था ठीक है न हम यहां पर करेंगे रिसीव यहां पर करेंगे एफल पे यह थी अभी तक की स्टोरी एफ आरे की या इंट्रस्ट रेट फॉवर्ड की अब आ रहा हूं मैं इंट्रस्ट रेट फ्यूचर पर ध्यान दीजएगा इंट्रस्ट रेट फ्यूचर्स क्या करेगा वो देखिए यू आरे कि प्यूचर्स रेट फ्यूचर्स प्यूचर्स रेट फॉचर्स रेट फॉचर्स यह इसका इनिशिएशन यह है इसकी एक्सपारी सेम यही चीज़ पहले भी पड़ी थी ठीक है यहां पर अंडरलाइंग क्या होता था एफ आरे में यहां पर अंडरलाइंग क्या होगा मुझे बताओगे अंडरलाइंग इस लिबर या एमराफ कौन से पीरियड का टी माइनस टी हाँ या ना टी माइनस टी एस और नू सेम अंडरलाइं यहां पर अब यहां पर अब यहां पर अब यहां पर अब यहां मुझे बात बताना अगर यहां वाला केस लेट से इस जिरो जिस टू मौंस एट मुन्स थिस पिरिदिट इस इस एड पर यहां लिद्क आश्चा मुझे बताओगे वर कॉत वांचे नेम उप पूशनाव मूज बताओगे नेम इस एफ पर उत आप अगर उत अश्रानी वा आपके बुक्स में लेवल वन में नोटेशन नहीं मिलें हो सकता है ना हो यार फोर्स मैं रों नो इस एफ रे को बोलते ही यह इस एफ रे को बोलते ही हैं आपकी बुक्स क्या कह रही है आपकी बुक्स ने यह लिपर को यह लिवर की नोटेशन यह जो एम इरा तरी यह जो जैनान यह जानते हैं थे एंधिशन और यह सिक्स कॉमा एट और अट् कैया होगा है यह इसका नाम what will be the name of this what will be the name of this forward rate जो time 2 और एक 8 के बीच में इस forward rate का क्या नाम होगा इस तू कॉमा 6 और टू कॉमा 6 उन्होंने इसका नाम दिया है बाकी उन्होंने एफारे का नाम नहीं दिया हुए एफारे का नाम लेवल 2 में ज़रूर है उस एफारे का नाम 2 by 8 होता है इस देड़ आपको यहां पर आपके नोट्स में भी लिखके दिया हुए बट इस देड़ें अगर यह अगर यह नाम है नहीं आपको बस यह बताना चाहरे थे कि अंडरलाइं कि यहां पर भी अंडरलाइं क्या होगी दोर दोर भी यह विज मांट क्या इड़ आपकों के यह पर होगा स्पिदित और एंग्रेश म.. अधिए के लिए इस भी फस्परे? and this is the naming this is the underline underline is this अब देखो होगा क्या this is an exchange treated इंस्टुमेंट लोकि एक्यूचर तो ये होगा एक्शेंज टुएट आफ बनाव सेग्द इसके इसके प्राइजिंग कंवंशन देखेगा कैसे होते लिए राइजेंग convention fixed income में PVBP present value basis point था उसके टाइप का इसका naming convention इसका pricing convention है देखेगा अधा प्राइज convention है देखेगा अधा प्राइज़ कन्वेंशन है इस समवाट on these lines future price is equal to 100 minus 100 into MRR T, T-T यह है इसका प्राइजिंग कन्वेंशन मतलब ध्यान दीजेगा अगर यह प्राइज मान लो 97.50 है तो MRR कितना चल रहा है एक बार वो निकालेंगे अगर यह 97, मान लो भो भी यह 9, what is the MRR? MRR is 100 minus 100 से एफ पी इस एक्वाल तो हंड्रेड कुंप्यूट एम आर आर के आने वाल है एमरार विल भी पीडिवल टो 97 सौरी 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 माय बैट का दिया ने बताने है 97 इस एक्वल टो 100 माइनस हंड्रेड इंटो एम आर आर हंड्रेड इंटो एम आर आर इस ट्री इंड्रेड इस त्री परसेंट पुल मिलाके एम आर आर आएगा कैसे वह देख लो वह आएगा हंड्रेड माइनस एफपी बाई हंड्रेड ऐसे आएगा यह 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 होगा आपका एम आर अब मार्केट में ट्रेडड क्या है मार्केट में जो ट्रेडड इंस्ट्रुमेंट है जो मार्केट में जो ट्रेडिंग प्राइज है वो है यह मार्केट में ट्रेडिंग प्राइज है यह तो आप इससे क्या निकालोगे आप इससे MRR फाइंड कर पाएंगे आप इससे MRR फाइंड कर पाएंगे मुझे एक चीज़ बताओ आपकी अभी तक की observation प्लीज तेल मी इफ एस पी इनक्रीज़ एमरार विल राइज या पॉल आर या एफ इफ एफ पी इंक्रीजेज एमरार विल राइज या पॉल आर या एफ यह एफ पी नाइटी सेवन से नाइटी एट हो जाती है मान दो यह केस वन बोल दे रहो हुए केस वन रुपो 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 उल्टा कर देखे तेख से यहां ले आता हूँ और ऐसे दर लुपो पॉशंग यहां पर लेगा लिए लिए स्केस वन इस पेस्टू इस पेस्टू अगर यह नाइनटी एट होगा तो क्या होगा यहां पे नाइनटी एट लिख देंगे आप MRR क्या होगा बताइए MRR विल बी वन माइनटी एट बाइ हंड्रेट तो दिस बिकम्स तू पर्सेंट ठीक है ना तो एज एफ पी इंक्रीजेज एम आरार पॉल्स एम आरार पॉल्स यह क्या हुआ डायरेक्ट रिलेशन हुआ इंवर्स रिलेशन हुआ इन दोनों में हो गया इंवर्स रिलेशन हुआ ठीक ना देखना इफ एफ पी राइस प्रों निटी सेवन तो निटी एट इफ एफ पी राइस प्रों निटी सेवन तो निटी एट तो मुझे बताना MRR में क्या impact आ रहा है यहां पे MRR था 3 परसेंट यहां पे MRR हो गया 2 परसेंट चेंजेज प्रों 3 परसेंट टू परसेंट है ना इस एकल तो 1 परसेंट पॉल इस एकल टू हंड्रेड बेसेश पॉइंट फॉइंट फॉइंट पॉंट फॉइंट के सिखारो मार बसस्ट फॉंट वैल्युग बैसे पॉंट वैल्यू वाट वैसे स्वाइल वैल्युट इस नौशनल प्रेशिपल नपी नौशनल प्रिंसिपल कि इन्टू पिरियोड्स कि इन्टू 0.01 यह बेसेस पॉइंट क्या होता था ध्यान है आपको यह बेसेस पॉइंट वही है ना 317ट इस एक्वल 200 वेसेस पॉइंट वन बेसेस पॉइंट है इस एक्वल टो जीरो पॉइंट बाता रहें आपको देखेगा आपके वाले कांट्रेक्ट में इन इस वैरी कांट्रेक्ट मान लो मैं कहरा हूँ दे नोशनल प्रिंसिपल इस डॉलर वन मिलियन पीरियुड यहां पर कितना पीरियुड है यह इस शिक्स मॉन से दू सिक्स बाइट वैट विफ जिस जीरो पॉइंट जीरो वन मॉल्टिप्लाइ करो कितना आता है यह . डालर फिटी यह रहा है डॉलर फिटी वन मिलियन डालर इट। भई लिटीट एन्ति फिद्ट टॉ लिक टॉए लॉइड फिट्इल्ग बॉयूइट फिए टॉए नुक इन के तुए coming out as $50, $50 क्या दिखा रहे है आपको, $50 क्या दिखा रहे है आपको एक बेसिस पॉइंट चेंज होने पे, वन बेसिस पॉइंट चेंज इन एम और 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 वोड लीड़ तू, वोड लीड़ तू, प्यूचर कॉंट्राक्ट वैल्यू, अब वापस देखिएगा, अब एम और चेंज इस फ्रॉम, 3 परसेंट तू, 2 परसेंट, इसका इंपक्ट क्या हो रहा था, अगर एम राग चेंज होही है, 3 परसेंट से 2 परसेंट, तो कितने परसेंटेज चेंज ये, वन परसेंट चेंज है, वन परसेंट चेंज है या फिर, है अब मुझे बताओ वन बेसेश पॉइंट चेंज से फ्यूचर की वैल्यू कितनी चेंज होगी यह इन्टरस्ट रेट को यह फ्यूचर्स वैल्यू यह कितनी चेंज होगी डॉलर फिफ्टी इन्टु हंड्रेट इसका इंपक्ट क्या होगा इसका इंपक्ट क्या होगा मुझे बताई ही लॉन पार्टी पे लॉंग पार्टी पे इसका इंपक्ट क्या हुगा एक बार दुबारा कर रहा हूं सारा का सारा मुझे लॉजिकल आंसर चाहिए आपने सबसे पहली चीत सीखी जैसे एपारी था उसी तरीके से फ्यूचर्स वक कर रहा है यह एक्सचेंज ट्रेड इसका प्राइजिंग केंवेंशन ओपोजेट बैटर है ओपोजेट बैटर है मतलब यह बोड़ रहा है हंड्रेड माइनस एम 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 तो आपने यह देखा कि अगर 97 का एफ़ चेंज ओके 98 पर आजाता है तो एक परसेंट से मरा चेंज हो रहा है अब मैं बोल रहा हूं एक परसेंट से मरा चेंज हमने पहले स्टडी किया था बाद में उसी को बॉइल डाउन करके बोला पॉइंट जीरो वन परसेंट चेंज यह िट वारी दिया जाएगा 5 तौग थाहूँन का हाँ यह ना यह जेस और मॉध्क अर्ट में टिल दिस पॉइंट कुल मिला के क्या होगा देखिए the forward price has changed from the forward price देखना forward price यह है day 0 यह है day 1 this has changed from 97 to 98 मुझे बताओ F plus party winning है या losing it F plus party winning F plus party winning F बढ़ रहा है quantum of win क्या होगा quantum of win क्या होगा वो देख रहे है F P 97 से 98 हो रहा है तो MRR क्या होगा 3% से 2% 3% से 2% F plus party क्या है winning F plus क्या है winning if अब quantum देख रहा हूँ 0.01% के change से 0.01% के change से dollar 50 का change आना चाहिए तो 1% के change से dollar 5000 का change आना चाहिए यह party winning है तो यह क्या होगा plus 5000 हाँ या ना are you with me till this point इसकी basis point value क्या थी इसकी basis point value थी 50 इसकी basis point value थी 50 और interest rate में चेंज कितना है मतलब यह winning कैसे निकाल रहे हैं देखना value of futures contract यह M2M of futures contract लिख देता हूं M2M of futures contract क्या होगा basis point value इंटु basis points change basis point value क्या है 50 into basis points change कितने हंड्रेट तो यह आगया 5000 ठीकर ठीकर हाँ केस टू बताना एक एक एक्जाम्पल करवा रहा हूं देखना एक बार लेक्से इस इस देख्विश्चिन इसकी प्राइजिंग हुई कैसे थी मुझे यह बताओ यह था मैंने से चैंज कर दिया था और है चैंज इस टू ब्रीग इंड टू इस फो यह इंट एंड विद्व फीग्र m.r इस एकल लिए पीड़े से तो इस एक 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 एट रहे अब पहले वाले केस में क्या है यह 97.5 97.5 थीक है ना तो 97.5 बाइंडरेड वन माइनस 97.5 बाइंडरेड कितना आ रहा है यह आया धाई पर्सेंट यह बढ़के हो जाता है 97.8 यह कितना हो जाएगा यह 2.202.20 से 2.20 यह 2.50 से 2.20 कितने अपॉइंट का ढूइंडरेंस है बाइंडरेंट इस थलटी बैसे सब्च कृंइंडरेंट तो यह आगया 30 बैसे सपोंट इसका इसका बी-पी-वी कितना होगा वो निकालते हैं वर्ट इस दवी पीवी नोशनल प्रेंसिपल इन्टु पीरियट इन्टु 0.01 परसंट नोशनल प्रेंसिपल कितना ओन मिलियें पीरियद कितना थरी बाइटुएल इस पॉइंट जीरो वन परसेंट यह कितना रहें बताना अश्वार्ट नियुकर इस थोट इस थे इस थे फिव डॉलर्स बिस पोई वाल युई इस कुमिए आटेविव डॉलर्स तो दिस वोल पीस दो मिद थे 750 डॉलर्स रहे हैं हाँ या ना अब हाव दू यू रीड देखेगा आपने बैट मारी प्राइस पे 97.5 आपने बैट मारी प्राइस पे 97.5 यू तोग एन एफ माइनस बैट एक बाइनस बैट मतलब आपका क्या बैट था एक बार अब चलो ठीक है एक बार इस एस दन कामिंग आउट एस प्लस करेक्ट आंसर इस कमिंग आउट एस प्लस प्लस 750 अब एक बार इसकी इंटर्प्रटेशन दिखा रहा हूं देखीगा यह बहुत ज्यादा क्रिटिकल है यह वाले में कर लेते हैं क्या ही फरक है दोनों की कर रहा हूं प्राइस कहां से कहां गया है 97.50 से जो प्राइस गया है वो गया है 97.8 प्राइस हैस गॉन फ्रों 97.5 तो 97.8 अगर आप प्राइस के अंगल से देखो अगर आप प्राइस के अंगल से देखो तो लॉस्ट दबेट है लॉस्ट दबेट क्योंकि एफ माइनस कौन सी बेट थी एफ माइनस थी डाउनसाइड बेट एफ माइनस थी डाउनसाइड बेट और यहां पर प्राइज हुआ क्या है प्राइज है मूवड अप है ना तो यह हो गया लॉस्ट दव बेट अब यह तो प्राइस के एंगल से था एक बार इसी को MRR के एंगल से देख लो प्राइज और MRR ओपोजेट है प्राइज और MRR ओपोजेट है कितना रहे है एस पाइफ, प्याव ihा लिएृब कुल रहा है इनट्रोस्ट इंक्रीज हो उनल चेक वह त attempt has increased एक बार और इंट्रेस्ट रेट फिस्टर को कम्पेयर कर रहा हूं मगेज़े बुचना अगर long position लिया है अगर long position लिया है मैं FRA में तो मेरी bet क्या है interest rate would would rise या fall rise या fall FRA में it would rise it would rise अब मुझे बताना interest rate interest rate future में interest rate future में if if I have taken a long position मान लो यहां पर long position ली थी मैंने तीए ना F plus लिया था F plus F plus कब जीत रहा था जब भाव बढ़ रहा था जब भाव बढ़ रहा था या फिर जब interest rate गिर रहा था तो मुझे बताना interest rate future वाले की क्या bet अगर वो long है तो उसकी क्या bet that interest rate would go down सर यह तो जी का जंजाल हो गया तो exact opposite हो गया सब कुछ ठीक चल रहा था यह opposite हो गया मैं क्या करूँ pricing convention की वज़े से फरका गया that's it pricing convention की वज़े से फरका गया इसमें short position की बेटर interest rate गिरेगा इसमें short position की बेटर interest rate बढ़ेगा करना कैसे है question solve पूरी की पूरे discussion कर रहा हूं close मामला बहुत simple है कि आपको कि एक यह formula रटा होना चाहिए आपको यह पता चलना चाहिए कि इनके बीच में relationship inverse है आपको basis point value निकालने आनी चाहिए और end में आप यह compute कर लें that's it these are the four primary pieces इसकी interpretation मैंने हां करा दी थी और यह इसका final FRA versus IRF मेंने आ कर दिया मेरे hand से कुछ add करने का इसमें नहीं रह रहा है एक convexity bias नाम का एक छोटा सा topic है मैं आपको वो करवा रहा हूं and that's it किसी मतब इसी का है FRA versus IRF का ही part है वो convexity bias last topic करा रहा हूं FRA versus IFR convexity bias convexity bias यह करा रहा हूं यह FRA का question दिया हुआ है FRA के starting में initiation में two point five percent पे one million के national principle पे short position बनाएं आपने FRA की expiry पे rate होगा है two point two FRA की expiry पे rate होगा है two point two आपको बताना है कि FRA की value क्या होगी at maturity यह बताना है आपको solution solution देखिएगा those of us who are watching and recording they should pause the video do this at your own मैं solution discuss कर रहा हूं आपकी position क्या थी two point five पे short and rate आया किस्ता two point two one the bet lost the bet यहां पे bet one यह bet lost bet is one by how much by how much quantum of is equal to zero point three zero percent कितने पे one million पे कितने period पे three by 12 पर कितना यह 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 शाड़े 700 लेकिन यह शाड़े 700 की विन किस दिन किये यह यह शाड़े 700 की विन किस दिन किये इस time किये तू मुंथ पर कितनी रहेगी present value of seven fifty यह क्या होगा seven fifty by one point zero two two hold to the power three by twelve यह कितना आएगा यह बताओ में अच्छा hold to the power three by 12 नहीं यह तो one plus two point two percent into three by 12 वाएगा लिबर बेस्ट रहता है यहां से कितना आएगा बताओ two point two percent divided by four plus one one by x into seven five zero this is coming out as seven forty five point eight nine my bad seven forty five point eight nine यह यह है वाल्यू एपार एगी अब सेम कुश्चन दे रहा हूं मैं आपको आएफर के इसमें देखना क्या लिखा हुगा मान लो इन्होंने लिखा आया पास पी जिरो पे आया फार लॉंग किया अपने आया फार लॉंग किया अपने लॉंग अट रट रट आग 97.5 जिए आप ताम ऩुमंग्स यह आफर ऐस इस आफर मन्स अंडरलाइंग इस थ्री मॉन्स एम आर आर तीक है आपने लॉंग किया प्राइज बढ़ गया बैट वन और लॉस्ट बैट वन और लॉस्ट बैट इस वन कॉंटम क्या होगा वर्ट विल बीड़ कॉंटम कि इसका कॉंटम निकालो देखना क्या आएगा कॉंटम कि नाइन्टी सेवन पॉइंट से सेवन पॉइंट है है हटी बेसिस पॉइंट का चेंज आगे आम रार में एंट इस पॉइंट का चेंज आगे आ एम नरा अ यह की है ना मतलब वाट आम ट्राइंग टू से यही वाला कुश्चन मैंने आपको पीछे करा दिया है लेकिन अगर आपको यहां पर दुबारा चेंज निकालना हूं आपको यहां तो यू कैन्पली से ओन इसलिक्तों नो शौन ट्रीड़ बाइट लिए द्टू पर्सेंट यह अगेया 7.50 दॉलर्स कि यह प्रिविए स्लाइड देख लो इसके लिए वैसे बहुत सिंपल है कि विन कितनी है 0.30 कि विन कितनी कि यह 0.30 कि यह 0.30 वैसे 4.30 एष फार वाट डिस्ट इस फौरएट टी और एड वन मिलियन क्ले क्या होगा थ no.30 relevant 2020 by demonstrate into 1001,C períodosine क cuatro-party Watch this यह यहां फिर जो किछले कुशियन में किया था basis points value into basis points और यह तो आपको पता है पढ़ाना यह चाहरा हूं कि एफ रे के केस में यह साड़े साथ सो डॉलर कहां बन रहे थे यह साड़े साथ सु डॉलर बन रहे थे डिपॉसिट मैच्यारिटी पे और एफ रे की मैच्यारिटी पे अगर लेके आओगे तो वह साड़े साथ सो से कम हो जा रहे थे आएफ और के केस में यह साड़े साथ सो डॉलर कहां बन रहे है वह बन रहे हैं टाइम टू मन्स पर ठीक है ना बस यही है कॉन्वेक्सिटी बायस यह आपको पता होनी चाहिए घुक पॉलर है यहाण ट्य है जो लेह अखार है यह यह रहा है यह ए थे और सदिक्ट ऑश पर ठीक है यह। खाधिक है जैए ह। प्विशचय तेहुक्ंवay q2 का मतलब के एक पर्सेंटेज जेंजम इंट्रस्टेट का इंपक्ट पॉरवड़ पे होगा वह स्मॉलर होगा को sistema और जो फ्यूचर पे होगा उवह चांग उब यहां पर कितना है यहां पर कितना है प्रेजेंट वैल्यू आप सेवन विप्टी यह है आपका फाइनल रिजल्ट यह आपको बहुत ज्यादा अच्छे से क्लिक करना चाहिए लिए है अधिया ना कि आपको यहाद है कॉन्वेक्सिटी आपने कहाँ पड़ा था बॉंड के केस में इस में इस सब्सक्राइब और आपको पता हो तो लार्ज चेंज या लॉंग टम बॉंड्ट के लिए जादा रहता था वह चीज यहां पे भी अप्लाइब हो रहे हैं कि क्या बोल रहे हैं अपकी बुक्स में मदब नंबर्स करता ही नहीं है मैंने आपको यूज करके दिखाया है कि देखो यह ऐसे एक से एग्जिबिट कर रहा है मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं ऑप्शन्स ठीक है ध्यान दीजेगा फॉर्वर्ड के बहुत जादा बेसिक्स यूज होंगे फॉर्वर्ड में क्या हो रहा था एफ प्लस वस गेटिंग इंटुआ कॉंट्राक्ट तू बाइं तो अगर मैं मेकडीज की बात करूं तो मेकडीज क्या कर रहा था मेकडीज को डर था कि कहीं आलू के भाव बढ़ गए पोटैटो प्राइजेज बढ़ गए तो मेरा नुकस लेता हूँ हूँ हैस वस हंडिरेड और फफ वोस टैन टाइब वॉन एर्स टो आपने निकाला एस इस इंवल्ट टू लिवांडड एंट्10 ठीकिन आपने हं टाइम जीरो पर committee क्या ताईम जीरो पर contract किया किस बात करको रहा यह आपट टाइम अंवन पर मेकडीज 100 रुपीज पे करेगा फार्मर को और उससे पोटेटोज मिल जाएंगे मुझे एक बात बताओ तोट समझ के आंसर देना अगर प्राइज आफ्टर वन इयर अगर प्राइज आफ्टर वन इयर 110 नहीं है अगर प्राइज आफ्टर वन इयर है 75 तो वाट वोट बी दा इफेक्टिव प्राइज ओफ पोटेटोज तो मेकडीज यह केस नंबर वन case number two if the price after one year is 175 what will be the effective price of potatoes to make these what will be the effective price of potatoes to make these मैंने एक मिस्टेक कर दी यहां पर time 0 पर contract किया है और time 1 पर time 0 पर क्या था s was 100 and f was 110 तो मुझे यहां पर 110 लिखना चाहिए था मुझे 110 लिखना चाहिए था कि effective price of tomatoes क्या आएगा effective price potatoes क्या आएगा मेगडी को मेड़ी के लिए effective price क्या आएगा अगर CMP इतना रहता है तो effective price क्या आएगा कि effective price 110 आएगा दोनों के दोनों के सिज में हां या ना पर जी सर क्यों क्यों कि आपने जैसे ही कॉंट्राक्ट एंटर कर लिया तो उसके बाद भाव गिरे चाहे बड़े पे आउट सेम रहेगा सिमिलर्ली अगर फार्मर होता यहां पर तो प्राइस चाहे बड़े चाहे गिरे फार्मर को सेम चीज ही मिल रही होती है ठीक है ना एफेक्टिव प्राइस फॉर अगर आप फार्मर होते हैं तो आपके दिल में यह नहीं आता कि काश जब प्राइस गिर जाए 75 रुपे हो जाए है तो मुझे 110 रुपे मिल जाए लेकिन जब प्राइस 175 रुपे उजए मतलब अगर प्राइस बढ़ जाए तो मुझे प्राइस बढ़ गया तो ऐसा लगता होगा ना फार्मर को किया जबरदस्ती कॉंट्रैक्ट कर लिया अब बिल्कुल आएगा अच्छा सेम चीज मेटीज को भी लग सकती है मैंटीज को ऐसे लगेगा कि कि जब प्राइस गिर जाए तो मेरा एफेक्टिव प्राइस हो 75 मतलब जब सी एम पी ओ सेवंटी फाइफ एफ था 110 मैंटीज का विश क्या होगा वाट पूट मैंटीज विश मैंटीज का विश होगा कि जब प्राइस 75 हो तो मैं 110 दो और फार्मर की क्या विश होगी कि जब प्राइस 75 हो तो मुझे 110 मिल जाए piston प्राइस 175 हो तो मुझे 155 मिल है आयमा कि यह तोम चीनी हूरा कि यहां पर दोनों के दोनों बराबर ते एक दे रहा था दूसरे को मिल रहा था यहां पर यह 75 देना चाहता है और यह 110 लेना चाहता है यहां पर 110 देना चाहता है यह 175 लेना चाहता है यह तो कभी मैच ही नहीं हो रहा था problem समझा गई आपको जैसे ही आप forward में enter करते थे तो एक तरीके से क्या होता था forward जो contract है न यह जो future contract है वो spot को पूरा का पूरा negate कर देता था और आपका eventual payoff आज ही decide हो जाता था forward के initiation pay आपको exact पता होता था कि यही होगा end में जाके हाँ या ना सही बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ सर बिटकुल ठीक कहे रहे हूँ एक बात बताओ यह जो farmer की wish है magdees की wish है क्या यह पूरी हो सकती है the answer is yes अभी तक के क्या था magdees को डर लग रहा था किस बात का कि price rise हो जाए तो यह hedge क्या कर रहा था यह hedge कर रहा था f plus f plus का क्या मतलगता contract to buy क्या इसके लिए time zero पे cash flow देना पड़ रहा था the answer is no अब आपने बोला नहीं मुझे तो मज़े लेने है क्या कि अगर भाव गिर जाए तो मैं market से खरीद लू अगर भाव गिर जाए if prices fall इसमें problem क्या थी medis would pay 110 इर्रिस्पेक्टिव ओफ whether प्राइस राइजेज और प्राइस फॉल्स ये एक सो पचित्तर वाला केस ये पचित्तर वाला केस सॉल्यूशन क्या है या विश क्या है मैकडीज क्या चाहता है मैकडीज चाहता है अगर प्राइस गिरे मतलब 75 हो जाए तो मैं क्या करूँ परचेज फ्रॉम मार्केट और अगर प्राइस बढ़ जाए एक सो पचित्तर हो जाए तो मैं परचेज करूँ परचेज फ्रॉम कॉंट्राक्ट हाँ या ना मतलब कैश फ्लो कितना होगा कैश फ्लो हो इस केस में 110 और इस केस में पचित्तर तो मतलब मैकडीज ये चाहता है कि मेरा दिल मैं कल चाहूं तो तुझसे खरीदू चाहूं तो ना खरीदू पहले क्या था कॉंट्राक्ट टु बाइ अब क्योंकि मैकडीज की विश्ट थी तो इसके लिए एक प्रोड़क्ट और डिजाइन कर लिया गया उस प्रोड़क्ट को क्या बोला गया उस प्रोड़क्ट को बोला गया call option, call option का क्या मतलब है? Excuse me. It's an option to buy. मतलब क्या? अगर price गिरेगी, अगर price गिरेगी, तो market से खरीद लेगा, और अगर price बढ़ेगा, तो जिससे contract किया है, derivatives dealer, उससे खरीद लेगा, चीक है ना? अब एक बात बताना, अगर call option है, किसके हाथ में? Magdees के हाथ में, तो क्या ये एक advantageous position है? ये तो हमेशा ही फायदा उठाएगा, price गिरने पे market चला गया, और price बढ़ने पे, contract में जो दूसरी party थी, dealer उसके पास आ गया, क्या इसे हमेशा एक advantage मिल रहा है? हाँ या ना? बताओ मुझे, क्या इस बंदे को एक advantage मिल रहा है? The answer is yes, he is getting an advantage. अगर इसे advantage मिल रहा है, तो क्या इससे कुछ पैसे लेने चाहिए? हाँ, बिल्कुल लेने चाहिए? तो क्या time zero पे कुछ cash flow होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? time zero पे कुछ cash flow होना चाहिए? अब एक बात बताओ, pricing और valuation, ये सीख रहे थे हम, आपने अभी तक क्या पढ़ा था? value of f plus और f minus at time zero, कितनी होती थी? कितनी होती थी value? निल? बट क्या value of option अभी call option पढ़ा है, थोड़ी दिल में put option भी हो जाएगा, क्या वो निल होगी? the answer is no it will have some value it will have some value, क्या इतनी बात समझ आती है आपको? एक काम करते हैं मान लेते हैं, मैंने 110 रुपए का contract किया, इसको न exercise price बोल देते हैं, 110 रुपए का contract किया, क्या? call option ठीक है, मैं एक बाद ना parties define करता हूँ, रुपो आपने forward में क्या parties पड़ी थी? f plus, f minus है ना? अब options की दुनिया में parties सुनो क्या होगी? options की दुनिया में कितने एक type के option है? call option और put option call option का क्या मतलब है? right to buy ये right to buy ये option to buy और ये क्या हुआ? right to sell ठीक लिखा या नहीं लिखा है? अगर कोई c plus करेगा तो इस बंदे के पास क्या है? इसके पास right है buy करने का अगर इसके पास right है buy करने का तो किसी के उपर obligation होगा कुछ? सर ये बात नहीं समझाई मेरी बात सुनो मान लो मैं अपने डाड के साथ घर पे रहता हूँ मेरे डाड ने मुझे बोला तेको ना घर पे जब आनाया रात में नौ बजे, दस बजे, ग्यारा बजे, बारा बजे तुझे जब आनाया You have a right to enter the house at any point of time अब मैं रात में दो बजे आया मान लो अपने दोस्तों ने साथ घूम फिर के मैंने घर पे आके बेल बज़ाई क्या कोई दर्वाजा खोलेगा ही खोलेगा पका The answer is yes, क्यों? I have a right to buy I have a right to enter the house at any point of time The other one will have an obligation और सुनो मान लो मेरे दोस्तों हो एक ग्रूप है हम पांच लोग है, ठीक है? और हर फ्रेंड्स के ग्रूप में जैसे प्लानिंग बनती है ना कि चलो इस साल घूमने चलते हैं गोवा चलने का प्लान बन रहा है ठीक है नो? मान लो मेरे ग्रूप में भी ऐसी होता है इस वज़े से मेरे पूरे के पूरे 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 पांच फ्रेंड्स के ग्रूप ने मुझे बोला कि बॉस्ट यू हैव दा राइट वेनेवर यू डिसाइड यू डिसाइड देट तुम जिस दिन भी टिकेट करा लोगे मेरे पांच फ्रेंड्स के ग्रूप ने मुझे बोला जिस भी दिन तू बोलेगा उस दिन चलेंगे मेरे पास राइट है मान लो मैंने दस जैनवरी के टिकेट करा दी और उन सब को बोलूगा कि अब मुझे पैसे दो भाईया ठीक है ना सब की गोगा की फ्लाइट के टिकेट और होटल स्टे सब कुछ बुक करा दिया है अगर मेरे पास राइट है कि मैं जब चाहूं ये टिकेट बुक करा सकता हूं तो क्या उनके उपर उबलिगेशन नहीं हो जाएगी अगर ये सारों ने मुझे राइट दिया है तो क्या मेरे उपर उबलिगेशन नहीं हो जाएगी क्या सब के उपर उबलिगेशन नहीं हो जाएगी अगर मेरे पास राइट है तो दूसरी पार्टी के पास उबलिगेशन होगा अगर मैं खरीद रहा हूँ, तो दूसरी पार्टी बेच रही होगी, ठीक है, मैं इस पार्टी को C- बोलूगा, इसने call option short किया है, इसने call option long किया है, मैं ये right और obligation और right to buy, obligation to sell, ये वार बार नहीं बोलूँगा, मैं इसे upside bet बोलूँगा, इसे downside bet बोलूँगा, simple, ठीक है, Before I even move ahead, मैं देखना चाहता हूँ, आपकी understanding कितनी develop हुई है, मान लो, मैंने शर्प लगाई, मैं हूँ C- प्लस पार्टी, मैं हूँ C- प्लस पार्टी, ठीक है ना, और हमने शर्प लगाई, that the price will be 110, मैंने बोला, I have a right to buy at 110, अब, After one year, ठीक है ना, अब, after one year, prices क्या हो रही है, देखिएगा, option की जो maturity है, option maturity, one year की है, देखिएगा, एक बार, अगर मैं आपको बोलता हूं, की spot, at time one year, is 150, it is 110, and case number 3, it is 85, मैं कौन हूं, मैं C- प्लस पार्टी हूं, क्या मेरी value बता पाएंगे आप, जो मेरे हाथ में जो option है, उसकी value बता पाऊगे, मुझे एक बात बताओ, अगर 110 रुपए का खरीदने का right है, मेरे पास, if I have a right to buy at 110, अगर exercise price 110 है, अगर exercise price 110 है, मेरे पास right है, मैं 110 का खरीद सकता हूं, अगर market का भाव 150 हो गया, तो क्या मैं आपसे खरीदूँँगा, हाँ खरीदूँगा, या फिर इसे अभी के लिए mathematically पहले समझा देता हूं, फिर interpretation wise बाद में कर लेंगे, सी प्लस की बेट के है, कि भाव 110 से उपर जाएगा, क्या फर्स्ट केस में चला गया, हाँ, कितना, 40, तो यह आगया, प्लस 40, सेकेंड केस में क्या हुआ, निल, थर्ड केस में क्या उपर गई value, क्या उपर गई value, the answer is no, तो value क्या जाएगी minus, कितना, 110 और 85 में gap कितना है, 15 और 10, 25 का, यह answer correct होता, कब, F प्लस के केस में, F प्लस के केस में यह correct होता, C प्लस में क्या हो रहा है, C प्लस में positive value है, तो मिलेगा, negative है, 0 है, तो 0 रजाएगा, हाँ या ना, यह वाले केस को समझो, C प्लस मेरे पास right है, कि मैं 110 का, तुम्हारी दुकान से आके खरीच सकता हो, मैंने और तुमने contract किया, मेरे पास right है, मैं तुम्हारी दुकान में, जब चाहूँ, 110 का माल आके खरीच सकता हो, मैंने newspaper खोला, मैंने देखा, वहाँ पे सारी दुनिया जहान में, 25 रुपए के आलू मिल रहे हैं, क्या मैं तुम्हारी दुकान में आके 110 का खरीदूंगा, the answer is no, तो जो मेरे पास option है, क्या उसकी कोई value है, the answer is no, सर, दुबारा समझाओ, मैंने और तुमने time zero पे, एक contract sign कर लिया, उस contract में क्या लिखा है, कि केस जब चाहे, वो candidate की दुकान पे आएगा, और उससे आलू खरीद के जाएगा, 110 रुपए देगा, और उससे potatoes ले लेगा, ठीक है, ये वाला page मुझे बहुत valuable लग रहे है, कब अगर आलू के भाव जाके हो गए 500 रुपए के, तो ये वाला जो page है, इसकी बहुत value है, क्यों, क्योंकि मैं 110 में खरीद सकता हूँ, मैं ये परचा दिखा के आ जाओंगा तुम्हारे, what you call, दुकान पे, तुम counter बैठे मैं बहुतूंगा, देख भईया, तुने और मैंने contract किया था, तुमने contract पड़ा, हाँ, हाँ, किया था, क्या लिखा हुए contract पे, कि मैं तुम्हे 110 रुपए दूँगा, तुम मुझे आलू दोगे, मैंने तुम्हे 110 रुपए दिये, तुमने मुझे आलू दिये, आलू की price या आलू की वर्थ है क्या 500 रुपए, मुझे कितने क लुट का फाइदा हुआ 390 का हाँ या ना कि मैं तुम्हारी दुकान में आओंगा ही नहीं क्यों कि आके क्या बोलुँगा मेरे पास यह हग कि मैं तुमसे अलू 110 पय के खरीद लो तुम बोलों कि दिमाग खराब है क्या पचास के अलू 110 के खरीदने है क्या ठीक है ना तो इन केस डिस इस फिफ्टी डिस विल बिक्टॉम डिल येस और नो ठीक है एक बात बताना एफ प्लस की वैल्यू कितनी होती थी आपने जो कॉंट्राक्टेड प्राइस है वो आपको देना पड़ता था और उसके बदले में स्पॉट मिल जाता था आपको पोटैटोज मिल जाते थे तो प्लस स्पॉट माइनस एफ या फिर एस माइनस एफ हाँ या ना यह ठीक लिखा यह नहीं ठीक लिखा टो ओके लिखो एफ प्लस की वैली होती थी एस माइनस एफ की एक बात बताओ में जीलएफ के चेस में यहां पर जैसे एफ कह रहे थे अब उसे आप flipping exercise price के तो तो क्या मैं से स माइनस एक्स लिख सकता हूं कि अगर यह ठीक लगता है तो फिर से लिखो ok कीanking मैं इससे लिख सकता हूँ s minus X लेकिन क्या यह कभी path0 से कम हो सकता यह can it be negative मान लो s-x आ गया 50 तो 50 किन लोगे लेकिन मान लो s-x आ गया minus 25 तो क्या minus 25 हो सकती है के value नहीं हो सकती है फिर मैं तुम्हारी दुकान पर आऊंगा यह नहीं तो मुझे एक बात बताना क्या मैं c plus की value लिख सकता हूं s-x and 0 whichever is maximum या minimum maximum या minimum maximum ठीक है ठीक है yes no with me till this point or not ओके अब एक बार ना put option की बात करते है यह put option कैसा है जैसे वहाँ पर f minus था जैसे वहाँ पर f minus था farmer वाला position farmer क्या करता था यहाँ पर contract to sell लेकिन contract यह भी दुखी होने लग गया इसी की तरीके से notes कर लो पूरे के पूरे और आफीज करते ही दुखी है यहाँ यह अब पैसा गया पार मरगा इस पार्मर की बैठ के ज़िए अदर दो प्रायव करण दूख को आफू ज़िए ऑफ्यृ ज़िए कर देंदे अब रेक्रेट रेकारी दूखी की आफीच्ट की गुश्च्च्रेंट है आफीए की क्या करता था माइनस इसका क्या कॉंट्राइक था सेल करने का टाइम जीरो पर कोई कैश्ट अधा क्या नहीं कोई रूनिकन हुआ प्राप्लम क्या थी प्राप्लम यह थी दैट फार्मर वूड रिसीव 110 इर्रिस्पेक्टिव वेदर प्राइजेज गो अप और डाउ विश क्या है फार्मर की फार्मर का दिल क्या कर रहा है जब प्राइजेज गिर के 75 हो जाए तो उसे 110 मिले और जब प्राइजेज बढ़के 175 हो जाए तो उसे 175 मिले मतलब वो क्या चाह रहे है जब प्राइजेज गिरें तब कॉन्ट्राक्ट पुट कॉन्ट्राक्ट में डीलिंग कर लो और जब प्राइजेज बढ़ गए हैं तो मार्केट से कॉन्ट्राक्ट कर लो सेल इन मार्केट हाँ या ना यहां तक क्या are you with me or not तो आप क्या चाहरे हो कभी सेल एज पर कॉंट्राइक्ट कि आप क्या चाहरे हो आप चाहरे हो कि आपके पास ऑप्शनों बेचने का कंपल्शन नहीं हो बेचने का पहले कंपल्शन था बेचने का यू हैड़ अगर आपके हाथ में ऑप्शन आएगा अगर आप एडवांटेजियस पोजिशन में हो इफ यू आ दूइंग प्लस पी प्लस का क्या मतलब है ऑप्शन टू सेल मतलब राइट टू सेल तो क्या किसी के उपर राइट या फिर ऑप्शन अगर आपके पास ऑप्शन है तो क्या किसी और के उपर ऑप्लिगेशन होगी आपकी काउंटर पार्टी पर येस अगर आप सेल कर रहे हो तो दूसरी पार्टी क्या करेगा बाइट तो पी माइनस की पोजिशन क्या है ऑप अगर आपको कोई एडवांटेजियस पोजीशन चाहिए एक स्टुडेंट ने लिखा है नो अगर आपके कोई डाउट से हैं तो आप बताईए मैं पहले डाउट सांसर कर देता हूं एक स्टुडेंट कह रहा है कि पी माइनस के पास के पास भी राइट होना चाहिए ऐसा कभी नहीं होगा दोस्त राइट एक ही परसन के पास हो सकता है तुम सोचके देखो न मैंने बोला मेरे पास है राइट आवा राइट टू एंटर दी हाउज अनी पॉइंट ऑफ टाइम स जाली से मुझे देख सकती है मैंने घंटी बजाई मॉम बाहर आई रात में दो बचे बड़े गुश्चे में ठीक है वहने का नलायक यह कोई टाइम अगर आने का मैंने मम्मी को बोला आपको पता नहीं है मेरे पास राइट है मैंने डाट के साथ एक कॉंट्राक्ट किया ह मेरे पास राइट है क्या I can enter the house at any point of time सामने से मेरी मम्मी बोल दे I have a right to let you not enter the house at any point after 12 p.m. तो ये कोई बात बनी तो ये कोई बात बनी मैं ये बोल रहा हूँ अगर मेरे पास घर में कभी भी गुसने का right है तो जो घर में होगा उसको खोलना पड़ेगा मजबूरी में वो ये नहीं बोल सकता मेरे पास भी right है मैं तो उजे नहीं आने दूँगा एक बात और देखो आप इसे ओकी चलो ऐसा बोलते हैं लेट से मी एंड माइ वाइफ एव पैक्ट ठीक है ना उस पैक्ट में क्या है मैं जिस तरीके मैं जो स्पोर्ट्स चाहता हूँ अपने बेटे को हो खिला हूँगा और मेरी वाइफ के पास right है कि वो जहां जैसी पढ ही करवाना चाहती है जिस स्कूल में डलवाना चाहती है वहां डलवाएगी if I have a right to put him to any sports then my wife is obligated to support me in that ना ठीक है अब students सुनना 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 अभी ये तो हो गई soft discussion की right और obligation समझा रहा हूँ right मतलब क्या है एक के पास हग है ठीक है दूसरे को दूसरे की मजबूरी है तो कोई भी बंदा वो मजबूरी लेगा क्यों क्योंकि लॉंग पार्टी शॉर्ट पार्टी को कुछ पैसे पे करेगी अब सुनना सारा मुझे पांच मिनट दीजे बस मुझे बात बताओ कि मैने आपको कुछ ऐसा बोला मैंने का दोस्त इंडिया वर्सेज ऑस्ट्रेलिया का मैच है इंडिया वर्सेज जिंबाववे का मैच है क्रिकेट मैच है इंडिया बैटिंग कर रही है इंडिया बैटिंग कर रही है ठीक है यह T20 मैच है अगर मैं आपको बोलू मिर्से शर्त लगाओगी कि इंडिया ही जीतेगी मैने शर्त लगाई इंडिया जीतेगी तो यह कोई बहुत समझदार सर्च शर्त है क्या कि दुबारा सुने इसमें अच्छा एक बार इसको छोड़ो इंडिया वर्से जिंबॉवे का मैं जीतेगा इंडिया जनरली इंडिया को जीतना चाहिए ठीक है ना तो अगर मैं इंडिया के उपर बैट लगाने वाला हूं तो कोई रिटर्न बहुत अच्छा होना नहीं चाहिए विकोज एव्रीवन नोज इंडिया विल विन मतलब इंडिया पर विनिंग रेट ऐसा होना चाहिए कि दस हजार रुपे लगाओ तो दस हजार पचास रुपे मिलेंगे लेकिन जिम्बॉवे का रेट कैसा होना चाहिए जिम्बाववे का रेट ऐसा होना चाहिए कि 10,000 लगाओ और अगर जिम्बाववे जीत गई तो 10,000,000 मिलेंगे हाँ या ना ठीक बोल रहा हूँ या नहीं बोल रहा हूँ अब मान लीजे आपने बोला कि मैं इंडिया पे बेट लगाना चाहता हूँ सारे के सारे इंडिया पे बेट लगा रहे हैं सारे के सारे इंडिया पे बेट लगा रहे हैं एक बार सोच के देखो अगर गलती से कोई एक परसन है जिसने जिम्बाववे पे सिर्फ और सिर्फ 10,000 रुपे लगाए है तो क्या कल he will not make a killing yes he will make a killing he will make a killing no बोलना क्या चाहर हो मैं ऐसा नहीं है एक पार्टी एड्वांटेजियस है दूसरी पार्टी डिसद्वांटेजियस है no what I am trying to say is that जब forward contract हो रहा था तो at time 0 value 0 थी किसकी F plus की या F minus की दोनों की अब जब call option का contract हो रहा है तो time 0 पे time 0 पे क्या प्लस पॉजिटिव है हाँ या ना अगर मैं आपको बोल रहा हूँ एक call option का contract है अराम से अराम से देखना एक call option contract की बात हो रही है जो भी long party है अच्छा आप मुझे बताओ call option का discussion हो रहा है आप long party बनना चाहोगे है short party हर बार you will want to be the long party क्यों ऑर अ्य वह पॉट गा तो winner मिलेगा प्राइज घड़ गया तो कुछ लौस नहीं होना है तो अरह कि प्राइज बढ़ गया तो नो लौस भषी है ना तो यह upπό ना तो यह exclusive website betting है हाँ या ना यह तो selective capsid rating हो गए ना हाँ सर बिलकूल ठीक बात है, तो मुझे एक बात बताओ, क्या, आप long party बनना चाहोगा या short party, सर मैं हमेशा long party बनना चाहोगा, तो इसकी value हमेशा positive है, हाँ या ना, और इसकी value हमेशा negative है, yes or no, बिलकूल, सर एक बात बताओ, अगर यह party हमेशा negative है, पचास उर्पे आ रही है अगर सी प्लस को पचास उर्पे का एड्वांटेज दिख रहा है तो सी माइनस क्या बोलेगा दोस्त तुमें को पचास उर्पे दे सरे बाद समझ नहीं है what I am trying to say is कि सी प्लस इस ओल्वेज एड्वांट इस ओल्वेज वट्यू कॉल having an advantageous position C minus is always having a disadvantageous position but why will C minus agree to have disadvantageous position because he will be paid for it तो ये time zero पे time zero पे value zero नहीं होगी time zero पे cash flow होगा क्या long party will pay to the short party they will pay him some premium to get into a contract with him तो long party short party को कुछ पैसा पे करेगी रुपीज पे करेगी short party long party को क्या देगी बताना एक option देदेगी कि तुचाहे तो मुझसे आके आलू खरीद लेना कितने का 110 रुपे का सर हमें ना conceptually तो समझ आ गया बट हमें अभी भी लग रहा है कि से advantage क्या अब सोचो मान लो मैं हूं बहुत बड़ा expert मुझे यह समझ आ जाता है कि कल weather कैसा रहेगा मैं वेदर की prediction करके यह इस ने बता सकता हो कि अगले साल आलू की उपच बहुत जबरदस होगी यह नहीं होगी possible यह नहीं पॉसिबल है पहले कि बता कि मप्रेडिक्त तो किया जा सकता है कि कि सान से जाके चूँढ़कों बता देगा अगले साल कि फसल कैसी या इस साल क्या उमीद है बजार के भाव कहां जाएंगे टमाटर प्याज आलू टीन डार्ये सब की कि अब मुझे ऐसा लगता है अगले साल प्राइज गिरने वाले विद्ध लगता है प्राइज गिरने वाले कि माई बैट इस अप्राइज आर गोइंग टुफॉल मेने सामने खड़ा है लॉँंग पार्टीश सामने खड़ा मेंघ 10 कि मुझे न opktion दे दूगी मैं तुमसे 110 रुपे में आके लिए दूँ और तू मुझे के एस जो की एक्सपर्ट है वेदर एक्सपर्ट और वाट यू कॉल फार्मर फार्मिंग एक्सपर्ट दिस डैट वो सबका मैं तुझे 25 रुपए देता हूं मैंने का ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अगर कल तू चाहे तो मुझसे आके आलू खरीच जाई हूं 110 रुपए क्यों कि मुझे पता है कि कल प्राइजेज 110 छोड़ो 60 50 60 70 ऐसे रुपए पर नाच रहे होंगे प्राइज आप नॉट गूंट भी 110 इन फैक्ट मैं अपने माइंड में पता है क्या सोच रहा हूं कि यार ये मुझसे 110 रुपए आके मुझे देगा ठीक है ना ये मुझसे 110 में प्राइजेज ये 110 में आलू लेके जाएगा तो ये मुझे अगर मेरे से कल आलू खरीदने आया तो मुझे 110 रुपए कल दे 135 तक तो मेरा कोई लॉस होना नहीं है अब चलो इस कॉंट्राइक में हमने इंटर कर लिया इसे कहते हैं ऑप्शन प्रीमियम और इसे कहते हैं एक्सरसाइज प्राइस मैगडीस की क्या पोजीशन है मैगडीस की पोजीशन है सी प्लस मेरी क्या पोजीशन है सी माइनस अब प्राइसेज आफ्टर वन येर केस बनाते हैं ए बी सी प्राइस हो गया 140 रुपए सिर्फ 40 रुपए 70 रुपए और 110 रुपए मुझे बताओ पे आफ क्या होगा पे आफ मतलब क्या अच्छा मुझे बताओ हूँ वन दबेट हूँ वन दबेट 110 से उपर हो जाएगा प्राइस तो मैडीस कब जीता है यहाँ पे जीता है यहाँ पे हारा है यहाँ पे हारा है यहाँ पे यहां पर टाय लिख देता हूंगा, चीक है ना, अब मेरे पास एक साल के बाद मेकडीज आया, मेकडीज शर्ड जीत चुक है, मैं मेकडीज को कितने पैसे दूँगा बता हूँ, एक साल के बाद मैं मेकडीज को कितने पैसे दूँगा, बजार मेबऊवे 140, मैं मेघ्डीज को कितने फैसे दूँगा, मैं मेख्डीज को पे ओफ टू मेघ्डीज लिग दे रहा हूँ, मैं मेघ्डीज को दूँगा 30 रुपे Case 2, case B और case C में, वो मेग्डीज former के पास आएगा, expert के पास आएगा या आएगा इस पास आएगा ही नहीं, तो पे़ाउफ क्या हुआ, जीरो, केसदी में आएगा या नहीं आएगा, अगीन नहीं आएगा, फुमन खाते इसकी याजूफित Handar या या कहीं से भी मार्केट से 110 या फरक नहीं बढ़ता, तो यहां पर भी नहीं आएगा, तो यहां पर यह हो गया जीरो चलो case e बना लेते हैं case e कर लेते हैं एक सब्सक्राइब चलो छोड़ो रहन दो रहन दो रहन दो दिस फाइन ठीक है अब case e में मैं 10 घर पे बैठा सोच रहा है कि मुझे 30 रॉपया का फाइदा हो गया वो ठीक सोच रहा है यह गलत सोच रहे है वो ठीक सोच रहा है यह गलत सोच रहे है क्यों कि profit और Loss कितना हुए प्रॉफिट और लॉस है पेय ओफ माइनस ऑप्शन प्रीमियम तो यहां पर कितना फायदा हुए उसे माइनस 25 रुपए तो यहां हुआ पांच और केस BCD में क्या हुए यह तीनों के तीनों केसेज में उसे 25 रुपए का लॉस हुए हा या ना, ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता इसके लिए ब्रेक इवन पॉइंट पर यह आना चीए जीरो यह जीरो कब आएगा जब यह आये 25 यह 25 कब आएगा जब यह आये 135 हाँ या ना और मैटीज बैट जीते यह बात समझ आती है आपको अब आपकी book में न पे ओफ का formula लिखा हुआ है P&L का formula लिखा हुआ है आपको जो चाहिए आप वैसे manage कर लो break even point भी समझा है हुआ है जैसे चाहिए वैसे manage कर लो मुझसे वो आला तरीका नहीं होता ठीक है इसी का दूसरा side हो जाएगा put option पे give me one sec give me one sec ओके ये थी call option की कहानी आईए अब put option देखते हैं मान लिजे same case यही सारा का सारा case put option का है as it is case मान लिजे put option का है अब क्या होगा वो discussion करते हैं आईए तरह आपने कहा था class छोड़ दोगे बस छोड़ रहा हूँ put option में क्या long party short party को premium pay करेगी हाँ क्यों क्योंकि एक party प्लस एक party प्लस एक प्लस एक प्लस एक प्लस एडवांटेज किसके पास है उट में कौन option एंटर करेगा फार्मर तो फार्मर क्या बोल रहा है यहाँ पे फार्मर बोल रहा है कि भाव 110 से नीचे जाएगा मुझे क्या लग रहा है मुझे पता है कि आज मैं प्रीमियम खा लेता हूं 25 रुपे कल तो इसका प्राइस देड़ सो जाने ही जाने मैं मैं पॉलिशी ऐसी करवा दूँगा गवर्मेंट के अंदर बैठ के ठीक है मैं प्राइस को उपर ले जाओंगा लेट से इस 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 इंसाइड गमेंट अगर एक साल के बाद ऐसा कुछ हो रहा है अगर एक साल के बाद यह प्राइजेज हैं तो मुझे बताइए प्लस का पे-अफ क्या होगा बैठ कौन जीता है पी प्लस मतलब क्या डाउनसाइड बैठ 110 के नीचे गया तो फार्मर जीतेगा फार्मर कब जीता है यहां पे जीता है यहां पे टाइबोल लो और यहां पे लूस कर गया हाँ या ना आटो फार्मार कितने रूपय से जीता है जब लूज कर गया तो Sóज बाट बंता के एस of मज़ा चक रहा है ँडा के के फॉरमेंन नियु आरिक सूच रहे और लिए-खर बैट के सोच रहे देखा बड़ा गर्म्icking इक्षपर्ड बंता था की ऐस मैंने इसको मज़ा चाहा है ना 70 रुपिय जीत लिए इस से एस ही 170 रुपीस प्रों मी नू पी एंडल क्या होगा माइनस 25 पी एंडल क्या होगा प्लस पंदरा यहां पर आएगा माइनस 25 हाँ या ना हां या ना कि ब्रेक इवन पॉइंट जब यह आए जीरो जब यह आए प्लस 25 जब यहां जीटे फार्मर और यहाँ पे फार्माइनस 25 जब यहां पर यहां फारेख भ। प्राइज लो 85 जब मैंने इस कॉंट्राक में 215 जब मैंने यार एक बात तो बहुत पक्की है एक बात तो बहुत पक्की है क्या कि 110 की मुझसे बैट लगा रहा है और 25 रुपे आज ही दे रहा है कल कल what is going to happen कल farmer मेरे पास आएगा ठीक है अपना समान बेचेगा अपने potatoes दे देगा मुझे और मैं जो expert हूँ मैं इसे क्या करूँगा मैं इसे दूँगा 110 रुपे यह तो कल होगा तो मेरे जेव से कल 110 निकलने लेकिन मुझे 25 रुपे तो आज ही मिल गए है time zero पे farmer ने expert को 25 रुपे दे दिये he has paid 25 to him हाँ या ना he has paid 25 to him so game ये बनी कि expert 110 की bet लगाई है लेकिन अगर price 85 तक भी गया तब भी मेरा कोई नुकसान नहीं है एक बार देखना price अगर 90 हो जाए तो क्या होगा farmer has won the bet क्यों क्योंकि 110 से नीचे जाने की bet थी farmer has won the bet farmer has won the bet by 20 रुपे but at an overall level he has lost how much 5 रुपे हाँ या ना last एक point बोल रहा हूँ और class end कर रहा हूँ सुनना ये है pay off to make these और ये है profit lost to make these इसको अगर मैं negative कर दूँगा इसी को अगर मैं negative कर दूँग तो ये ये c plus की ये c plus party का pay off और profit and loss है c minus party का क्या होगा exact replication of it it will be minus 30 0 0 0 and plus sorry minus 5 and in all these cases plus 25 हाँ या ना ठीक लिखा है या गलत लिखा है ये c plus particle pay off और p and l बना है c minus particle exact opposite हो जाएगी position ये p plus party के लिए position बनाई है p minus के लिए exact opposite हो जाएगी exact opposite मतलब वहाँ पर हो जाएगा 0 minus 7 minus 40 0 and plus 25 minus 45 minus 15 and plus 25 number same रहे जाएगे value sign minus हो जाएगी क्यों क्योंकि इसे 70 रुपे मिल रहे है तो कौन दे रहा है p minus party दे रहे हैं मैं as an expert c plus वाली case में पूछ रहा हूँ मैं as an expert क्या चाहूंगा मैं as an expert क्या चाहूंगा कि कल c plus party ये option को exercise कर पाए है exercise करी न पाए कि कल इसमें प्राइज exercise होई न मैं simply call option right करके premium pocket कर लूँ और कल वो मेरी दुकान में आई न हाँ या न या न ये जब 40 रुपय का भाव हो गया तो क्या हुआ है उसके पास right था 110 में खरीदने का मैंने उससे पच्चेस रुपय ले लिए मैंने उससे पच्चेस रुपय ले लिए और कल वो मेरी दुकान में आया भी निमू दिखाने के लिए येस और नो ये समझाता है मैं आपको कुछ homework दे रहा हूं आपको मुझे maximum profit और maximum loss निकाल के देना है किसका c plus c minus p plus p minus ये चारों का आपने मुझे maximum profit और maximum loss निकाल के देना है in the above cases okay let us continue with our discussion on options मैंने के चोटा सा कुश्चन दिया था आपको the case was something like this 110 रुपय का exercise price था the exercise price was 110 and call option का premium 25 रुपय है इस case में c plus और c minus का maximum profit और maximum loss बताना है c plus का maximum profit क्या होगा बताओ वाट वुट बीड़ सी वह अच्छा होगे c plus की बैट के अपसाइट इसकी बैट के वाट इस सी प्लस बैटिंग ऑन अपसाइट सी प्लस का बैट है कि प्राइस बढ़ने वाला 110 से उपर जाएगा वाट इस मैक्सिमम प्रॉफिट फॉर सी प्लस इंफानाइट इंफानाइट क्यों ऐसा बेकॉज अगर 120 उरुपए का स्टी इफ दा स्पॉट प्राइज टाइम टी इस वन ट्वेंटी देन इस प्रॉफिट इस फॉट्टी इस फॉट्टी इस फॉट्टी इस वन थाउजन लेट से वन जीरो वन जीरो देन इस प्रॉफिट इस नाइन हंड्रेट एंड सो और तो यह तो बढ़ते ही जाएगा तो सी प्लस जिस पंदे ने कॉल ऑप्शन लॉंग किया है उसका बैट किया है देट देप्राइज विल बी अब वन हंड्रेट एंड और कितना अब वन हंड्रेट टैन पर जादा प्रॉफिट आएगा जितना जादा हो तो तो थियॉरिटिकली स्पीकिंग इस प्रॉफिट इस मैक्सिमम प्रॉफिट पोटेंशल इस इन्फाइन एट अच्छे मुझे इस मैक्सिमम लॉस सर प्राइस कल जीरो हो जाए प्राइस कल जीरो हो जाए अच्छे काम करते हैं ऐसा सोचो एक्स है 110 मुझे एक बार स्पॉट प्राइस टाइम टी बताना 150 110 50 25 निल इस केस में प्रॉफिट या लॉस बताओ फॉर सी प्लस एक सब्सक्राइस के उपर की बैट थी पहले वाले केस में 40 रुपीज का पे आफ होगा बाकी सब में जीरो का पे आफ होगा हाँ या ना दे कॉल ऑप्शन दफ परसन वो इस लॉंग दे कॉल ऑप्शन जो सी प्लस है दे परसन वह सी माइनस वाली दुकान पे जिसके पास है तो यह सारे के सारे केश्च में पे आफ जी रोट इस दे प्रॉफिक फिफ्टीन इन ओल अबर दर केसिट इस माइनस 25 अंट तो मैक्सिमम लॉस क्या होगा माइनस में त्वेलेश्ज प्रॉफिज हम मुझे बात बताना है सी मैनिस का दिल क्या है सी मैनिस ने बैट क्या लगा है डाउंसाइड वेट उसको क्या लग रहा है कि भाव इतना नीचे चला जाएं द्धेड सुरी अगर भाव एक सो दस के नीचे चला गया अगर भाव अगर स्टी इफ स्टी फॉल्स बिलो वन हंड्रेट टेन देन सी प्लस गाइविल नेवर कम टू मी दो लोग है सी प्लस और सी माइनस सी प्लस वाला सी माइनस के पास जाए गा यह नहीं नहीं जाएगा तो उसने ज तो मैक्सिम्मॉम्फित फार टॉर्स फॉर्स फॉर्ट इंदल Actually infinite minus 25 infinite minus 25 B to infinity वा No. diffusion loss forع gia C plus is premium paid. Maximum profit for a C minus premium received. मैक्सिमुम लॉस क्या होगा बताओ वाट इस दे मैक्सिमुम लॉस फॉर असी माइनस माइनस इंफाइनाइट त्यॉरिटिकली स्पीकिंग इस माइनस इंफाइनाइट येस नो अगर यहां तक किसी को कोई डाउट है तो जस्ट वाश्व फैंज लेट यू अन्मूट ठीक है नो हैंज विन दिस तिल दिस पॉइंट ऑफ तैम ठीक है काम करते हैं पी प्लस और पी माइनस पर चलते हैं सेम केस एक्सराइस प्राइस वन हंड्रेट टेन कि अब पुट कॉल सॉर्णी पूट अप्श। लिया हुआ है उसका प्रीमियम देया हैा 50 Bu पी इस व्टीपे इसका मतलब क्या होता हां जिसमें 25 रुपे दिये गये पूट अप्शन जिसकी वैलीव 25 बिस यूथी इस गफिंजए साइफ प्रॉफिट इन दिस केस अच्छा पी प्लस का बैट किया यह बताओ स्टी पी प्लस का बैट किया है पी प्लस का बैट है डाउन साइड भाव था 110 रुपए सॉरी एक्स है 110 रुपीज अब स्टी की बात करते हैं इस टी इस 150 110 50 25गुं इन सारे के सारे केश में बैट किसने जीती यह गार्ट किवे इस में प्लस इसमें प्लस इसमें प्लस इस मैं उसके से मश्चた मिलेगा फेसым भी प्लस इसमें पी प्लस नहीं बोल सकती है, पी प्लस और पी माइनस सेम बात है, इसमें पी प्लस और पी माइनस सेम बात है, इसमें भी कोई पे आफ नहीं मिल रहा, बाकी सारे के सारे केसे में पे आफ मिलेगा, कितना? 110 की 0150 क्या मिलेगा साथ रूपय 110 की 02 20 15 15 क्या मिलेगा 8010 की 01 0 क्या मिलेगा 110 र्ूपय प्रॉफिट और लॉस कितना होगा यह होगा पे आफ माइनस 25 तो इस केस में क्या आया माइनस 25 माइनस 25 35 60 और 85 बात बाताव पीप्लस को भी इंफाइनाइट न्यों अचाइए नहीं क्योंकि अर। अगर मैं चार्ट वएस yl finger बनाओ लौ और रहा है एकले जाने को तो जाने को तो virus भी जा सकता है Spike एक सो दस की चीज जीरो इन तो आ सकती है एक सो दस की जीरो ब्सकी तो गए तो तो है या ना को और वात यसदव्ट मैक्सिमम लॉस्टन ऐख वोट मैक्सिमुन लॉस्टन क्या होगा बताना प्रेंस किस केसमें बता हूं लॉस्टन किस तो लगता है देकिने इस केसमें प्रईस 15 strength पर पहुंच गया तो लॉस होगया 25 एक बार बताओ अगर प्राइस 300 पर पहुंच जाता तो पी माइनस ने बैट जीती है यह पी प्लस ने पी माइनस ने पे-टुप प्लस उडबी जीरो पी अडल तो पी प्लस वड़ आप नेगेटिव 25 तो हर केस में मैंक्समुम लॉस कितना हो सकता है तो प्रीमियम पेड और मैक्सिमुम गें क्या हो सकता है पी माइनस का प्लस 25 अगेड़ प्रीमियम received are you with me till this point or not कुल मिला के अगर मैं क्रक्स में बोलू conclusion क्या अपना long चाहे C प्लस हो चाहे P प्लस हो अच्छा रुपो long call option put option ठीक है देखना एक बार long और अब ले रहा हूँ एक बार short चाहे C ओ चाहे P ओ short position का short position का maximum gain क्या है short position का maximum gain क्या होगा अगर कोई भी बंदा short कर रहा है मतलब option seller है तो उसको maximum क्या gain हो सकता है उसको gain हो सकता है premium received ठीक है और अगर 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 अच्छा और maximum loss कितना हो सकता है maximum loss कितना हो सकता है अगर इसके सामने लिखना चाहोगे तो आपका दिल करेगा infinite पर infinite सही नहीं है देखना maximum loss क्या हो सकता है maximum loss C- को सकता है माइनस इन्फिनिटी लेकिन टी माइनस को सकता है माइनस इट्टी फाइव तो माइनस इन्फिनिटी और माइनस इट्टी फाइव ठीक है ना सी प्लस और पी प्लस को मैक्सिमम गेन क्या हो सकता है infinity and 85 और maximum loss क्या हो सकता है premium पेड कुल मिला के क्या बोलना चाहरा हूं देखना अगर आप call option बायर है sorry अगर आप option बायर है फरक नहीं पड़ता call option बायर या put option बायर अगर आप option बायर है तो आपका maximum loss प्रीमियम पेड और अगर आप option seller है तो आपका maximum गेन प्रीमियम रिसीवट है ठीक है बाकी दोनों में लगता है infinite infinite होना चाहिए लेकिन ऐसा है नहीं पुट के केस में 55 मतलब पुट के केस में एक लिमिट बन जाती है because the there is an extent to the fall the fall cannot be infinite because उसका lower bound है जीरो प्राइस जीरो से नीचे जा नहीं सकता क्योंकि प्राइस जीरो से नीचे जा नहीं सकता है तो आपका जो maximum loss है उसकी भी एक लिमिट रह जाएगी लेकिन प्राइस ऊपर कहीं भी जा सकता है तो गें की कोई limit नहीं है गें इंफाइनाइट तक आ सकता है ठीक है this is the conclusion या फिर this even this was good enough आपको जैसा भी सही लगे you can make notes in that manner अगर आपको यहां तक के कोई भी doubts है I'm happy to answer that or else I'm moving ahead with my discussion एक बास मुझे बताओ long का क्या मतलब होता है long का मतलब यह plus sign long है और short का क्या मतलब है minus sign का मतलब short है ठीक है ना तो long call is a c plus and a p plus and short options साथ c minus and p minus ठीक है अब c plus की bet के upside पी प्लस की bet के downside c minus की bet के downside और पी प्लस पी माइनस की bet के upside जो मैंने लिखा है यह मोटा-मोटा correct है इसमें थोड़ा सा friction एक्चुलिए पी प्लस मनदब अगले लेवल में आगे पता चलेगा पी प्लस और सी माइनट माइनस की जो बैट है ना चलो छोड़ो गन्फ्यूज निकरते सी माइनस और पी माइनस की जो बैट है इसमें थोड़ा सा वेरीशन आजाता है बट आपको मैंने अभी जो प्रेजेंट किये डट इस लिट इस परफेक्टली फाइन एक पूछा है सर लॉंग इस बैटर और शॉट इस बैटर दिस यह तो क्वेश्चन का अंसर कोई दुनिया में कोई नहीं दे सकता अगर दोनों में से कोई भी एक पोजिशन बैटर होती तो आपको नहीं लगता सारे ही कर रहे होतें कि आपको नहीं लगता सारे ही कर रहे होतें कि दोनों की दोनों पॉजिशन सेम है कोई डिफ्रेंस नहीं सरी क्या बात बनी वाट आम ट्राइंग टू से इसके आगे का जो पार्ट है वो ना मतलब आपके एक्जैम से वैसा रिलेशन नहीं होगा बट मैं दो मिनट में फिर कोई बने गई नहीं तो ऐसा नहीं होता दोस्त ऐसा है बहुत सिंपल सी बात है मान लो आपके पास स्टॉक पड़ा हुआ कोई आपके पास कोई स्टॉक पड़ा हुआ ठीक है आपको लग रहा है कहीं गिर न जाए कौन सा हैं इंस्टॉमेंट यूज कर सकते हो आप मैं के स्टॉड़ी बोल रहा हूं इफ यू होड़ा स्टॉक लेट से आपके पास आ रही एल का स्टॉक पड़ा हुए आपको आपका यह फियर है कि कहीं गिर न जाए यॉर फियर या फिर यॉर बैट इस डाट इट इसमें हैज क्या लेंगे यह बताइए मुझे हैज क्या लेंगे इसके एवरीवन शुट आंसर आप एफ माइनस कर सकते थे आप एफ माइनस कर सकते थे लेकिन एफ माइनस करते ही आपको डाउंसाइड की प्रोटेक्शन तो मिल जाती लेकिन अपसाइड का गेन नहीं मिलत तो इस वज़े से आपके पास एक और अल्टरेनिट इंस्टूमेंट है क्या आप पुट्ल लॉंग करसकते हूं अब पूट्ट लांग कर सकते हूए येस और नो तो आप अगर एक पूट कर रे तो आप एक पुट लॉंच कर लोगे साओ अगर कोई बंदा कर रहा है तो कोई बंदा ऐसका दिनाग खराब है मैंने कहा क्यों आपने बूला सिर bono P- का maximum loss कितना हो सकता है P- का maximum loss हो सकता है इतना जादा कि और P- का maximum gain कितना हो सकता है सर आने को सिर्फ पच्चेस रुपए का premium आएगा जाने को 25 रुपए का loss चला जाएगा point समझा सारे मैं क्या बोल रहा हूं इन फैक्ट सी प्लस को देखो कि सी माइनस को देखो सी माइनस को मैक्सिमम 25 रुपए मिलेगा लेकिन जाने को उसका घर बिख जाएगा माइनस इंफिनिटी का लॉस है तो दिमांग नहीं खराब है सर्थ सी माइनस का बिलकुल भी नहीं मुझे बात बताना आपके पास दो चीज़े होती है मुझे आप एक्सपेक्टेड गेन निकालके बताओ एक्सपेक्टेड गें अब्लीक लॉस अगर 99% देखना प्रोबैबिल्टी इस 99 परसेंट एंड वन परसेंट प्रोबैबिल्टी एंड अमांट ऑन गेन ने टींट निटिंट शॉय सब्सून और एक परसीन तीपूसेंट केसेज। यह भवजय दूब के नई टॉटिल एक्सपेक्टेड घन टॉण भॉन तॉब टीनन वन परसेंट लॉट्ड इस इधियेट । और 99 पर्सेंट इंटू 10 इस इक्वल टू 9.90 तो नेट नेट में क्या बन रहा है 0.10 का नेट लॉस बन रहा है अब अगर यही एज़टेस केस लूँ और गेन 10 रुपए के बदले 15 रुपए हो जाए गेन 10 रुपए के बदले 15 रुपए हो जाए तब क्या होगा नाइंटी नाइन पर्सेंट केसेज पर फंदरा रुपए आते हैं तो दिस इस फोर्टीन पॉइंट एट फाइफ नेट गेंग विल भी फोर पॉइंट फाइफ पॉजिटिव बोलना क्या चाह रहा हूं इस केस में अब मुझे बात बताओ अगर अगर जनरली शॉट करने में शॉट ऑप्शन वाले के एंड से सोचना अगर लॉस बहुत जादा है बट जनरली लॉस होगा ही नहीं जनरली प्रॉफिट ही प्रॉफिट है नाइंटी नाइन प्रॉफिट ही होगा तो हो सकता है ना कि बंदा ऑप्शन शॉट करने के लिए रेडी रहे सरी बात समझ नहीं आ रही है मैं चाहूं तो इसको कॉंट से रिलेट कर सकता हूं बट मैं यह नहीं चाहता कि आप मेंसे जो लोगोंने कॉंट नहीं पड़ा उ जनरली जनरली क्या होगा जनरली आपको प्रॉफिट हो रहे हैं बहुत वन आफ केसेज में लॉस हो जाएंगे जनरली आपको प्रॉफिट हो रहे हैं वन आफ केसेज में लॉस हो जाएगा ठीक है ना तो लॉंग स्टोरी शॉट एक ऑप्शन जो भी बंदा लॉंग कर रह क्या सोच रहा है वह अपने आपको सोच रहा है लॉटरी टिकेट खरीदने वाला अगर बहुत लोग दे के जाते रहते हैं और जाने को एक बार कोई मरता है और हजार रुप्ये देने पड़ जाते हैं सेमिलरली ऑप्षण बायर वाले केस में क्या हो रहा है अगर आप लॉट्री टिकेट खरीद रहे हो तो जरी एक एक रुपए की टिकेट सारे के खरीदेंगे एक रुपा का नुक्सान होता जाएगा और किसी एक को हजार रुपे प्लस मिल जाएगा ठीक है ना तो प्राक्टिकली वाट एम ट्राइंग तो सेज्डाइट ऑप्शन सेलर लास्ट क्लोज कर रहा हूं ऑप्शन बायर का अमाउंट या जो कॉंटम रहता है कॉंटम ऑफ गेन यह स्माल है बट प्रॉवेकली ऑफ गेन लाच और ऑप्शन सेलर का क्या होगा ऑपोजट इसका गेन का माउंट लार्ज है बट चांसे उफ विनिंग स्माल है पूलटा लिख दिया ना मैंने जस्ट वन से जस्ट वन से कि अप्शन उल्टा लिए सौरी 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 माई बैट माई बैट माई बैट माई लड़ना मत मुझसे ठीक है ना और होगा क्या आप ये दोनों को मल्टिप्लाइ करोगे तो जो फाइनल रिजल्ट है ये बहुत जादा कंपेरेबल हो जाए गाँ हीM मैं मैं आगे चल रहा हो लगान आँ अबह्य तक जो पढ़ा इसके बेसेस पर यह बता है Polard का एस प्लस का वेंट एस पायरी क्या होता है कि वाल्यॅट एकसपायरी क्या होता है कुश्चन बहुत सिंपल है मेरा एफ प्लस की वैल्यू एट एक स्पाइरी क्या होती है एक आंसर आया है बस कि दिससेज एस माइनस एफ कि इस एस माइनस एफ हाँ या ना अशर यह बात तो एक दम ठीक है रहो और अच्छा मुझे बात बताओ कि या होगी कि वैल्यू एट एकस पाइरी क्या होगी एस माइनस एफ ही होगी हाया ना एफ के बदले एकस बोल लू एफ के बदले एकस बोल लू ठीक है न एफ को हटा देता हूं इसको S-X लिख देता हूँ, यह ठीक लिखा या गलत लिखा है, यह ठीक लिखा है या गलत लिखा है, एक बार यहाँ पे आओ, जो आपने पिछले इसमें किया है सौल्ड इसे दिखते आई हैं, यह सारे के सारे केसिस थे आपके हैं न, मुझे बात बताओ आपने क्या किया था 110 रुपए का exercise प्राइस था 110 रुपए का exercise प्राइस था मुझे बताओ वैल्यू एट एक्सपाइरी क्या है आपकी प्रीमियम को भूल जाइए profit and loss जब पूछेगा ना सिर्फ तभी निकालना है प्रीमियम को भूल जाइए वो some cost है ना एक तरीके से वो तो देई चुके हो वो तो देई चुके हो उसको भूल जाइए आप डोंट consider that मुझे उसके बिना बताओ वाट इस दवाल्यू एट एक्सपाइरी इस अच्छा यहां पर अगर एफ अगर यहां पर एफ प्लस होता एफ प्लस एट 110 उता तब क्या वैल्यू थी बताओ एक बार सर इन दिस केस बैट वन है तो प्लस थर्टी होती ठीक बूल रहा हूं गलत बूल रहा हूं एक बार दुबारा कर लेते हैंगे यहां न थोड़ा सा न मदब गंदा गंदा सा दिख रहा है एक बार इसको दुबारा कर लेते हैं जस्ट वन सेख एक्स इस वन हंड्रेड टैम स्पॉर्ट प्राइज अटाइम टी इस इकल टो वन फॉर्टी और क्या-क्या वो थे फॉर्टी सेवंटी वन हंड्रेड टैल इससेवंटी वन हंड्रेड टैल केस एकज बी केसी केस डी अगर यहां पे एफ रहता लेट जेगर एफ रहता तब क्या वायलियो होती मुझे बताना बैट एफ प्लस ने जीती है या नहीं जीतिये एफ प्लस एस वं डबेट लोस्ड बैट लोड़ धेट एक काम करते हैं इसको एक सो बीस लिखो एक सो दस लिखो ऐसा करूं यहां पर वन दबेट यहां पर नो रिजल्ट और पेउफ कितना आएगा पेउफ उडबी प्लस थर्टी कि यहां पर क्या होगा सेटड वाले केस में माइनस सेवैं यह बाले केसे म माइनस 40 imm dob अब मुझे बताना सी बच जीति है यहारी है यह तो सेम होगा लेकिन सी प्लस का पेओफ कितना आ रहे हैं पेओफ भी सेम आएगा गया जब जीते हैं तो 30 रुपए मिलेगा लेकिन जब हारे हैं तो जेब से कुछ जाएगा ही नहीं तो क्या मैं यह बोल सकता हूं कि जीते हैं तो s-x और हार गए तो 0 और हार गए तो 0 कैसे आया बताना आपका माइन्स की आ रहा था बट आपने माइनस 70 लिया नहीं आपने 0 ले लिया तो practically in the case of C plus the value is s minus x and 0 max high on s minus x comma 0 ka max formula wise रटना चाहते हो तो हां बिल्कुल सही है रहे हो यह रट के यह आएगा रट के यह आए और डाउट नहीं है इसमाच आर्यू विट में तिल दिस पॉइंट पक्का कोई फ्रिक्शन तो नहीं है ओके आई एक बार f minus बताइए क्या होगा वाट इस दिए f minus की वैल्ली कि f minus की वैल्ली एट एक्सपाइरी सर यह क्या है यह x minus s हो जाती हो और क्या मतब सॉरी f minus s f minus s f plus की वैल्ली होगर s minus f है तो f minus की वैल्ली क्या होगी f minus s हाँ यह ना because f value of f minus is equal to value of f plus negative is equal to minus of value of f plus is equal to minus of s minus f is equal to f minus s तो value of f minus is equal to f minus s यहां तक कि अगर सब कुछ समझ आता है तो लिखिए ok value of p minus बताइए value of p minus बताइए क्या होगा यह at expiry पूछ रहा हूं मैं at expiry कि पॉइंट टंबर यह है कि पॉइंट नंबर भी है value of p minus क्या होगा सर एफ माइनस ऐसी लिखने का दिल कर रहा है लेकिन एफ की बदले हम लिख देंगे x तो यह हो जाएगा x minus s यह हो जाएगा x minus s आई एक बार दुबारा देखते अगर सेम केस में मैं घूब के लिए निगालता चीजए सॉरी अगर मैं सेम केस में f minus क्ले diu нिगालता कि हैं अगर मैं सेम कीज में f minus क्ले निगालता तो क्या f minus जीता है क्या case number one में भारा है यहां जीता यहां जीता यह आ हेलाह यहांपे no result what would be the pay-off वाट वुट बी दर पाइव बताने हैं वने टैश्ट लूजस्स थर्टी वैन इस्ट सेविंटीन प्लोस स्वाटीं ए घड़ाइए लूज यही प्लस बॉल न चाह रहूं थैंग्स जब फोर करेक्टिंग्स जब थनी मैं कात गाल चाह रहूं माइबड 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 सॉरी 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 एक बार एफ माइनस बताओ एफ माइनस के केस में क्या हुआ एक सो दस अगर अगर एक से एक सो दस तो एफ माइनस की बैट कि भाव जाएगा एक सो दस के नीचे तो यहां पे जीते यहां पे जीते यहां पे नो रिजल्ट यह यहां पर हारे यहां पर हारे यह दोनों केसे में क्या होगा प्रॉफिट कितना कितना यहां पर सतर रुपया यहां पर चालिस रुपया बाकी सब केसे में क्या लॉस कितना कितना डिफरेंस कितना है 30 माइनस यहां पर दस है माइनस यहां पर निल हां यहां ना पी प्लस का बैट और पी प्लस का पे आफ वताओ क्या होगा पी प्लस का बैट और पे आफ वताओ क्या होगा पी प्लस के लिए तो सेम ही है और पे आफ क्या होगा यहां पे 70 रुपए जीते हैं यहां पे 40 रुपए जीते जब हारे जब हारे लेस्से पी-प्लस के केस में गोल रहा हूं पी-प्लस कौन था और अप्शन टू सेल मार्केट में भावबिवाए एक सोचालिस रुपाय मेरे पास राइट है कि मैं तुम्हारी दूकान में आके तुम्हें 110 का बेच सकता हूं बेचूंगा क्या नहीं मार practically what is happening इंग यह दो केसेस में हो गया एक्स माइनस एस दो बागी के केसेस में क्या होगा बागी की दो गए जीरो ओर यह एक्चिली जीरो नहीं यह जीरो कॉमा माइनस 30 का मैक्सिमुम फिच जी जी रो है न। एक्जैम में अगर आप वैल्यू की बात करें तो वैल्यू आफ पी प्लस इस मैक्स ऑफ जीरो कॉमा एक्स माइनस एस फॉर्मुला वाइस तो यही बन रहा है लेकिन अगर आप एक्जैम में इस फॉर्मुला के बेस पे आंसर निकालने वाले हैं तो बहुत दिखकत है दोस्त आपको आपको कॉंसर्ट समझ आ गया आपने उससे फॉर्मुला बना दिया नौट दी अधर वे राउंट है ठीक है इसको कंक्लूड कर रहा हूं देखिए लगा कि टाइंटि यह यहां पर सी प्लस और पी प्लस की वैल्यो गया होती है सी प्लस की वैल्यों है मैक्सिमम और 0,7-6 और यहां पर वैल्यों 0,7-1 यहां तकि अगर सब कुछ क्लियर है तो लिखो ओके या फिर हैंड रेस या फिर थमसब हैंड रेस कुछ भी कर दो अगर कोई डाउट है तो नो लिखो मैं आपको अन्म्यूट करने का राइट दे दूँगा कि मैं डिसकेशन आगे बढ़ाता हूं यह हमने एक कॉंसेप्ट कर लिया कि वाट इस दी वैल्यू ऑफ वैल्यू ऑफ ऑप्शन्ज एट एक्सपाइरी तो कॉल ऑप्शन की यह वैल्यू है फूट ऑप्शन की यह वैल्यू है ठीक है लॉंग और शॉर्ट है तो प्लस माइनस उसके अकॉर्डिंग हो जाएगा वो यू विल बी अबल टू डिसाइड अब एक बार इस कॉंसेप्ट को यहीं बड़ी पात करता हूं आपसे दूसरी चीज़ डिसकस करता हूं सुनिएगा दो टाइप की आप्शन है आपके कॉर्स में एक अमेरिकन एक यूरोपियन अमेरिकन और यूरोपियन अब मुझे एक बात बताओ अगर मैं आपसे यह बोलू कि एक्सपाइरी पे एक्सपाइरी पे ऑप्शन एक्सरसाइज करने की कंडिशन क्या है अप्शन शुड़ बी इन द मनी एड द मनी या आउट ऑफ द मनी ऑप्शन वेन विल दी ऑप्शन भी एक्सरसाइज अच्छा ओप्शन एक्सरसााइज करने का राइट किसके पास है एक्सरसाइज draw करेगा कभ जब आप्शन होगा इन द मनी ना की drafting' आूट् practitioners अच्छाए एक बर्शाट पार्टी क्या चाहेगी चेoff अगर को टी एंड हुआ तो ऑप्शन की Ethereum होगी लए हिसे लिए है न अब हमने एक चीज जानी कि लॉंग पार्टी के पास option exercise करने का right है वो exercise कब करेगा जब option in the money हो ठीक है ना एक बार मैं यहाँ पे लिख देता हूँ long party चाहे see हो चाहे p.o will exercise the option when it's in the money चीए ना when it is in the money मुझे बात बता हूँ at time t यह in the money है तो यह तो what was I saying अगर at the expiry option in the money है तो चाहे c प्लस हो चाहे p प्लस हो उसको exercise कर लेंगे ठीक है ना अब मुझे एक बात बताओ अगर time t से पहले यहाँ पे वो in the money है तो exercise किया जा सकता है नहीं किया जा सकता इस question का answer मिलेगा about the nature of the option अगर option अमेरिकन है तो इट कैन बी इट कैन बी एक्सरसाइज अट एनी टाइंट अगर अगर ऑप्शन यूरोपियन है तो इट कैन बी एक्सरसाइज एट एक्सपाइरी ओनली सर इसी लिए नाम ए और ए रखा गया था नहीं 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 यह बस मैं ऐसे ही याद करने के लिए अपने ट्रिक लगा दी मैंने कि option अमेरिकन ऑप्शन केन बी एक्सरसाइज एट एनी टाइम मतलब बिफोर एक्सपाइरी एस वेल और यह कब हो सकता है ओनली एट एक्सपाइरी अच्छा मुझे एक बाद बता हूं मान लो मैं आपको बोल रहा हूं अमेरिकन ऑप्शन एमेरिकन ऑप्शन लुक्या है थीक है ताम इस एक्छल तो वन ए एक्स इस इक्छल टी एस एट स्माल टी मतलब एस अफटर थ्री मुंंस is equal to let's say 105 call option purchase at time t call option purchased at time t call option purchased at time 0 was 2 रुपे C0 was 2 रुपे मैं पूछ रहा हूं आपसे स्टी मतलब ऐसे टाइम थ्री मुद्स केस वन इस एक सो पाँच केस टू इस एक सो तो केस थ्री इस नाइनटी फाइफ केस फूर इस 45 ठीक है मुझे एक बात बताओ इसे इस उप्शन को 16 की सी प्लस पाइटी एक्सरशाइज और नोट कैनilos Extra प्लस पाइटी एक्सर्साइज क्या इसके पास राइट है हां राइट तो है येस रीजन क्या रीजन है बताना बिकॉज ऑप्शन इस अमेरिकन विल इट एक्सरसाइज विल इट एक्सरसाइज केस वन में येस केस डू में येस केस ट्री में लो केस फॉर में लो अगर एक्सरसाइज करते हैं तो पे आफ कितना होगा वाई रूपीज टू रूपीज जीरो एंड जीरो अगर exercise करते हैं तो profit कितना होगा थ्री रूपीज जीरो माइनस टू एंड माइनस टू हाँ या ना अब practically ये वाला जो case है न जब exercise ही नहीं किया तो इसमें मुझे payoff और profit और loss नहीं लिखना चाहिए पूछो क्यों बेकास ये तो hold कर रहे होगे न विल इट exercise एट थ्री मुंट्स विल इट exercise एट थ्री मुंट्स नो यह exercise ही नहीं करेंगे तो पेओफ होगा क्या ना पेओफ होगा ना profit and loss की बात आएगी क्यों क्यों कि यार एक साल का option ना hold कर लो ना इस बात समझ आ लिए सबको क्या बोल रहों रहा होंगे अमेरिकन option के बैट क्या लग रही है कि भाव सौ पार कर जाएगा भाव सौ पार कर जाएगा कब यह जीरो से लेके वन के बीच में कभी भी हंड्रेड प्लस हो जाएगा कि है ना मान लीजे एस जीरो मान लेते हैं इसको एस जीरो इस इक्वल टू नाइन्टी फाइफ तुमान लीजे यहां पर है एस जीरो नाइन्टी फाइफ और एस टी इस हंट्रेड इस अमेरिकन option के case में क्या बोला जा रहा है कि भाई हो सौरी अमेरिकन option के case में बोला जा रहा है यह तो बड़ा नाटक है कि कोई feature on होगे मेरे system में जिसमें मैं जैसे ही किसी चीज को काटता हूं तो उसका जो भाव हो वोफ़ोवी अब नहीं होने चीए problem अब मुझे बताना अगर अमेरिकन option है तो यहां पे भी itm हो गया यहां पर भी itm हो गया और यहां पर भी itm हो गया कि सभी बोल रहा हूं कि गलत बोल रहा हूं कभी भी कभी भी आप exercise कर सकते हो और अगर यह यूरोपियन होता यह अमेरिकन है तो आइटीम हो गया एंड कैन भी एक्सरसाइस्ट अगर यह यूरोपियन होता तो क्या होता यह 95 यह 100 सॉरी यह टाइम जीरो यह टाइम टी कि यहां तीनों में यह ऐटीम है यह ऐटीम है यह ऐटीम ही तीनों के तीनों केसे में it is ITM but इसे यह तीनों के तीनों केसे में it is ITM but cannot be exercised only exercise यही हो सकता है अगर यह European का case हो तो European exercised at maturity only exercise करोगे कब मतलब time of time of exercise American में anytime कर सकते हो European में only at expiry कर सकते हो लेकिन condition क्या है exercise करने की exercise करने का right किसके पास है long party के पास और exercise करोगे कब जब आप फायदे में होगे तब meaning when the option is in the money when it is ITM are we clear till this point यह था European और American ठीक है I think आपको European और American का discussion में clarity है मैं एक बार conclusion फिर भी लिख दे रहा हूं conclusion is this कब किया जा सकता है if it is before the expiry भी कर सकते हो यह only at expiry और exercise की condition क्या है exercise साइज कंडिशन इन दमनी होना चाहिए इन दमनी होना चाहिए ठीक है जी अब नेक्स टॉपिक पर आ रहा हूं गुड न्यूस आपके कोर्स में सिर्फ और सिर्फ यूरोपियन ऑप्शन यह जो सिंपल वाली चीज़ है इन्स लेबस यही वाला है अमेरिकन ऑप्शन की वालुएशन आपके स्लेबस में नहीं है अब देखिएगा एक बार डिसकुशन यह है टाइम जीरो यह है टाइम टी ठीक है वालुज बताइएका मुझे क्या है यहां पे है s-x,0 का मैक्स यह है कॉल की वाल्यू ठीक है ना c प्लस की वाल्यू है ये ठीक बोल रहा हूं है कॉल ओप्शन की वाल्यू यह है यह है टाइम स्माल मत लुएग ओ भद से अगे Hmm दूरिंग दे लाइफ ऑ बसे या इस्कॉल ओप्षिन की कोई वैल्युह गी या नहीं हो विल इट हैव एनी वैल्यू और नॉट दुबारा गुल रहा हूं कुशन यह यूरोपियन ऑप्शन है यूरोपियन का मतलब क्या हुआ कि यह कब एक्सरसाइस किया जा सकता है ओनली एट ओनली एट मैच्यारिटी ओनली एट मैच्यारिटी हाँ सर यहां पर यहां तक है ठीक है यूरोपियन ऑप्शन कैन बी एक्सरसाइस ओनली एट मैच्यारिटी तो इसकी वैली होगी कितनी मैक्स ओफ्स एस माइनस एक्स कॉमा जीरो ठीक है सर यह भी समझा गया अब डूरिंग दा लाइफ अफ अप्शन अब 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 अगर आपका आंसर इफ यॉर आंसर इस नू तो मैं सिंपल सी बात बोलता हूँ अगर इसकी कोई वैल्यू नहीं है तो आप क्या मुझे दे दो गए दुबारा सुनना अब किसी चीज को मैं कुछ नंबर्स के साथ बोल रहा हूँ टी जीरो और यह टाइम टी मान लो एस जीरो था नाइनटी एकस इस सो एक टाइम टी इस पॉर्ट रेट स्पॉर्ट प्राइज एट टाइम टी इस रुपीज एक सो पचास स्पॉर्ट प्राइज है टाइम टी इस एकसो पचास मान लेते हैं यह थ्री मंद्स है और यह वनियर है आपकी शर्त क्या थी कि एक साल बाद टाइम जीरो पे आप बोल रहे हो आज 90 रुपे का है एक साल बाद 100 से उपर होगा एक साल बाद 100 से उपर होगा तीन महीने बाद ही देड़ों सोर रपे हो चुप है और ऑप्शन यूरोपीयन है और आपने सी पे किया इसका लेट से पांच रुपे ड़ा ठीक है ना यूरोपीयन ऑप्शन यूरोपियन ऑप्शन मतलब यूरोपियन ऑप्शन कि शायद बीश में मिउट हो गया था लेकिन मदब कुछ डिस्रॉप्शन नहीं हुए डिस्कॉशन में फिर भी मैं एक बार दुबारा बोल दे रहा हूं मैं आपको याला केस एक्स्प्लेंड कर रहा हूं आप सेइंग दाट मान लीजिए जस्ट वन सेट मैं एक बार दुबारा केस एक्स्प्लेंड कर रहा हूं सुनिएगा मान लीजिए टाइम जीरो मैंने एक कॉल ऑप्शन में एंटर किया सी प्लस पोजीशन लेके मेरी पोजीशन है कुछ ऐसी मैंने पांच रुपए दिये आई पेड फाइव रुपीज उस समय स्पॉट रेट था 90 मैंने एक्सरसाइज प्राइज रखा 100 तो मैंने बैट के हमारी कि एक साल के बाद टाइम होराइजन इस वन येर पी इस इकूल टू वन येर एक साल बाद का ऑप्शन वन एर कॉल ऑप्शन ऑन अपर्टिकुलर प्रुड़क्ट ऑन अपर्टिक क्या है कि एक साल के बाद सो पार कर जा गाएं कि दलाल इसमें को डाउट नहीं है इन दमनी आउट आफ दमनी और एटीम इसका मीनिंग क्या होता है कि अगर मान लो आप्शन को आज जिस समय आप चेक कर रहे हो अगर उसी समय exercise कर पाते अगर आपके पास exercise करने का राइट होता तो क्या आप exercise करते और exercise करते तो आपको कितना पैसा मिलता पे आफ क्या होता इस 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 इन दमनी और हमाच इंद मनी इस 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 फिफ्टी रुपीज ठीक है ना आप सौ रुपे पर अगर परचेस कर पाते देड़ सौ रुपे के समान को तो आपको पचास रुप बचता तो दिस इस वाट मतब दी ऑप्शन इस डेफिनेटली इंद मनी और इंद मनी होने के वैसे इसकी वैल्यू कितनी है देड़ सौ रुपे इस इस कॉल द इस आप्शन को एक्सराइज कर सकते हैं नो रीजन यूरोपियन ऑप्शन है क्या यह इंद मनी है इस इंद मनी यह इस रीजन बिकॉस एस इस मोर देन एक्स विट मी तिल दिस पॉइंट अब मुझे बताओ मान लो यह सी प्लस की पोजीशन आपके पास है यह सी प्लस होल्डर आपको आपने आपसे मैंने भी थोड़ी देर पहले पूछा कि क्या आपको लगता है कि इसकी कोई वैल्यू होगी बिफोर दी एक्सपाइरी जातर लोगों ने आप आंसर लिखे विज़ा नहीं कोई वैल्यू नहीं होगी मैंने का क्यों तो श्रूरेंट ने बुला सर बिकॉस पिकार उन्होंग यह भूला कि आप उसको बàiिक तो सकते नहीं उसको एक्सेसाइस कर सकते नहीं तो प्र किस बात की वैल्यू मैं बुलरा हुँआ तो आप यह मुझे फ्री में तो नहीं दोगे तो इसकी कुछ वैल्यू तो है कितनी है उसको छोड़ो उसकी क्या वैल्यू है उस बात को भी छोड़ो लेकिन इसकी कुछ वैल्यू है यह हमको पक्का पता है हाँ या ना कि एक स्टुडेंट कह रहा है सर आप ना बहुत स्कीमी बन देंगो आपने जानके इस केस में एस एट टाइम स्मॉल टी को आपने यहां पर जानके प्राइज एट टाइम स्मॉल टी को देड़ सो रुपे कर दिया है अगर इसे आप 90 रुपे रखते हो या इसे आप मान लो एक बार को 70 रुपीज रखते हो तब मुझे बताना क्या इसे एक्सराइस किया जा सकता है इसकी इसकी इंटरिंसिक वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो हां या ना इसकी अपने आप में कोई वैल्यू नहीं है अब मुझे एक बात बताओ क्या यह आप्शन आप मुझे फ्री में देदोगे क्या यह आप्शन आप मुझे फ्री में देदोगे कार्टिक कह रहे नहीं यह भी नहीं दूँगा क्यों भाई इसकी तो कोई वैल्यू ही नहीं है गर बैट किया है बैट यह कि प्रमग एक साल बाद सव रुपीड के उपर हो जाएगे हुआ दो बारा सुनो टाइम जीरो पिट क्या लगी थी। टाइम जीरो फे रही अचा है कि टाइम वद्छाये तो सब प्राइस हो गया 105 रुपे तो आपको सी प्लस होने का कितना पैसा मिलेगा प्राइस रहे गया 95 रुपे तो आपको कितना पैसा देना पड़ेगा अगर प्राइस हो गया इसको एक सो पांच रुपे किया था इसको 85 रुपीज कर दो अगर प्राइस हो गया 85 रुपीज तो आपको सी प्लस होने की वज़े से कितना पैसा देना पड़ेगा कि वाट विल बी दब पे ओफ देना तो कुछ पड़ेगा नहीं तो अगर आपके पास ऑप्शन पड़ा है टाइम थ्री मन्स तो आपके मन में पता है क्या रहा होगा मैं आया मैंने बोला इसकी कोई वैली तो है नहीं मुझे ही दे अब आप मन में सोचुके कि अगर इसे एक साल तक होल्ड करू और अग अगर भाव सो के नीचे रहा तो देना तो कुछ है नहीं और अगर सो के ऊपर चले गया तो मिलेगा खुछ जरूर तो यह तो एक ऐसी चीज हुई ऑप्शन बायर का पे आफ क्या है जीरो और एस माइनस एक्स का मैक्सिमम तो जेब से जाना तो कुछ है नहीं तो यार फिर होल्डी करते हैं न प्री में क्यों देते न सभी बोल रहा हूं या गलत बोल रहा हूं एलए गलत बोल रहा हूं हासर बोल सॉरे और इसको लिखो कि कैसे दोस्त बात यह कि यह इन-दमणी है क्या नई यह S is less than X, so it is out of the money, out of the money है कि क्या मतलब होगा कि इसकी intrinsic value हो गई 0, इसकी intrinsic value हो गई 0, लेकिन but it has speculative value, इस speculative value को आप बोलते हो time value, मतलब आप बोल रहे हो, क्या पता, क्या पता, यह 100 को पार करी जाए, आज भले गर्दिश में चल रहा हो, लेकिन क्या पता, at time one year, यह 100 को value पार करी जाए इसकी, ठीक है ना, सर एक बात बताओ, यह वाले case में, यह case number one था, एक student ने लिखा है theta decay, बड़ी बड़ी बाते हैं, बोल तो ठीक रहे हो, लेकिन इसी कोई theta decay, इसी कोई time value कहते हैं, आप मुझसे theta decay नहीं बूच सकते हैं, इस class में इसके आगे, अगर आपका question यह कि क्या इसी time value क आगे चलके theta decay बना दिया जाएगा, हाँ, वो बनाए जाएगा L2 में, L1 में मैं कुछ नहीं बोलने वाला है, इसके आगे, ठीक है ना, इसके बारे में और कुछ बात नहीं करते हैं, सुनो, case number one में, क्या option में, खुद में कोई value है, हाँ है, पचास उरफे की intrinsic value है, क्या इसमें time value भी है, क्या इसमें time value भी है, yes, time value भी है, total value of option क्या होगी, value of option, इसके दो पार्ट्स है, एक है time value, एक है intrinsic value, उल्टा लिखना चाहिए, एक होगी intrinsic value, दूसरी होगी time value, ठीक है ना, अब देखना क्या लिख रहा हूँ, value of option, इसके दो पार्ट्स होगे, एक होगे intrinsic value, एक होगे time value, case one में, intrinsic value थी 50 रुपे, time value भी कुछ-कुछ थी, इसमें भी कुछ-कुछ है, तो जो total value होगी, वो 50 प्लस होगी, और case two में, intrinsic value होगी 0, कुछ-कुछ time value होगी, तो this will be more than 0, मुझे एक बात बताना, कोई ऐसा case बताओ, कि intrinsic value negative हो जाए, और कुछ time value हो, तो overall value, time value से कम आए, intrinsic value कब होगी negative यह बताओ, intrinsic value कब होगी negative, not possible, intrinsic value negative नहीं हो सकती है, क्यों, because जब intrinsic value negative होगी, तो आप option को exercise ही नहीं करेंगे, the option will exercise, will not be exercised at all, it is OTM, you don't need to exercise it, तो intrinsic value कितनी होगी, what will be the intrinsic value of a C plus position, what will be the intrinsic value of the C plus position, एक है time 0, एक है time T, intrinsic value कितनी होगी, intrinsic value होगी, S minus X, 0 का max, हाँ या न, और time value क्या होगी, at time T, nil, क्योंकि अब तो time खतम होगया न, तो time value बचेगी नहीं, और time value highest किस point पे होगी, इस point पे, और इस point पे intrinsic value क्या होगी, nil, हाँ या न, इतना समझ आता है अभी के लिए, सार एक बात बताओ, in between के होगी, देखना time value को क्या game है, time value मान लिजे इतनी, ये time value न, ये है 0 और मान लिजे ये है 15, और ये है maturity, तो time value न, धीरे धीरे निपट के 0 ही होने वाली, time value is ultimately going to be nil, time value is going to be nil, at maturity, time value ये समझ आता है आपको, in between, at time T क्या होगा, in between it will be max of s minus pv of x, 0 हाँ या न, यहाँ पर जो x था वो pv of x हो जाएगा, और pv of x कैसे निकालेंगे बताओ, is equal to x divided by 1 plus rf whole to the power, ये जितना difference होगा, are you with me till this point, or what will be the time value in between, it will be lower than, time 0, but, positive, हाँ या ना, time value negative हो सकती है, क्या, no time value cannot be negative, time value cannot be negative, are you with me till this point, अगर आपके कोई doubts है, मैं video pause करता हूँ, आप पूछ लीजे, recording pause करता हूँ, sorry, सर रख question कराता हूँ, इसके उपर, लेखो question, option type, European put, European put, ठीक है, X is equal to 80 rupees, time frame is equal to 1 year, RF is equal to 5%, compute, intrinsic value after, 3 months, case 1, case 2, case 3, spot rate at time 3 months, is equal to, 70, 78, 108, निकालो इन 3 के 3 cases में, intrinsic value, चलो, करो, जिनसे ये question, अल्रेडी बन गए, वो एक बार, इसी को European call, बना दो, वो एक बार, इसी को European call, बना दो, ठीक है न, ये, ये एक question था, इसी case में, अगर सारा कुछ, सेम होता, इसे European call बोलते, बाकी सब कुछ सेम होता, तो क्या value आती, वो बताना है आपने, ठीक है न, करिये, आओ देखते हैं, एक बार, question समझते हैं, बहले, time 0 पे, एंटर किया है, contract में, ये एक साल का, photo option का contract है, exercise price है, 80 रुपे, option है, क्योंकि put option है, देखना, मैं, मैंने time 0 पे bet लगाई, time 0 पे bet लगाई, time 1 year पर, जो price है, वो 80 से नीचे होगा, वो 80 से नीचे होगा, है न, और देखना हुआ क्या है, इस case में, एक case में, 70 रुपे चल रहा है, एक case में 78 चल रहा है, एक case में 108 चल रहा है, ठीक है जी, एकस वास 80, अब मैं खड़ा हूँ 3 मन्स पे, अगर, एकस इस 80, इफ एकस इस 80, तो वाट इस present value of x, वाट इस PV of x, इस 80 डिवाइद बाई 1.05, होल तो दी पावर 0.75, येस, नो, सही बोल रहा हूँ, गलत बोल रहा हूँ, ये आ गया, 77.125, 77.125 आ गया, present value of x, अब एक बार put options देखते हैं, क्या बोल रहा है, put option की value बतानी है, अगर, put option की intrinsic value बतानी है, अगर, इस पॉट्रेट इस 70, 78 और 108, ठीक है न, x के नीचे रहने पे positive value आएगी, एक student कहा रहा है, 0.25 नहीं लेंगे time, आप बताओ, 0.25 लेना चीए क्या, कितना time पीछे आरे हो आप, कितना time पीछे आरे हो, 9 महीने पीछे आरे हो न, तो 9 महीने पीछे आरे हो, तो क्या करोगे, 9 by 12 होगे न time, 3 by 12 कैसे लोगे, अब, maturity के time पे x देखते, अब क्या देखोगे, PV of x, bet क्या है, 77.125 से नीचे होगा बाव, case, 3 case ले लेते हैं, 70, 78, और 108, P प्लस, की bet, 1 है या lost है, 1 oblique lost, इस case में 1 है, बाकी दोनों में lost है, और P प्लस की intrinsic value क्या होगी, जब lost है तो value आ गई 0, जब 1 है तो value आ गई 7.125, बोलो हाँ या ना, हाँ सर, और यही अगर मैं call option क्ले करता, तो क्या होता, तो 77.125, के उपर जाएगा, तो जीतेंगे, तो उपर किस case में जा रहा है, यह दोनों cases में, और P, सॉरी, C प्लस की intrinsic value कितनी रहेगी बताओ, intrinsic value कितनी रहेगी, 77.125 के उपर चाहिए, तो यहाँ पर आ गई 0, यहाँ पर आ गई 0.875, और यहाँ पर आ गई 30.875, यहाँ आँसर आया था क्या सबका, कोई डाउट से तो कुछी है, नहीं तो आगे पढ़ रहा हूँ, राइट वन मोर क्वेश्चिन, एक्जाम्पल टू लिख लो एशे, आँ ब्रेक ले लेंगे, ब्रेक के चंता ना करो, ब्रेक ले लेंगे, एक्जाम्पल टू, यहाँ तक के समझ सब कुछ आगया, वो बताओ, लेट से टाइप आफ आफ आप्शन, टाइप आफ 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 आप्शन, दिस इस यूरोपियन कॉल, ठीक है, टी इस एक्वल टू वन येर, एक्स और आरेफ दोनो जेरो, एक्स इस एक्वल टू एक्सो पाँच, और आरेफ इस एक्वल टू चार परसेंट, आफ्टर थ्री मॉन्स, सबस्पॉट इस एक्वल टू जिरो, एक्वल टूट टू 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 थिक्या, पॉर टू एक्वल टू टू एक्वल टू टूक्वल टूट्टस, एक्वल 2022. 20 and call option value is equal to 18 compute time value निकालो भाई आई यह solution देखते हैं मुझे लगता है आप से खुद बन जाएगा बट मैं सिर्फ इसले करा रहा हूं कि चलो थोड़ा सा जल्दी कर ले मुझे बात बताओ एक्स क्या है यहां पर एक सो पाँच पी वी ओफ एक्स क्या होगा एक सो पाँच डिवाइड़ वाइव वन पॉइंट जीरो फोर नाइन बाइट वेल यह कितना आ रहा है बताओ एक सो एक पॉइंट नाइन फाइफ सिक्स यह आ रहा है मेरा मैं इसे वन जीरो वन पॉइंट नाइन सिक्स कर दे रहा हूं ठीक है यह वैल्यू यूज करूंगा मैं ठीक है जी अब मेरी बैट क्या है कॉल ऑप्शन है पहले मैं 105 देखता आज के दिन पर मैं 101.96 इस पर चेक करूंगा तो मेरी बैट क्या है कि 101.96 से ज़्यादा वैल्यू होनी चाहिए मेरी अभी का स्पॉट किया है माई बैट इस दाट प्राइस टुडे शुर्ड बी मोर देन 101.96 एस एट जीरो पॉइंट फाइव इस इक्वल टू वन जिरो कितनी है इस इक्वल टुवन टुएंट इस इक्वल टुएंट बैट क्या हुए है बैट इस वन इंट्रेंसिक वैल्यू क्या होगी डेल्टा 120-101.96 यह कितना आया यह आया 18.04 ठीक है न अ अरे याश यह तो नेगटिव आ जाएगा यह यह जास्ट वन सेट एक सेट एक सेट एक सेट एक सेट एक सेट रुपन मुझे कुश्चन ठीक करने दो एक काम करो कुश्चन में इसे कर लो वन वन फाइव इसे कर लो वन वन फाइव स्पार्ट को कर लो वन वन फाइव वाट वुट वी डेल्टा इट विल बी वन जिरो वन पॉट नाइन जिक माइनस है प्लस वन वन फाइव इस थरीं पॉट जिरो फो इंट्रिंसिक वैल्यू विल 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 दिफरेंस ब्रेंस तू यह स्नो बिकॉस प्राइश चल रहा है एक सो पंदरा सीफ लाट वैल्यू वैल्यू क्या होगी बैट वरन एंड वर्ट वीड़ालीव फाइव वन फाइव नेंस वन जीरो वन और पोइं hybrid वी तो इस इक्वेल टू थर्टीन पॉइंट जीरो फूर तो वाट विल बीड़ टाइम वैल्यू इट विल भी फॉर पॉइंट नाइन सिक्स यह आ गया बैलंसिंग फिगर एक और यहां पर 120 होता तब क्या करते जो ऑरिजिनल केस था यह बोलो केस केस टू करते लूब अगर यह 120 होता अगर यह 120 होता तो सी प्लस की इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी आ रही थी सी प्लस की इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी आ रही थी 18.04 अब ऐसा हो नहीं सकता कि सी प्लस की वैल्यू एटीन हो जिसमें इंट्रिंसिक वैल्यू एटीन पॉइंट जीरो फोर हो और टाइम वैल्यू नेगेटिव हो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है इस नॉट पॉसिबल दिस इस इस पॉसिबल राइट ठीक है जी यह कुश्चन खुद से फ्रेम करता हूं तो ऐसी गरबड़ घुटाला हो सकता है ठीक है माय पॉलोजीज ठीक है यहां तक कि अगर सब कुछ क्लियर है तो मैं आगे बढ़ता हूं वेल्कम तो दे नेक्स्ट डिसकेशन ओन ऑप्शन्स हम कर रहे हैं पुट कॉल प समझिएगा मैं आपको कुछ केसे दे रहा हूं लिखके यूँ एफ तो थेंक और आंसर टीक है मैं अगर आपको बुक्स के तरीके से कराऊंगा तो यह 15-20 मिनट का टॉपिक है लेकिन इट विल बी वेरी नॉन इंट्यूटिव और सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्मुला से यू वान टो ओन वन स्टॉट फ यूंट स्टॉट ऑस इट की लिविटेड अव्तर वन य्यर व्ट यूंट वूंक ट्यूंट वंट यूंसाई डियूंट थैन्साइटीछ कि क्या करना होगा इस केस में अगर यही पूरा का पूरा केस बोलू तो आप एक बार इसे इस तरीके से समझिए लेट से मैं आपको बोलता हूं आपके पास एक आई टी सी लिमिटेड का शेयर है एक्जिस्टिंग पोजिशन है ठीक है आप इसे होल्ड करना चाहते हैं लेकिन आपको कोई भी डाउनसाइड रिस्क नहीं चाहिए डाउनसाइड रिस्क नहीं चाहिए अपसाइड बेनेफिट चाहिए या नहीं चाहिए अब साइट पोटैंशियल यह चाहि कि अब साइट पोटैंशियल चाहिए लेकं डाउंसाइड रिसक नहीं चाहिए इसके लिए क्या करना पड़ेगा यह मानूआ के अप एक बार को मैं आपसे डिसकस करता हूं मान लो केस नूमबर टू कि आपके पास आई टी सी लिमिटेड का एक्जिस्टिंग पोजिशन है अब आपको डाउंसाइट प्रोटेक्शन चाहिए कि आपको डाउंसाइट प्रोटेक्शन चाहिए क्या करोगे बताओ मुझे इस केस में यूवल से कि मैं पी प्लस बाई कर लूगा हाँ या ना पी प्लस बाई कर लूगा ठीक बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं अची के ने एक बार एक एसा लेके देखते हैं आपके स्प्लस पॉजिशन नहीं और आपने प्रस्ति लेकर लिए एक Michaल देखते है युझा के अट्रेंक प्रफे एक्सर साइज मान लिजिए एक्सर साइज ब्राइस मान लीजे एक्सराइज प्राइज इस थ्री ट्वेंटी फइव ठीक है दिस इस एक्सराइज प्राइज और प्राइज एट टाइम वन मतलब एस टी या फिर एस वन ये यह लिख रहा हूं मैं केस ए बी सी यह केसे जाए दिखते हैं मान लीजे दिस इस टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड और फॉर हंड्रेड ठीक है न अगर मेरे पास S प्लस और प्लस पॉजिशन है तो क्या होगा S प्लस होने के वज़े से मुझे यहां से मिलेगा चार सो यहां से मिलेगा 300 और यहां से मिलेगा 200 और स nasıl प्लस पोजीशन है मेरे पस 135 पे प्लस पोजीशन है तुर दाउन्साइट na ने नेट में प्याओफ क्या बाना मेरा अनु है उवरवर एल्पे उफ यह हो गया 400 यह हो गया 300 पच्चिस यह हो गया 300 बच्चिस अच्छा एक बात बताना केस नंबर डी ले लो केस डी ले लो 500 इस केस में क्या होगा बताना के स्प्लस इस 500 और टी प्लस जीरो तो दिस इस 500 केस ले लो प्राइज हो गया 100 रुपे अब क्या होगा एस प्लस इस सो पी प्लस इस तीन सो पच्चिस के नीचे की बैट थी दिस बिकम्स दो सो पच्चिस तो यह हो गया 325 हां यह ना केस एफ ले लो 325 का है एस प्लस इस 325 दिस जीरो दिस इस 325 है प्राक्टिकली बोलना क्या चाह रहे हैं प्राइज अगर सो दो सो तीन सो चार सो पांच सो अगर प्राइज ऐसी जगह पर रहता है अगर प्राइज तीन सो पच्चिस से कम रह रहे हैं तो यह जो लेवल है वो 325 का रहे जा रहे हैं और अगर 325 के ऊपर जा रहे तो यह लेवल ऐसा हो जा रहे है दिस इस हाओ मैं ग्राफ लुक्स लाइक येस और नो सभी बोल रहा हूं नहीं एक बार सोच के देखो मैं आपको नहीं सेम चीज़ एक बार एक्सेल में भी बंढ़ा हुआ कि दस्ट वन से लिए कि देखना एक पर प्राइस क्या क्या है अपने कि सो दो सो कि यह मान लीजिए प्राइस है अपने एस प्लस पोजिशन क्या है पी प्लस पोजिशन क्या है और कंबाइंड एस प्लस प्लस पी प्लस इसकी कंबाइंड पोजिशन के एक बार यह देखते हैं आईए ठीक है एक्सराइस प्राइस इस इक्वल टू 325 यह पोजिशन क्या है एस प्लस की पोजिशन तो सेम आ गई खत्म प्लस की पोजिशन क्या गई इस इक्वल टू 325 माइनस दिस दोनों की कंबाइंड पोजिशन क्या गई दिस प्लस दिस सई बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं इसमें सब कुछ ठीक है कुछ गलत है सब कुछ गलत है पी प्लस के केस में नेगेटिव तो होई ही नहीं सकती है वैल्यू तो यह आगई सारी की सारी जीरो ठीक आप पोजिशन अगर यहां तक कि आप सैटेस्फाइड दो लिए ओके इन दो चैट बोक्स हो इरा ओक्षाइग को इस दिस इंसर्ट चार्ट शस दिस इस ओके एंग ए यह गर आपके पास पड़े हैं आपके पास पड़ेंगे अदो एक प्ल этом व्रेकिन्ट-वून्हाइटम डिर्ण ओवर आल आप यह चाहते हो कि आपको डाउंसाइड की प्रोटेक्शन मिल जाए तो आपको प्रोटेक्शन मिल जाए और अगर भाव प्रोटेक्शन मिल जाए गावरी प्रोटेक्शन में आपको प्रोटेक्शन मिल यह तो आपको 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 अगरोटेक्शन ठीक लिखा है गलत लिखा है यहां तक कि अगर सब कुछ समझ आगे तो लिखो ओके ठीक है जब भाव जाता है नीचे तब आपको डाउनसाइड की प्रोटेक्शन मिल रही है और अगर भाव चला गया उपर तो आपको अपसाइड इंजॉई करने का पूरा का पूरा टाइम मिल रहा है ठीक है जी इफ प्राइस गोज अबव 325 देन यू आर इंजॉइंग एस प्लस नाइटिंग बट स्पॉट आपने शेयर होल्ड करके रखा है ना आप एक शेयर होल्ड करके रखोगे और उसके सामने एक पुट खरीद के रखोगे शेयर लॉंग स्टॉक लॉंग और पुट लॉंग है ना एस प्लस कॉल तो होई नहीं सकता कॉल को लॉंग करना होता तो सी प्लस लिखता क्या दिक्कत थी उसमें ठीक है जी आज़र यहां तक क्योंके है आगे मूग करूं देखना मुझे एक बात बताओ अभी के लिए मैं क्या चाहता था कि मैं ध्यान देना मैं यह चाहता था कि मुझे अपसाइड का बेनेफिट मिले लेकिन डाउंसाइड का प्रोटेक्शन मिले क्या अपसाइड का बेनेफिट मिलना और डाउंसाइड का प्रोटेक्शन मिलना कॉल का फीचर नहीं था कौल का फीचर नीता मान लोगर यहां पर सी प्लस होता होता तो मेरे पास अगर यहां पर सी प्लस होता तो मुझे बताना सी सी प्लस के केस में मुझे क्या मतलब what would have been the what do you call the cash flow in the case of C plus एक बात बताना है is equal to max of zero comma s minus f s minus x s कितना है hundred minus x कितना है तीन सो पच्छिस कि ऐसा कुछ आ रहे हैं हाँ या ना येस और नो ये ठीक किया मैंने या नहीं किया मैंने अभी के लिए मैंने आपको original position क्या दी थी मैं आपको यह कह रहा था कि आप यह चाहते हो कि आप एक साल के बाद एक साल के बात श्ट्रॉक होल्ड करो टी सि का लेकिन आपको डॉन साइड रिस्क नहीं चाहिए मतलब अपसाइड पॉटेंशियल चाहिए लेकिन डॉंसाइड का रिषिक नहीं चाहिए मैं अगर इसे और इसे प्रोट करूं तब क्या बनेगा एक बार बताओ में सब्सक्राइब चार्ट देखना वैसे प्रोटेक्टिव पूट का चार्ट यह सी प्लस का इस प्लस एंड पी प्लस में आपके जेव से इन्वेस्मेंट कितना जा रहे है आपको स्पॉट पे शेयर खरीदना पड़ा था आपको स्पॉट पे शेयर खरीदना पड़ा था लेकिन पी प्लस जो है वो एक छोटा सा आपको प्रीमियम देना पड़ा होगा सी प्लस के केस में सिर्फ प्रीमियम दिया है आपने हाँ या ना को लॉंग करने के केस में आपको क्या मिला बताइए वॉट हवी रिसीव मतलब आपको देना क्या पड़ा यू है टू पेज पेज़ माइनस मतलब परचेज प्राइस ऑफ स्टॉप वस पेड हाँ या न और पुट को लॉंग करने के लिए क्या करना पड़ा होगा पुट प्रीमियम हैज बीन पेड है न यह दो चीज़ें आपको करनी पड़ी है सिए प्लस के केस में क्या हुआ सिप्लस के केस में आपको क्या मिलाए abstract options Oreos 3025 어बसाइड बेट बियॉंड 325 टो इसके लिए आपने क्या दे दिया होगा इसके लिए आपने कॉल प्रेमियम दे दिया होगा हाँ या ना सही बोल रहा हूं या गलत बोल रहा हूं बताओ सर बिल्कुल ठीक कह रहे हो आपने क्या इस में क्या आपने इस में क्या वोडियो कोल कोई शेर खरीदने के पैसे दी यह नई सर यह नहीं दी यह इसको आसान भाषा में समझना सी प्लस सॉरी एस प्लस पी प्लस के केस में क्या हुआ आपके हाथ में स्टॉक पढ़ा है डाउनसाइट प्रोटेक्शन मिल गया तो स्टॉक का आप जो भाव है तीन सो पच्छे सुरुपए वो तो रही दाया आपके पास इसके उपर का जो पोटेंशियल है वो सारा का सारा मिल जा है ठीक है सी प्लस वाले केस में क्या हुआ आपको ऊपर का बेनिफिट तो मिल गया लेकिन ग्राउंड पर आपके वैल्यू जीरो गई है क्यों क्योंकि आपने तो सिर्फ और सिर्फ डिफरेंस लिया है ना सरे बात समझ नहीं आ रही है मुझे बात बताओ अगर बाइचां आप एर वन के एंड में मैं आपसे बूछूं कि आप खरीदना क्या चाहते दे वाट डिडिवांट रियली आपको अपने हाथ में शेयर चाहिए था ना सज़ी बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं की आपको तो अपने हाथ में यह शेयर चाहिए था ना katी Kazakhstan ये शेयर कैसे मिलेगा का मुझे बताओ आपको अपने इस option को exercise करना पड़ेगा न आपको अपने इस call option को exercise करना पड़ेगा अगर आप इस call option को exercise करते तब क्या होता अगर आप इस call option को exercise करते तब क्या होता दुबारा बोल रहा हूं सुनिएगा आपकी requirement क्या है आपकी requirement यह थी that you want one share of ITC after one year ठीक है तो इसके लिए क्या कर सकते थे आप इसके लिए चुपचाप से C प्लस कर सकते थे C प्लस at 325 C प्लस at exercise price of 325 इससे क्या होता इससे ये होता कि एक साल के बाद आप 325 उर्पए देते और आपको share मिल जाता हाँ या ना कि मतलब अगर ये है price अगर ये है price after one year कि मुझे अगर आप ऐसे कब डिलिवरी की बात कर रहे हैं फिसिकल डिलिवरी अगर आप फिसिकल डिलिवरी की बात कर रहे हैं तो आपको आई टीसी का share देने के लिए कितने पैसे देने पढ़ेंगे आपको आईटीसी का शेर देने के लिए कितने पैसे लेने मतलब कितने पैसे देने पढ़ेंगे आपको आईटीसी का शेर खरीदने के लिए कितने पैसे देने पढ़ेंगे है अगर फिजिकल डिलिवरी चाहिए तो यह सारे के सारे केसे में आप 325 के दो कि हैं आगी सार ROB H कि इस टs में यहां पे सो डिक यहां पे दो सो डिक यहां पे भाई तीन सो पच्चिस या उसके उपर के भाव पे तो आपको तीन सो पच्चिस देने पड़ेंगे उससे कम बाले रेट पे आप एक्सरसाइज ही नहीं करोगी आप डिरेक्टली जाके मार्केट से खरीद के आ जाओगी ठीक बोल रहा हूं या गलत बोल रहा हूं ठिक बोल रहा है हमने उपर क्या गंप्यूट किया हमने उपर यह कम्प्यूट किया था कि सी प्लस की वैल्ली होगी जी जिरो जी रो जी रो जी और यहां से वैलियू शुरू हो जाएगी इस एकवल तो देस माइनस हंट्रेड इस माइनस 325 माइब इस माइनस 325 येस और नो तो सी प्लस की वैलियू यह होगी अगर आप कैस्ट सेटलमेंट कर रहे हो तो अगर आप फिजिकल डिलिवरी ले रहे हो तो आपको यह से केसे में 305 रुपे देने पड़ेंगे यह तीनों केसे में आप जाके आप्शन अवेली नहीं करेंगे आप जाके मार्केट से खरीद लेंगे यहां तक के सब कुछ क्लियर है यहां तक के सब कुछ क्लियर है आपको हाँ सर क्लियर है अब मुझे एक चीज बताओ मान लो आपने कैस सेटलमेंट किया मुझे यह बताओ आपको यह कैस सेटलमेंट करने के बाद यह वाले केस में देखना 600 और मिल गया यह 600 और मिल गया लेकिन अब अगर आप मार्केट से खरीदने के लिए जाओगे तो आपको कितने का पड़ेगा पर चेज फ्रॉम मार्केट यही पड़ गया आपको माइनस हंड्रेड माइनस टू हंड्रेड माइनस थ्री हंड्रेड और माइनस त्रीट्वेंटिफाइव और येस और नो कि यहीं कंडिशन आगई ठीक देखेगा अभी लिए मैंने कुछ-कुछ पीसेश खड़ेगी अब मैं सारे के सारे को क्लब कर रहा हूं इफ यू रिएली वॉंट अस्टॉक आफ इटी से लिमिटेड आफ्टर वन यह देन वाट यू रिएली वांटेड इटी से लिमिटेड आफ्टर वन यह विदाउट देडाउंसाइड तो वाट यू गुट आव डवड़ दन इस कि आप आजी एक स्टॉक खरीद लो और साथ में उसके उपर एक खरीद लेना येस और नूँट खरीद लोगे दो डाउंसाइड प्रोटेक्शन तो मिली गया और जो आपने स्टॉक लिया है वह स्टॉक के वैसे आपको अपसाइड प्रोटेक्शन मिलता जा रहे हैं येस और नूँट आसर बिलकुल या फिर सेक आपसी व्लस खरीद सकते हूं है कि अभी के लिए न जिर्फ ये 3श की बाल कर लेता है अबके लिए मैं सिर्फ और सर्फ 20 तीनस की बाद कर लेता हूं c plus at 325 में क्या value होगी c plus at 325 क्या value होगी प्लस 75 रुपे इसमें निल इसमें निल हां या ना सर नीचे वाले cases क्यों नहीं ले रहे वो तो आपको पूरा का पूरे ये वाला case दिखाने के लिए किया था न मैंने मेरे लिए इतना जादा लंबा चोड़ा लेने का सेंस थोड़ी नहीं मैंने बोला कि अगर मुझे एक साल के बाद affiliated चलिए और डाउंसाइड रिस्क नहीं चैए तो आज ही शेयर खरीद लो और उसे Shade गर लो तो स्टॉक आ गया साथ में पूट प्रोटेक्शन आ गया या फिर एक सी प्लस खरीद लो लेकिन इन दोनों में इन्वेस्मेंट बहुत अलग-अलग हुई है दूसरा क्या है सी प्लस की वज़े से मुझे एंड में जाके क्या मिल रहे है मुझे एंड में जाके क्या मिलरहे मुझे तो सिर्फ और सिर्फ सेंटमेंट हों के 75 ़ुपय उपर से मिल रहे मैं यह पी तो चाहूंगा न कि मैं, what you call, कि मुझे ये 325 रुपए भी तो मिले, सरी समन्द नहीं आरी बात, एक बात बताओ, अभी क्या हुआ जब भाव हो गया 400 रुपए, जब भाव हो गया 400 रुपए, तो आपको अपसाइट प्रोडेक्शन चीए था, आपको 75 रुपए बैलेंस के मिल रहे हैं, आप य S PLUS, C PLUS में जो, इन्वेस्मेंट स्टोक खरीदने के लिए करनी है, वो अल्रेडी कर तोक ए ताइम-जीरो पे, C PLUS में जो इस सब्सक खरीदने के लिए व्यवस्मेंट चीए इस दिस कैश लो एंड जस्ट वन से एंड दिस कैश लो आर दीस टू कैश लो जैग्जैक्टली सेम हाँ या ना हाँ या ना सरी बात समझ नहीं आ रही दुबारा बोलो सुनना मैंने आपको बोला मेरी रिक्वाइर्मेंट है मुझे एक शेयर चाहिए मुझे आई नीड वन शेयर ऑफ आई टी सी एक टाइम वन चीक है विदाउट डाउनसाइड रिस्क विदाउट डाउनसाइड रिस्क तो आप्शन क्या है मैंने सी प्लस खरीद लिया ठीक है मैंने कॉल आप्शन करीद लिया अब मुझे बताओ अगर मैंने सी प्लस लिया तो मेरे पास क्या है मेरे पास है राइट टू बाइ एट टाइम वन मेरे पास पैसा किस दिन है आई हैव फंड्स इन हैंड एट टी जीरो तो मैं क्या करूंगा मैं दो चीजें करूंगा पहले मैं एक सी प्लस लोंगा और साथ में सी प्लस लेने में मेरा पैसा तो कुछ लगा नहीं एक खास जब मैंने एस प्लस और पी प्लस किया था एस प्लस और पी प्लस किया था तो एस प्लस खरीदने में शेयर करीदने का पैसा लग गया पी प्लस खरीदने में कोट ऑप्शन खरीदने का पैसा लग गया लेकिन जब मैंने सी प्लस किया तो मुझे सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन प्रीमियम देना पड़ा मुझे यह परचेस प्राइज ऑफ स्टॉक यह तो मेरे हाथ में ही रह गया ना बच गया तो मैं इसको क्या करूंगा इन्वेस्ट परचेस प्राइज ऑफ स्टॉक एट आर एफ हाँ या ना या फिर दूसरा ऑप्शन है पी प्लस प्लस एस प्लस या तो यह खरीद लो या तो सी प्लस और आर एफ में इन्वेस्मेंट खरीद लो तो कुल मिला के बोलना क्या चाह रहो अगर मैं कॉल ओप्शन पे लोंग हूँ तो मैं क्या कर सकता हूं मैं शेयर खरीद सकता हूं कब at time 1 कितने का खरीच सकता हूँ x का तो मुझे क्या करना चाहिए मुझे कुछ ऐसा जोगार बिठाना चाहिए कि मैं आज present value of x को invest कर दू मैं आज present value of x को invest कर दू और मुझे at time t at time t मुझे x मिल जाए हाँ या ना तो at maturity p plus s is equal to c plus plus x or before maturity p plus plus s plus is equal to c plus plus present value of x this is how the relationship is this is called port call parity theorem दूबारा देखना क्या हुआ ये एक्सेल के टर्म्स में मान लो मैंने क्या किया इसे डिलीट कर दे रहूंगा सबको मेरे पास option number one क्या था कि मैं पी प्लस और एस प्लस कर सकता था पी प्लस प्लस एस प्लस किया तो मेरे पास इवेंचुली ये पैसा आ गया हाँ या ना हाँ सर सेकंड ऑप्शन है कि मैंने किया से प्लस और प्रेजेंट वैलि demás मतलब मैंने रिस्क फ्री मतलब मेरे पास जो पैसे पड़ेते मैं ने उसे आज रिस्क प्री बॉंड में इंवेस्ट कर दिया मुझे इसकी वजे से एंड में क्या पैसा मिलेगा मुझह इसकी वेसे एंड मैं मिलेंगा तीन सो पच्चेस रुपे प्रेजेंट वैल्यू अफ एक्स आज है फ्यूचर में क्या बन जाएगी फ्यूचर वैल्यू आफ प्रेजेंट वैल्यू आफ एक्स हाँ या ना हाँ या ना मान लो मैं आपको आरेफ दे देता मैं आपको आरेफ दे देता मैं बोलता 325 रुपए मुझे अगर एंड में चाहिए और मान लो पांच तका इंट्रस्ट रेट है तो वाट विल मैं आरे वाट विल इस तिंग भी इट विल बी 325 divided by 1.05 इतने पैसे मैंने इंवेस्ट कर दिए एक साल के बाद मेरे पास कितने पैसे होंगे इस इक्वल टू दिस इंटू 1.05 विच विल भी 325 तो हर केस में मुझे एक्स का रिटर्ण क्या मिलने वाला है 325 येस नो और सी प्लस प्लस एक्स यह कितना आ जाएगा बताना इस इक्वल टू दिस प्लस दिस अब मुझे बताओ क्या ये दोनों के दोनों सेम आ रहे हैं इस इक्वल टू दिस इस इक्वल टू दिस एंड सी प्लस प्लस प्रेजेंट वैल्यू अफ कॉल इस कॉल्ड फिड्यूशेरी कॉल दोनों का इवेंच्वल आउट्पुट क्या है कि आपको एक स्टॉक मिल जाएगा इड्टी एंड ऑन यह विदाउट डाउन साइड रिस्क स्टॉप विद डाउन साइड ह्सक्राइड दोनों केशिज में आपको यहीं मिल दिए जा एज पों ला जाने पी प्लस अश्च और वेंगण प्लस ऑ सीप्लस अड़ा पर पी प्लस प्लस S प्लस इस एकुल टू सी प्लस प्लस X और अगर बिफोर मैच्वरिटी कर रहा हूं तो P प्लस S is एकुल टू सी प्लस प्रेज़ेट वैल्यू अफ एक्स हां या ना सल नंबर वाइज मतलब या फिर वोट यूँ वट यू से टैक्टिकल ही तो समझ आगया ये बोलना क्या चाह रहे हैं दोस्त बोलना ये चाह रहे हैं कि अगर कि end का result सेम है कि end result क्या हो रहा है आपको एक stock मिल रहा है with downside protection एक रास्ता है प्लस प्लस एस प्लस कर सकते हैं दूसरा रास्ता है कि कॉल ऑप्शन बाइ कर लो लेकिन शेयर को खरीदने का जो पैसा है वो आज ही आप आरेफ में डालतों ठीक है न प्लस और एस प्लस को कंबाइन करने पर क्या हो रहा है कि आप एक स्टॉक खरीद रहे हो उसका डाउनसाइट प्रोटेक्शन आज ही ले ले रहे हैं आप एक साल बाद एक भाव पर शेयर खरीदने का राइट ले रहे हो और उस समय एक साल के बाद शेयर खरीदने का पैसा आ ना या ना बिल्कुल तो दोनों के दोनों केसेज में इवेंच्वली क्या हो रहा है आपको ये कंडिशन मिल जाएगी है आपके हाथ में इस टॉक आजा रहा है विद दाउंसेट प्रोटेक्शन कुश्चन बहुत सिंपल है दो अगर दो रास्तों से अगर दो दुकानों से स हारी लाइफ में दोस्त बात यह है कि अगर प्लस प्लस एस प्लस इस इक्वल टू एक्स अगर मैं यह बोलता हूं तो क्या बोलना चाहरा हूं मैं कि अगर मैं स्टॉक खरीदू और पी लॉंग करूं इसका वही मतलब होगा जो सी कॉल खरीदना और और पैसे अगर मैं आपको बोलूं कि एस प्लस का क्या मतलब होगा तो यह होगा सी प्लस माइनस पी प्लस पी वी ओफ एक्स ठीक है ना एक तरीके से ना इसको प्लस प्लस को हटाई लीज़े अब इसके आगे जो वैल्य वही इनफ होगी एक स्टॉक खरीदना कैसा होगा एक कॉल खरीदना एक पुट शॉट करना और पैसे को बैंक अकाउंट में डेपॉजिट करा देना ऐसा होगा या फिर अगर म करने से आपको पीवी ओफ एक्स मिल जाएगा मतलब इस इस लाइक इन्वेस्टिंग इन आरेफ अगर आप मार्केट में कॉल खरीदना चाहते हैं न तो इट विल भी ऐस गुड अगर आप एक पुट को लॉंग करें स्टॉक को लॉंग करें और मार्केट से पैसा उधार ले ले माइनस पीवी ओफ एक्स कुल मिलाके बोलना क्या चाह रहें आप चाहें तो एक कॉल को लॉंग कर सकते हैं या फिर आप एक कॉल को लॉंग करने जैसा ही कैश फ्लो कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं बाई यूजिंग दीस थ्री इंस्ट्रूमेंट ठीक है बाई यूजिंग दीस थ्री इंस्ट्रूमेंट तो अगर आप स्टॉक को शॉर्ट करना चाहते हैं अगर आप माइनस एस करना चाहते हैं तो क्या करेंगे यूशुड डू पी माइनस सी माइनस पीवी ऑफ एक्स सर इसका क्या मतलब हुआ बहुत सारी मार्केट्स में प्रेट को शॉर्ट करना अलाउड नहीं रहता उस मार्केट में आप एक पुट को लॉंग कर दीजे एक कॉल को शॉर्ट कर दीजे और एक एक पीवी ऑफ एक्स का माइनस का मतलब पोजीशन क्रियेट कर लिए बॉरो कर लिए इस इस इट ठीक है ना और लिए एकस को बडों पर लिजे कॉल को स्पल दीजिया और लांकर दीजए आपको को वही आउट以. मिलेगा वही इंट्फलॉ मिलेगा वही कैश फ्लॉ मिलेगा जो एक स्टॉक को शॉर्ट करने से मिलता है ठीक है मैं एक बार वीडियो पॉस्क रिकॉर्डिंग पॉस्क कर रहा हूं अगर आपके कुछ डाउट्स है तो एल भी टेकिंग अप दूर्ज के एक्जैम में सेम कुश्चन किस तरीके से पूछा जाएगा वो आप से यह बोलेंगे कि एक कॉल ऑप्शन हो गया सी अगर आप ऐसी ही पॉजिशन सिंथेटिकली क्रियेट करना चाहते हो तो क्या करोगे तो यू विल आफ टू से डाट एक प्लस एक एस प्लस एक पीवी एक्स माइनस यह करूंगा दिस इस वाट यूल आफ टू से ठीक है ना अब जो मैंने कुछ पढ़ाया यह तो मैंने आपको सिर्फ इतना दिखा दिया कि कैश लो कैसा बन रहा था ठीक है मैं एक बार मैं इसको नोट्स के स्टैंड पॉइंट से लिखवा देता हूं आपको आगे आपको उसमें तकलीफ ना जाए आपकी जो भी डाउ अगरे आपने एसा किया थोट एलिटे नोट्स आपने परेटी का यह और प्रॉटेटीव पुट का कैश्टा सेंव कि पर दियूश्ययरी कॉल और प्रोटेक्टीव पुट इसका मतलब था सी प्लस प्लस पीवी ओफ एक्स या फिर सी प्लस प्लस एकस लेख लीजे भी इसको इस एक्वल टू कैश्छ लो ऑफ प्रोटेक्टिव पूट इस एक्वल टू एस प्लस प्लस पीप्लस सी प्लस का क्या मतलब हुआ यह हुआ एट मैच्यॉरिटी यह हुआ बिफोर मैच्यॉरिटी सी प्लस प्लस प्रेजंट वैल्यू ऑफ एक्स इस एक्वल टू एस प्लस प्लस पीप्लस ठीक है न मैं क्या कर रहा हूं मैं अब यह पोजिशन्स प्लस प्लस को हटाते जा रहा हूं सर क्यों हटाते जा रहे हूं बेकॉज दोस्त बहुत सिंपल सी बात है यह जो प्लस साइन लगा हुआ है यह लॉंग दिखा रहा है आपको तो प्रैक्टिकली मैं यह बोलना क्या चाह रहा हूं लॉंग कॉल ऑप्शन एड लॉंग जेट सी बी जीरो कूपन बॉन्ड इस एक्वल टू लॉंग स्पॉट एंड लॉंग पॉट आप्शन इसमें लॉंग कहां से आ रहा है यह समझेगा अरिये कॉल ओप्शन पॉट ओप्शन से क्या हो रहा हैं यह कॉल यह दिखा управ जेट सीविए स्पॉर्ट यह है पी दिक्राइब फूट ठी港 अब अगर मैं इसी को रियर्रेंज करूं तो सी प्लस प्लस पी वी ओफ एक्स इस इकुल टू पी फ्लस एस सी एक्स इस इकुल टू पी एस ठीक है न अब अगर मैं को गोई बोले सी क्या होगा वाट विल बी सी इट विल बी प्लस एस माइनस एक्स माइनस एवी ओफ एक्स एट मैच्यारिटी क्या होगा इट विल बी सी इस इकुल टू पी प्लस एस माइनस एक्स बोलना क्या चाहर हो यह हो गया सिंथेटिक कॉल यह बना कैसे है यह बना है एक पुट लॉंग करके पुट लॉंग और स्पॉट लॉंग और तीसरा बताओ मुझे यह क्या है माइनस एक्स क्या होगा short bond, short bond का क्या मतलब हूँ यह बताओ short bond का क्या मतलब हूँ हूँ अगर bond खरीदना हो तो investing at RF है long zcb is equal to investing at RF और मुझे यह शॉर्ट कर रहा हूं यह कैसे पता चला आप सारे के सारी पूजिशन खुदी कर सकते हैं अब अगर मैं आप से इस सी केवदल से पी पूच लेता तो क्या आगर इक अगर मैं आप lóg यहांपे सिंझन इक पूच लेता तो क्या कर दें we would have been the ऐसी माइनस एक्स प्लस इडियोफ एक्स सी प्लस एक्स माइनश के यह कर लेते और के करो्त शेंट पूट यह वोड़ाव बीन कॉल लॉग बॉर्ण लॉग एंद स्पॉर्ट शॉर्ट है यह ना यह हो गया सिंथेटिक पॉट इसी तरीके से सिंथेटिक स्पॉर्ट बन जाएगा इसी तरीके से सिंथेटिक पीवी ऑफ एक्स बन जाएगा सारे के सारे करके नहीं दिखाऊंगा इम शॉर्ण इसके आगे का पॉर्ट्शन आप बहुत अच्छे से कुछ से मैनेज कर सकते हैं एक चीज लाक लास्ट बोल देता हूं यह है पुट कॉल पैरिटी ठीक है ना दुबारा लिख रहा हूं पुट कॉल पैरिटी थेवरों पी सी पी यह क्या है सी प्लस एक्स इस इक्विल है पी प्लस एस एगें यहां पुट कॉल पैर इसे होती है पूट कॉल फौरवर्ड पैरीटी फिट कॉल फौर्वर्ड पार टी वहांसे स्पार्ट के बदले फॉर्वड का योज्स करते हैं मुझे बताना एभ इस इक्म टैस इन्टु वन प्लस आर ठीजियुकल तो यह क्या होगा सी प्लस पी वी ओफ एक्स इस एक्वल टू प्लस एफ दिवाइड़ बाइड़ बाइड वन प्लस आर वोल टू पावर टी यह बात समझ आती है आपको हाँ या ना तो नोट्स के स्टैंड पॉइंट से अगर आपने लिखा है तो इस पॉइंट नंबर ए ए वन ए टू ए थ्री हो जाएंगी सिंथेटिक पॉजिशन ए थ्री हो गई सिंथेटिक पॉजिशन ए फोर हो गया आपके लिए पॉट कॉल फॉरवर्ड पारिटी ए फाइव में लिख लीजे अधर पॉइंट्स पॉट कॉल फॉरवर्ड पारिटी पॉट कॉल पारिटी यह किस पर अप्लाए होती है अप्लाइज ओनली ओन यूरोपियन ऑप्शन्स पॉट कॉल एंड पॉट यूज इन दो पीसीपी फ्रेमवर्ग एक्स इस सेम यह जो कॉल आप्शन है और यह जो पॉट ऑप्शन है यह दोनों का एक्सरसाइस प्राइस सेम रहा होगा तब जाके यह कंडिशन सैटिस्फाइब करेगी फोल्ट ट्रू करेगी ठीक है सिर्फ और सिर्फ इतना है यह पूरा का पूरा एक चैप्टर है आपक को इसके एक दो क्वेश्चन्स वगेरा रुखिये दिखाता हूं मैंने अपने सामने सीबुक खोली हुई है जस्ट वन से मैं इसके कुछ क्वेश्चन्स आपको देता हूं फिगर थोड़े से चेंज कर दूँँगा कि इसका एक्जाम्पल लिख लिए कि से ट्रूसत कर दिखर लिए an asset is trading at rupees 90. exercise price of call and put is equal to hundred is equal to 4% time to maturity is three months. Compute the difference between put and call values. करो कंप्यूट कंप्यूट करो इन दिस केस्ट क्या होगा बताईए आपके स्क्रीन पर दो कुश्चन्स लिखें यह एक्जैम्पल वन है जिसको मैंने अभी यह ग्रीन हाइलाइट कर दिया उसके बाद यह एक्जैम्पल नंबर टू है जो कि यह टाइप डैप के सामने कंप्यूट करो यह दोनों की वैल्ली आई यह सॉल करते हैं यह तीन आंसर्स मिलें तीनों के तीनों अलग अलग यह सॉल्यूशन देखते हैं यहां पर क्या किया हुए बोल रहा है एक्जैट इस ट्रीडिंग एट 90 रुपीज यह क्या दिया है एक्सराइस प्राइस दिया है कॉल और पुट दोनों का हंड्रेड तो यह एक्स दिया हुए आरेफ दिया हुए टाइम तो मैचारिटी दिय हुए थ्री मन्स बोल रहा है वैस निकालो क्या होगा डिफरेंस विटीन दो कॉल एंपोट वैल्यूश सी प्लस पीवी ऑफ एक्स इस एक्वल टू पी प्लस एस यह ना अब मुझे निकालना क्या है सी माइनस पी इस एक्वल टू एस माइनस पीवी ऑफ एक्स सी माइनस प तो पीवी ऑफ एक्स क्या होगा हंड्रेट डिवाइड बाइव फोर फोल्ट टु दी पावर 0.25 थ्री मुंस कितना होता है त्री मुंस इस एक्वल टू तू थ्री बाइट टू इस एक्वल टू जिरो पॉइंट तू फइफ यह निकालो कितना है गा बीच में 9.024 दिए देना बुल रहा है कंप्यूट दू डिफरेंस बिट्वीन पॉट एंड कॉल वैल्यू तो यह एक्चुली 9.024 वह अंसर यह पूछ रहा है पी माइनस सी यह पूछ रहा है पी माइनस सी तो यह कितना होगा यह सी माइनस पी आ रहें 9.024 नेगिटिव त लेटना स्टॉप्राइब फिफ्टी को एस दिया हूए रफ दिया हूए यह थ्री मन्थ पॉट ऑप्षिन एक्ससाइस प्राइब फिफ्टी ग्रेंग आप फिफिटी पी दिया हूए 1.5 सी फ्लस पी वी ऑफ एक्स इस एक्वल तू पी प्लस एस पी है बन पॉन पॉन एक्स है 50 और प्रेजंट वैल्यू आफ एक्स इस दिस मुश्किल है निकालना वन पॉइंट जीरो फाइव वाइटु पावर एक्स पॉइंट तू फाइव नेगेटिव इन टू फिप्टी नेगेटिव प्लस वन पॉइंट फाइव प्लस फिफ्टीटू कॉल इस फोर पॉ प्लस माइनस में ऊपर नीचे ना किया हूं मैंने एक बार आप चेक कर लिजे फिर भी पॉर पॉइंट वन जीरो सिक्स आ रहा है मेरा इस वास पुट कॉल पैरिटी एंड पुट कॉल फॉरवर्ट पैरिटी कि ए वन से लेके ए फाइफ तक का डिस्क्रिप्शन था आप इसके आगे एक चीज़ लिख सकते हैं एगे सिक्स कि सॉरी कि ए है ना यह एवन एवन का जो प्रूफ है यह मैंने आपको यहां पर लिखवाया हुआ था मैं इसको स्टार माप कर दे रहा हूँ अगर आपको यह लग प्रूफ चाहिए तो इस डिस वन यह एवन को प्रूफ करके मैंने दिखाया था विच इस ओवर है इस एवन स्टार थीक है जी क्यों आ रहा है यह सारा का सारा सेम आएगा यह मैंने आपको प्रूफ करके दिखाया है सर एक्जैम में प्रूफ आ सकता है क्या कोई चांस नहीं है तो यह एवन का प्रूफ था अगर आप सिर्फ एक्जैम स्टेंड पॉइंट से पढ़ रहें तो आपके लिए पूरे के पूरे चैप्टर में यह पांच पॉइंट इनफ हैं एवन से लेके एफाइफ तब के सर आपने यह बहुत बढ़िया बात बोली हमको ऐसे पढ़ना पसंद है कि एंड में रटने का माल दे दो हमारे हाथ में बस ठीक है कोई डाउट से तो पूछिए वीडियो य यह पड़ा है यूटिलीटि कर संदेक ओद नंबरफन है क्रियोंग सेंथेटिक फॉजिशन ग्र एंटिली नंबर वन पनीय किए और गया है इसमें इसकी यूटिलिटी क्या है एक तो यह है कि आप इसकी सिंथेटिक पोजीशन बना सकते हैं ठीक है ना सर इसकी इसको यूटिलिटी क्यों कह रहे हो मान लो अगर मैं आपको बोलता कि सिंथेटिक अंडरलाइंग बनाओ सिंथेटिक अंडरलाइंग बनाओ तो क्या करतें सी प्लस एक्स सिंथेटिक अंडरलाइंग एसकी पोजीशन बनानी होती तो क्या करतें सी प्लस प्रेजेट वैल्यू आफ एक्स माइनस पी यह कर देतें छिपनाने का मार्केट से मिल जाता है तो सी प्रेजेंट वैल्यू आफ एक्स माइनस पी बनाने का पॉइंट ही क्या है S is equal to C plus PV of X minus P बनाने का फाइदा ही किया है बिल्कुल सही कह रहे हूँ अगर आपको underline को short करना हो फिर क्या करोगे minus C minus PV of X plus P तो एक long put एक short call एक long put एक short call और borrowing at RF borrowing at RF यह position बनानी पड़ेगी एक short spot एक short underline position के लिए हां सर यह तो समझ आ गया बोलना क्या चाहरे हो तो एक तो यूटिलिटी है synthetic position बना सकते हो भी सेकेंड यूटिलिटी क्या है कि सेकेंड यूटिलिटी है कि आप इससे arbitrage opportunities देख सकते हैं सर यह नहीं समझाया मान लो आपने इस केस में क्या किया था 4.106 का call option का value निकाला था करेक्ट मान लो अगर यहां पर आपको दिया रहता यहां पर इसने बोला था due to light trading in call options there was not a listed quote for three month call मान लो यहां पर बोलता कि call की quotation है because बहुत कम trading है बहुत कम trading है तो लिस्टिंग नहीं है तो मान लो कॉल की value दे देता जैसे बोल रहा है और sell costly thing तो इसे long करते इसे short करते दोनों से क्या आ जाता arbitrage gained कितने का 7-4.106 2.89 का 2.89 का arbitrage gain आ जाता सर यह तो समझ आ गया यह पुट कॉल forward parity का क्या मतलब था यह इसका क्या sense बनता सेम जिस तरीके से आप synthetic spot create कर सकते उसी तरीके से आप synthetic forward create कर सकते उसी तरीके से आप इन में भी arbitrage की opportunities देख सकते तो अगर आप F&O market की बात करें तो उसमें call option put option forwards यह future यह तीनों का use करके आप कुछ ना कुछ arbitrage opportunities का मतलब you can find arbitrage opportunities in them अब सुनना यहां तक जितनी बात किये सारी की सारी स्लेबस की अब इसकी थोड़ा सा प्रैक्टिकल एस्पेक्ट सुनों आप मैंसे कोई बोलेगा सर अगर यह आर्बिट्राज यह ना आते हैं तो हम लोग काम दंदा करी क्यों रहें अर्बिट्राज का मतलब क्या होता है इस्प्रॉफिट इट इस रिस्कले स्प्रोफट्ट इनवेश्मेंट k구나 दो बेस्ट है जॉब छोड़ो आर्बिट्राज जुना इन्वेस्मेंट करना नहीं है और पैसे मिलेंगे मिलेंगे पैसे मिलने 100% से पैसे मिलने हैं इसके जैसा काम नहीं है जौब आप छोड़ो आर्बिटराज दिलवा होगी दोस्त होता क्या है मार्केट में आप कोई कॉंसेप्ट समझ आना चाहिए कि ये दोनों की वैल्यू में अगर डेल्टा आ रहा है तो आर्बिटराज उपर्चुन माइक्रो सेकेंड में खुदी कैच कर लें तो इस वज़े से सिस्टम इस तरीके से चल रहा होता है कि ये दोनों में कभी भी आर्बिटराज उपर्चुनिटी आएंगी ही नहीं आ रही होंगी तो वो खुदी सिस्टम खुदी चूसता जाएगा अगर उसको लग रहाए कि कि हैं रही है खुदी और यह महखा यह सथा है ईसको खरीद लेगा खितनी बार इती बार खरीक करेंगे यह साथ रुपए वाले को बेचके इसका दाम जो साड़े-पांच ले आएगा और ये चार वाले को खरीद-खरीद के सकता हम साड़े-पांच ले आएगा तो दोनों के प्राइज कर जाएंगे मैं कनवर्ज वर्ड पे कही बार इतना फोकस इसलिए डालता हूं को खतम करना होता है तो सारे के सारे लोग उस पर प्रॉफिट करने लग जाएंगे यह पॉइंट को बोलता हूं फॉट का पारिटी का यह क्वेशन दिया हूए आपको प्रैक्टिस के लिए इसको सॉल करें बोल रहा है एक्स लिमिटेट शेर्स अर्करेंटली प्राइज एट 295 पर शेर अन अनलेस्ट इस कंसेडरिंग पर्चियर्ट अफॉट उन एक्स लिमिटेट शेर्स प्राइस अ पे फॉर पॉट पर शेर इस रिलेवेंट रिस्क फ्री रेट इस फोर परसेंट सेकेंड इसको सॉल करने के लिए मेरे इसाब से एक्जैम में दो से तीन मिनिट लगने चाहिए पूरा का पूरा कुश्चन सॉल करने में टू मिनिट्स इस मच मोर देन इनफ प्लीज ट्राइस वीडियो को पॉर्ट वीडियो को पॉस करो अगरे रिकॉर्डिंग में देख रहे हो तो खुद सॉल कर रहा और फिर आगे चलके अनपॉस करके इसका सॉल्यूशन देखना मैं यहीं बहुत कर रहा हूं आप सबके लिए बेट कर रहा हूं इसमें करना क्या है इसमें कैसे गलती हो सकती है क्या करना है इसमें बताओ बोल रहा है एस दिया हुए है एस दिया हुए है दो सो पंचयान बे पी कितना है यह दिया है एक्स टू सिस्टी फाइव डिवाइड बाइड वान प्लस आर एफ होल तो दी पावर टी यह करना है पी कितना है इनलिस्ट ऑब्स और शिक्स मंत कॉल ऑश्टी नाइन तो यह 59 का है वाट शूड़ी एक्सपेक्ट टू पेपर पूट इस फोर परसंट इस वन पॉइंट जीरो फोर और सिक्स मंत का यह तो दिस जीरो पॉइंट फाइव जीरो यह करना है कितनी आर यह पी की वैल्यू 23.85 23.85 यह आर यह वैल्यू अब यह 23.85 आर यह सिंथेटिक पूट की वैल्यू दिस इस सिंथेटिक पूट और मार्केट में पूट की वैल्यू है यह क्या करो इसको करो शॉर्ट और इसको करो लॉंग तो आर्बिट्राज गेन कितना आएगा यह दोनों का डेल्टा इसको शॉर्ट करोगे इसको लॉंग करोगे तो आपका एक्जैम में क्या दिया होगा कि क्या करना पड़गा उट को शॉर्ट ठीक है और P बनाने के लिए करना क्या पढ़ता है P बनाने के लिए C प्लस PV आफ X माइनस S तो मार्केट में ये गेन होगा कैसे put को करोगे short call को करोगे long ZCB को करोगे long और spot या फिर underlying asset को करोगे short ठीक है जी ये करना होगा ये put को short करने की बात कहां से आ रही है ये put को short करने की बात आ रही है यहां से और ये बाकी तीन को long करने की बात कहां से आ रही है बाकी तीन को long करने की बात आ रही है यहां से synthetic put को long करना मतलब क्या हुआ यह हो गया तो अगर आप करेंगे तो आपको छे महीने के बाद 6 months का profit आपका 6.15 का हो जाएगा आए आगे बढ़ते हैं हम देख रहे हैं एक topic जिसका नाम है binomial options binomial model rather I should have not written binomial option it is binomial model as per your c book this is the last topic of derivatives for me obviously a few other topics are left but हमारे लिए story wise narrative wise चीक बैठेगा तो पहले binomial model देखते हैं मान लीजिए मैंने आपको एक केस दिया मैंने का जी time zero पे call option दस रुपए का premium पे किया आपने और exercise price मिला 100 रुपए का आपकी bet क्या है c plus की bet क्या है that at time t 100 रुपए से उपर होगा at time t the particular underlying asset let's say the underlying asset is an RIL stock reliance का stock है अगर मैंने reliance के stock पे एक साल का call option buy किया है at exercise price of 100 तो what is my bet my bet is that at time one year the stock price of RIL would be more than 100 rupees this is my bet correct आगे move कर रहा हूं देखिएगा अब मेरा discussion इस बात प्यार है मान लो मैं यह निकालना चाहता हूं कि यह c is equal to 10 यह कैसे compute कि औप्शन की valuation कैसे कि अभी तक कि क्या देख चुके हैं बताना अभी तक कि देख चुके हैं c plus PV of X is equal to P plus S put call parity देख चुके तो क्या call option की value निकाल सकते हैं क्या call option की value निकाल सकते हैं हां निकाल सकते हैं कैसे P plus S minus PV of X एक यह देख चुके हैं ठीक है ना और क्या क्या चीज़ें देख चुके हैं अब हमने एक तरीका देखा हमने एक देखा कि अगर मैं आपसे पूछू call option की value तो आप क्या करते हो आप निकालते हो max of 0,s-x इससे आप intrinsic value निकाल लेते हो time value हमें नहीं पता किस तरीके से निकाला जाती है कुछ तरीका होता होगा निकालने का और यह दोनों को टोटल करके value of option आ जाता है यह नहीं या फिर अगर अभी क्ले मैं बोलू तो आपने एक ऐसी वराइटी की जिसमें आपको value of option दिया है यह value of option कैसे दिया होगा demand forces, supply forces का interaction पे हाँ या ना market में अगर एक एक साल का call option एक साल का call option on R.I.L. stock available है तो इसकी demand होगी इसकी supply होगी उसके basis पे 10 रुपए की value लगाई जा सकती है ना तो मान लो यह आ गया 10 रुपए intrinsic value है सात रुपए तो तीन रुपए आ गया balancing figure हाँ या ना हाँ सर यह भी किया जा सकते है तीसरा मैं आपको बोल रहा हूँ अगर आपको आप बन गए मैंने आपको बोला भाई मुझे बताओ मुझे कॉल आप्शन की value निकालनी है कैसे निकालों तो सिंपल सा parameter क्या होगा वैल्यू ऑफ एनीटिंग वैल्यू ऑफ एनी एसेट चाहे वह option है चाहे कॉल आप्शन है चाहे वह कोई real estate एसेट है चाहे वह कोई share है सबकी value कैसे निकाली जाती है जो future में cash flows होने वाले हैं इसको discount कर दिया और summation of discounted cash flow कर लिया सही लिखा है गलत लिखा है मैंने सर लिखा तो सही है अब एक बात बताना मैं खड़ाऊं time zero पे कि मान लिजे स्टॉप की प्राइज है पचास रुपे फ्यूचर में इसकी वैल्य हो सकती है इसकी value क्या हो सकती है आज इसकी value है 50 रुपे future में इसकी क्या value हो सकती है हो सकता है 0 rupees पहुंच जाए हो सकता है 500 रुपए पहुंच जाए सही बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं ideally value कैसे लगानी चाहिए 0, 1, 2, 3, 4 ऐसे कर करके अगर spot price 500 रुपए हो जाए ST 500 रुपए तक हो जाए तो हर case में call की value निकालो और यह सब को discounted कर लो सही बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं अगर यहां तक के समझ आ रहा है तो लिखो ओके मुझे time 0 की value पता है 50 रुपए time t time at one year पर क्या value हो सकती है 0 भी हो सकती है 500 भी हो सकती है अच्छा एक stock जो 50 रुपए का है उसकी एक साल में value जीरो हो जाए इसका कितना probability है बहुत कम या बहुत जादा लो या हाई और जो पचास रुपए का stock है वो एक साल में 500 रुपए पहुंच जाए इसकी probability लो या हाई अच्छा जो 50 रुपए का stock है वो मान लो सत्तर से सौ के बीच में रह जाए इसकी क्या probability है एक साल में यहाई है अब आपकी बुक्स शायद ऐसा नहीं करके दिखाएंगी बढ़ एक बार सोच के देखो मैं ठीक लिख रहा हूं या गलत लिख रहा हूं यह वैल्यू क्या होगी इस टाइम पर यह एक नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन बन जाएगा हां या ना अगर आप विजुलाइस कर पा रहे हों तो यह ऐसा डिस्ट्रिबूशन बन जाएगा तो जो टेल्स में वैल्यू है मतलब बहुत कम वैली होने की बहुत कम प्रोयबिल्टी जादा वैली होने की बहुत जादा बहुत जादा वैली होने की भी बहुत कम प्रोयबिल्टी और हाई प्रोयबिल्टी बनेगी यह बीच वाले एरिया की हां या ना इसकी लोग प्रोयबिल्टी इसकी लोग प्रोय एक सिंद्ट रुकिए गाओ मान लो एक्सरसाइज प्राइज है सब्सक्राइज रुपे गाओ मैंने वैल्यू कैल्कुलेट की एस एट टाइम वन इयर मैंने कैल्कुलेट किया वन टू थ्री फोर फाइफ इससे सेवन्टी सेवन्टी वन सेवन्टी टू सेवन्टी थ्री सेवन्टी फाइफ फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड वन फाइव हंड्रेड टू वानलो यह वैल्यूज कैल्कुलेट की तो क्या मैं पी वी मां सॉरी कॉल वैल्यू एट वन येर कंप्यूट कर सकता हूं कितनी चै मैक्ष ऑफ जीरो कॉमा यहां पर आजाएगी वन यहां फे टू यहां पर आएगी तु यहां पर आएगी फाइफ कि एंस ओन एंस फोर्थ यहां पर कितनी आ जाएगी फॉर थर्टी फॉर थर्टी वन फॉर थर्टी टू ठीक लगा या नहीं लगाए यह सब मैं समझ आ रहे ना मैं क्या कर रहा हूं करना नहीं होगा एक्जैम में इतना लंबा चौड़ लेकिन आपको प्रोसेस समझ आ रहा है न अगर प्रोसेस समझ आ रहा है तो लिखो ओके अब मुझे एक चीज बताओ यह सारी की सारी के हैं possible values of stock यह सारी की सारी value के है possible values of call option अब अगर मैं आपको इसके सामने इसकी probability दे दू मान लो 0 होने की probability 40% 1 होने की probability 1% 2 होने की probability 1% 3 होने की probability 1% 5 होने की probability 1% ऐसे कर करके सबकी probability दे दू मान लो यह सबकी इसकी probability 0.1% इसकी probability 0.1% इसकी probability 0.1% तो कि आप call option की value निकाल लोगे हाँ का सब्सक्राइब इस एक वेल्यू आजाएगी इससे टोटल ऑप्षन की वैल्यू हाजाएगी इसको हम सीटी बोल लेंगे बॉल हाया ना और सी टी से सी जीरो आ जाएगा सी जीरो विल विल वाट सी एट टाइम टी डिवाइड़ वाइड़ वाइन प्लस आर एफ पूल टुदी पावर टी हां या ना यहां तक समझ आ गया तो लिखो ओके अभी तो मैंने सिर्फ प्रॉइबिल्टी आपको बोल दिया कि कुछ ऐसा होता होगा सर एक बात बताओ एक्जैम में अगर हमको ऐसे 500 केसे दे दिए और सबकी प्रॉइबिल्टी मल्टिप्लाय करने के लिए दे दिया तो हम सीटी और सीजीरो निकालने में सीटी बजवा लेंगे पूरी हां या ना दोस्त यह सब करना नहीं है यह सब तो करते हैं बहुत भार है यह एक प्रोफाइल एक फोर्व में होती है जो लोग यह कॉंपलेक्स सेक्यारीटीस की वाबरेशन करते हैं वो करता हैं यह सारा का सारा का मेरे फ्रेंजे اس प्रोफाईल में काम यह होता है प्राक्टिकली देखना क्या बोलना चाहरा हूं प्राक्टिकली मैं शायद ऐसा बोलना चाहरा हूं कि मान लो आज 50 रुपए की प्राइज है और का सेबिए सबरैणि के के móए चोक थैन एक्स c, ये है s t, c t कितना आएगा बताओ, c t कितना आएगा, what is this, नालाया कि ये s zero था, ये s t है, ये c t है, x is equal to 60, और यह चालिस के केस में क्या वैल्यू आएगी बताना माइनस टेंड हाँ या न चालिस के केस में माइनस टेन हाँ या न रिस्पॉंस नहीं आ रहे हैं मुझे अब देखना मान लो इसकी प्रोइबिल्टी ए सिक्स्टी परसेंट तो क्या बोल सकता हूं टेन का सिक्स्टी परसेंट और जीरो का फॉर्टी परसेंट जीरो तो कॉल की वैल्यू क्या होगी देखनी इसग्स कॉल की वैले एक टाैंवन उन जीरो अगर निकाल रहा हूं लगाँ सीजिरो तो वैल्यो वेल्यू क्या होगी इस डिवाइब वाइड वैन प्लसह एफ मान लो र' एफआश के परसेंट ये आखे मान लो चार परसेंट तो क्या होगा शिक्स डिवाइडड पुरना चाह रहा हूँ मेरे पास S0 available है स्ट से CT निकाल सकता हूं और CT को discount करके C0 निकाल सकता हूं हाँ या ना एस जीरो गिवन है कि स्टी गिवन है इससे CT कंप्यूट हो सकता है CT से C0 आ सकता है C0 क्या होगा CT स्टी डिवाइड़ वाइवन प्लस आर एफ फोल्टू दी पावर टी हाँ या ना स्टी कैसे निकलेगा कि स्टी के लिए अगर कॉंप्लेक्स मॉडल्स की बात करूं तो एक नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन करव बन जाएगा हाँ या ना हाँ सर हमें नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन करव नहीं बनाना रियल लाइफ में दस हजार पॉसिबिलिटीज होती होंगी हमें वह सारी नहीं कंसिडर करनी आपके सीबुक ने क्या बोला कि भाई तुम सब को छोड़ो तुम इसे बाइनॉमियल के केस में वैल्यू निकाल के बता तो मतलब एस जीरो गिवन है कि एक की एश की एक ती वैल्यू यह गिवन है क्या दोनों में ठीं हाइव वैल्यू और सी टीं लो वैल्यू निकाली जा सकती है हाँ या ना बताओ CT की high value और CT की low value निकाली जा सकती है अब एक बात बताना अगर ये CT की high value और CT की low value निकाल ली क्या ये दोनों को probability of high और probability of low से multiply करके मैं value of call option in case one and value of call option in case two value of call option in high move and value of call option in a low move ये निकाल सकता हूं ये दोनों को add करके क्या value of call option at time t आ जाएगा आ जाएगा क्या इसको discount करके value of call option at time zero निकाला जा सकता है निकाला जा सकता है बस इतना ही है पूरा पूरा चैप्टर इसके इसके सवाग कुछ नियाप पूरे चैप्टर ने है कि इसके सवाग कुछ निया पूरे के पूरे चैप्टर में ट्रस्ट में है यहाँ तक क्या आपके जो में सब्सक्राइब एक लाग केसे सब्सक्राइब क्योंकि यह तो मैं 1234 ले रहा हूं ना अगर मैं वन 1.5 1.75 2 2.25 2.5 2.75 3 ऐसे करके करूं तो तो मेरे पास इंफाइनाइट केसे अवेलेबल है हाँ या ना ये इंफाइनाइट केसेज में स्टी निकालेंगे उससे सीटी निकालेंगे सीटी से प्रोबिल्टी मल्टिप्लाइ करेंगे इससे वेटेड सीटी आ जाएगा ठीक है ना इससे वेटेड सीटी आ जाएगा इसको डिसकाउंट बैक करेंगे इससे सीजीरो निकाल ले प्रोसेस यह समझाना भी यहीं चाता है इंस्टिवूट हमको लेकिन प्रॉब्लम के हैं यह सारा का सारा तामजाम होगा एक एक बहुत बड़े computer के software से अब हमें software का access तो है ने exam में तो उसने क्या किया उसने हमें थोड़ी सी easy चीज समझाई उला छोड़ो ना इतनी बड़ी बड़ी बाते इतना बड़ा ना मानो मान लो कि अगर सिर्फ दो cases होते एक हाई एक लो तब क्या बनता है यह बताओ और यह भी सिर्फ one period के लिए करा रहे हो अभी क्या होगा आपको एक रेट अभी गिवन होगा मान लो एक 50 है पिर हो जाएगा सतर फिर हो जाएगा 40 आप लेवल टू में पढ़ोगे यह सतर के बाद एक केस आएगा असी एक केस आएगा पचास एक एक केस आएगा पच्चिस ऐसा ये टू पिरियड हो गया लेवल थरी में एक्जैम में मनलब सॉरी एक्जैम में तो नहीं देखा है एक्जैम का मुझे नहीं पता लेकिन अगर स्टडी के हिसाब से बोलूम जो सी बुक में कुश्चिंज दियें उसमें थरी पिरियड तक के दिया हुआ है उसमें थरी पिरियड तक दिया हुआ है आपके लिए क्या कोर्स में आपके लिए सिर्फ इतना कोर्स में आपके लिए आगे का कोई तामजाम कोर्स में नहीं है और उसमें अमेरिकन और यूरोपियन दोनों ही कोर्स में आपके लिए सिर्फ और सिर्फ यूरोपियन कोर्स में तो आपको क्या दिया जाएगा आपको दिया जाएगा बहुत सिंपल सी चीज़ें आपको अभी का प्राइस बता दिया जाएगा एस जीरो आपको स्टी का प्राइस बता दिया जाएगा या फिर स्टी निकालने का तरीका दिया जाएगा स्टी से आप सीटी निकालेंगे वन पर आजाएगी तो आप क्या करेंगे आप इसे पुल बाक करके टाइम जीरो पर इसकी वैल्यू निकाल लेंगे ठीक है एनी क्वेश्चन्स इन दिस प्लीज आस्क और इल्स मैं आपको इसका एक क्वेश्चन करवा रहा हूं अपने एंट से आईए मैं आपको इसका एक क्वेश्चन करवा रहा हूं मान लीजे एस जीरो इस इक्वल टू फिफ्टी अप मूव इस इक्वल टू वन पॉइंट टू फाइफ डाउन मूव इस इक्वल टू जीरो पॉइंट एट जीरो कि अप मूव डाउन मूव का क्या मतलब है कि एस जीरो अगर पचास है तो एस टाइम टी कितना होगा फिफ्टी इंटू वन पॉइंट टू पॉइंट फिफ्टी इंटू जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो तो यह क्या हो गया यह आगया फॉट्टी और यह कितना आ probability of down move, not given. ये कितनी आएगी बताना? ये कितनी आएगी? 1-60% that is 40%. अब अगर exercise price आपको यहाँ पर दे दिया जाएं, if let's say they are telling you that the exercise price is 45. compute value of option, compute value of European option, European call option rather, तो क्या आप निकाल सकते हैं? बिल्कुल ST आ गया है, ST से CT निकल जाएगा क्या? what will be CT? अगर X 45 है, तो CT क्या होगा बताओ? 17.50 और निल, हाँ या ना, probability दी हुई आपको, 60% और 40%, 60% और 40%, ठीक है? क्या करेंगे बताइए? 17.5 into 60% and nil into 40%, कितना आता है? into 60%, this is 10.50, this is nil, a total is 10.50. इसे पुल, यह क्या आ गया? यह आ गया, C at time T. यह आ गया, C at time T. Just one sec. ठीक है नो? अब, आपको अर्ष से क्या करना है? C at time 0 निकालना है. मान लो, T is equal to 1 year. Say, T is equal to 1 year और RF is equal to 7%. Compute C 0. C 0 is equal to C 1 year divided by 1 plus RF hold to the power T. तो यह क्या हो गया? It is 10.50 divided by 1.07, 4 to the power 1. That is 9.81. यह आया आपकान से. That's it. कुछ नहीं करना इसके सभाँ, यह ही है. This is what binomial is. ठीक है अब मैं एक बार आपको इसका मीनिंग तो एक्स्प्लेइन कर चुका हूँ. Now I'll discuss things in the manner of notes. ठीक है? अब देखेगा. Point No.1. Binomial model. Point No.1. You have S 0 available. ठीक है? You have S 0 available. यह होगा given. इससे आप compute करोगे S T. Up Move वाला. और इससे compute करोगे S T. Down Move वाला. ठीक है? तो यह आप करेंगे compute. यह होगा आपका Step 1. ठीक है? इससे आपका आएगा Step 2. इससे आप क्या compute करेंगे? आप इससे compute करेंगे CT और CT. इसको Up Move वाले को यू गोल दे रहा हूँ. इससे डाउन गोल दे रहा हूँ. ठीक है? अगर call के बदले put option दिया हुए तो PTU, PTD हो जाएगा. ठीक है न? इसके बाद Step 3. इसको multiply करेंगे Probability of Up Move से, इसको multiply करेंगे Probability of Down Move से. ठीक है न? यह combined value हागई Step 4. Step 4 में क्या होगा? This value, let's call it X and this value, let's call it Y. Y generally 0 होगी. ठीक है न? Y generally 0 होगी. Generally 0. सर हो सकता है क्या कि ना भी हो? हाँ, कोई specific exam में वैसा question बनाऊगी, तो हो भी सकती है. Add it up. Step 5. Add both. Result is equal to CT. Step 6. Compute C0. C0 is equal to CT divided by 1 plus RF equal to the power T. T. यह है पूरी की पूरी पिच्चर आपके mind में. अब देखना छोटे छोटे पॉइंटर्स लिख रहा हूँ, क्या करना होगा आपको? अप मूव की value, ST अप मूव यह कैसा आएगा? आपको S0 दिया होगा? S0 इन्टु यू, इन्टु अप मूव फैक्टर. यू क्या है? अप मूव फैक्टर. D क्या है? D is down move factor. अब अब वाले notes में नहीं लिखी होती है बात, लेकिन, चलो मैं भी नहीं बोलता हूँ, confusion हो जाएगा जबर दस्ती. यू is equal to up-move factor, D is equal to down-move factor. ठीक है? Probability of up-move factor. यह हो सकता है आपको question में given, what? इसको निकालने का एक formula है. क्या है देखीगा? 1 प्लस RF-D divided by U-D. 1 प्लस RF-D divided by U-D. This is the formula to compute the probability of up-move factor. ठीक है? जैसे अभी आपको मैंने जो question कराया था, अगर आप उसमें देखोगे, तो अब RF कितना था? 7 परसेंट था. अब move factor कितना था? 1.25 था. डाउन-move factor कितना था? 0.80 था. तो probability of up-move क्या आती उस case में? 1 प्लस RF, तो RF is 0.07 minus D, D कितना है? 0.80 divided by U-D. 1.25 minus 0.80. यह कितना है? 27 by 45, which is 60%. और probability of down-move क्या होगा? 1 minus probability of up-move. तो आपने क्या क्या चीज़े पढ़ ली? You have studied point number 1, point number 2, point number 3, point number 4. ठीक है जी. आपके question में probability of up-move and down-move, मतब probability of up-move और down-move गिवन था, लेकिन exam में उसने अगर U और D दे दिया, तो हो आपको probability of up-move और down-move नहीं देगा, आपको खुद compute करना पड़ेगा using this formula. तो आपके याद करने की क्या-क्या चीज़े हैं? ये, ये और ये. हाँ या ना. जिस तरीके से call की value निकाली है, इसी तरीके से put की value बें निकाली जा सकती है. सर एक बात बताओ. ये formula आया कहां से? अभी के लिए pending. ये आपके L1 में syllabus में नहीं है. आप अगर पुरानी वाली वीडियो देखोगे, तो मैंने ये discuss किया, ये कहां से आया. अभी के लिए pending मैं नहीं पढ़ा रहा. I am not sure I should teach this to you or not. मैं आपको बता सकता हूं, but I don't want to teach this to you. पुरानी वाली वीडियो में ये explain किया हुग गया है. ठीक है, एक और चीज़ बोल रहा हूं. ये जो probability है ना, इसका logic, L1 के syllabus में नहीं है, L2 में है. ठीक है, मैंने पिछली बार L1 में भी पढ़ा दिया था. मैं आप आपको एक चीज़ बता देता हूं, ये जो probability of up-move and probability of down-move है ना, इससे आप बोलते हो, rn probability, rn probability, मतलब risk-neutral probability बोलते हूं, rn probability, this is not some subjective probability, जैसे मैं आपको बोलू, what is the probability of India winning, against West Indies, आप बोलोगे 98% winning, 2% losing, ठीक है, in a test match, जो चल रहे हैं भी, उसमें इंडिया की विनिंग क probability, 98%, ये subjective है, आप कुछ और बोलोगे, आपका पड़ोसी कुछ और बोलेगा, मैं कुछ और बोलूँगा, यहां जो probability की बात की जारी है, it is rn probability, that is risk-neutral probabilities, ठीक है, ये risk-neutral probability से इसका जो formula है, वो linked है, there is a reason that it is risk-neutral probability and there is a way to compute it, मैं यहां पे अभी के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ answer निकालना और इस पूरे के पूरे chapter को tackle करना सिखा दूँगा, इसके बाद में separate video record कर लेंगे, अगर आपके अंदर हिम्मत बचेगी तो, और मैं उसमें आपको उसका logic बता दूँगा, अगर आप चाहेंगे, तो नहीं तो बस इतना याद रखना है आपको, कि यह risk पॉइंट नंबर वन, ठीक है, पॉइंट नंबर ए लिख लिए इसको रादर, पॉइंट नंबर बी, एक्जाम्पल, हमने किया ये, X इसी, सॉरी, S is equal to 50, time is equal to 1 year, up move is equal to 1.25, down move is equal to 0.80, compute, S is this, और X is 45, compute, C 0, ठीक है, ये हमको निकालना था, तो मेरे पास S 0 available है 50, time is equal to 1 year, यहाँ पर मैं, up move और down move दोनों निकाल दूँगा तो, S U, ये कितार है 50 into 1.25, which is 62.50, S D, आरहे 50 into 0.80, which is 40, यहाँ मैंने step number 1, मैंने S T compute कर लिया, S T से C T आएगा, ये कितना आ गया, दिस इस 12.50 and दिस इस निल में, इसको मल्टिप्लाइ करो प्रोबाइबिल्टी से, into P U, P U into P D, P U और P D है नहीं, इसके लिए देखो वर्किंग नोट 1, वर्किंग नोट 1, प्रोबाइबिल्टी अप मूव इस एकोल तो, 1 plus RF minus D divided by U minus D, RF कितना है, 7% RF is equal to 7%, so ये हो गया, 1 plus 0.07 minus D is 0.80 divided by U, 1.25 minus 0.80, ये हो गया, 27 by 45, that is 60%, ये है probability of up move, probability of down move कितना आ गया, 40%, ये आया, 60%, ये आया, 40%, ये है P U, ये है P D, दोनों का दोनों आपने वर्किंग नोट 1 में देख दिए, 12.5 into 60%, क्या आ रहा है ये answer, ये है कुछ और आ रहा है तो, अच्छा, X 45, सॉरी, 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 माइ बैड, माइ बैड, ST से CT निकालना था, X is 45, X is 45, तो 62.5 minus 45, ये आ रहा था, 75, और into 60% कर दिया, ये आगया 10.50, ये आगया निल्ट, ठीक है जी, ये हो गया, step 1, step 2, step 3, C into, CT into P कर दिया, इन दोनों को कम्बाइन किया, ये आगया, CT is equal to 10.50, ये कैसे आए, summation of CT into P, ठीक है न, CT से आपने C0 निकाल लिया, by the way, this was your step 4, और इस से आपने step 5 निकाल लिया, C0, C0 is equal to what, CT divided by 1 plus RF, whole to the power T, CT is 10.50, divided by 1 plus RF, 1.07, whole to the power 1, that is 9.81, ठीक है जी, ये हैं आपके दो पॉइंट्स, आपने ये पूरा का पूरा एक चार्ट बना लिया होगा, probability of up move को, आपने बस ये mention करना है, कि ये जो probability of up move और down move है, ये दोनों की दोनो risk neutral probability है, आर एन probability, ये mention करना है, ठीक है, दोनों का formula आपने mention कर दिया है, अब move factor और down move factor के लिए आप क्या करेंगे, ST is equal to S0 into up move factor, या फिर S0 into down move factor, ठीक है ना, क्या इसी तरीके से आप pot option का value निकाल लेंगे, सेम, जैसे आपने ST निकाला है, वैसे ही step 2 पे pot option की value आजाएगे, अगर इसके बदले, call के बदले, अगर ये put होता तो क्या करते है, अगर call के बदले put होता तब क्या करते है, सारा कुछ सेम ही है, कुछ खास परक हैं नहीं दो, had this been put, then what would be the solution, अगर ये call के बदले put होता, तो क्या करते हैं अगर ये call के बदले put होता, तो यहाँ पर PTU निकालते हैं और PTD निकालते हैं, into probability of up-move, probability of down-move, step 4 is, P into T into probability of up-move, और P at time T into probability of down-move, step 5 is add both, step 6, P 0 is equal to PT divided by 1 plus RF pull to the power T, खत्म, और कुछ नहीं, ठीक है जी, सारा कुछ सेम, in fact एक काम करो, मैंने आपके लिए जो question compute करके दिया हैं ये वाला, इसी case में, इसी case में अगर सारा कुछ सेम है, यही सारी की सारी details है, यही सारी की सारी details है, compute P 0 बोलता तो क्या solution होता, निकाल के बता हूँ, compute P 0 for me in this very case, इसी case में P 0 की value निकालो, फटा-फट, that's it, यह question लिखा हुए आपके लिए, इस case में P 0 की value निकाल लिए, ठीक है, मैं वीडियो पॉस्ट कर रहा हूँ, आपके लिए, यही से कॉपी कर लेते हैं, यह दुबारा कर देता हूँ, चलो, S 0, कितना है, 50, अब move factor क्या है, 1.25 से multiply करना पड़ेगा, down move factor क्या है, 0.80 से multiply करना पड़ेगा, तो spot price at time T हो गया, 62.50 and 40, ठीक है, put की value क्या होगी at time T, if X is 45, what will be the value of put? It will be nil in this case, bet क्या है, 45 से नीचे जाएगा, यहां उपर चला गया, value is nil, value is 5, हाँ यहां ना, probability of up move factor or down move factor यहां आ चुका था, 60 और 40, वो तो same ही रह जाएगा, yes or no, into 60% into 40%, this is nil and this is 2, combined value is 2, यह हो गया, P at time T, P at time 0 क्या होगा, 2 divided by 1.07, whole to the power 1, कितना अतर बता हो, 1.87, कितनों का आया था 1.87, सिर्फ एक परसंद का, just 1%, 2, okay great, अच्छा बढ़ रहा जाते हैं, मैंनत कर निकल जाएगा ऐसी भार में, हूँ, done, अब अगर आपसे एक कुश्चिन एक्जैम में आए, अगर आपसे कुश्चिन एक्जैम में आए, तो मैं पूरा का पूरा बनाता भी नहीं, अगर आप इसके तीन-चार कुश्चिन सॉल कर लोगे न, तो यह माइड विल बिकम सो, क्लियर अबाउट इस वेस्चिन एक यह एक्जैम में, यह सब इतना ताम जाम करने की ज़़ुरत है नहीं, विकॉज हो क्या रहा है, कॉल ऑप्शन में सिर्फ उपर में वैल्यू निकलती है, और पॉट ऑप्शन में सिर्फ नीचे में वैल्यू निकलती है, पॉट ऑप्शन में सिर्फ डाउन मूव फैक्टर में वैल्यू निकलती है, और कॉल ऑप्शन में सिर्फ उपर वाले में निकलती है, तो तो सिर्फ आप क्या किरूगे आप सिर्फ और सिर्फ इतना बना लोगे और उसके बाद आपको पता है सारा का सारा खुछ से तो इट इस यह question करने में actually एक minute लगता है पूरा example करने वाले से एक minute में one minute में solve कर लेंगे अच्छा अब इसी का मैं पार्ट इए लिख रहा हूं पार्ट इए मैंने यह डीटेल्स कॉपी की और मान लीजे मैं यहां पर लिख रहा हूं पार्ट इए यहां लिखा था कंप्यूट सी जीरो एंड पी जीरो यहां पर मैं सी जीरो की वैल्यू दे रहा हूं आपको 9.81 मान लीजे कंप्यूट पी जीरो यूजिंग पूट कॉल पैरिटी करो भाई सॉल मैं नहीं करूंगा आपने करना है देखना एक बार पूट कॉल पैरिटी से क्या है पूट कॉल पैरिटी सी प्लस पी वी ऑफ एक्स इस इक्वल टू पी प्लस एस मैंने स्टूडेंट्स को देख रहा है चो कई बार ना स्ट्रगल करते हैं उनको ने एक्जैम में यह नहीं ध्यान आ रहा हुता कि सी प्लस पी वी ऑफ एक्स था है मतलब वो उनको यह पता है फ्रिडूशरी कॉल और प्रोटेक्टिव पूट बटे सम्टाइम टेंड तो थिंग दैट सी प्लस प्लस पी ऑफ एक्स था और साथ में सी प्लस पी था मतलब उनको नहीं यह यह पता है कि यह चार टर्म्स यूज हो रहे हैं बट उनको यह एक्स पीएस मीनिंग और अंडरस्टैंडिंग तो आपको चीज यह आद आ जानी चाहिए चीज इस इकवल तो 9.81 प्लस प्रेजंट वैल्यव एक्स इस फॉट्टी फव डिवाइड़ बाइड बाई 1.07 इस इकवल तो पी प्लस एस इस 50 पी कितना रहा है बताना 1.8 1.87 आ रहा था है ना क्या यह वाली वैल्यू और यह वाली वैल्यू सेम आ रही है यह आंसर इस तो पुट कॉल पैरेटी तो होल्ड करेगा ही न यहां लिख लो वैल्यू आफ Pt using binomial model is equal to will be same as value of pt या फिर ct जो भी हो और ct will be same as value of this using put call parity तो अगर आपसे exam में बोलता है कि आप what do you call call option और put option की value दोनों निकालो तो अगर आपने call option की value यहां से निकाल लिए सर यह बाइचान से माइए कि नहीं मैंने call option की value निकाल के दी थी 9.81 मैंने यहां से लिए थी फ्रॉम स्टेप बी इस फ्रॉम स्टेप बी कि करना तो दिस विल ऑल्वेज होल्टू पुट कॉल पैरिटी ऑल्वेज होल्स ट्रू ठीक है ना दिस इस डन यह था इजी पार्ट इस चैप्टर का अब आई यह थोड़ा सा क्रिटिकल पार्ट सिखा रहा हूं कि एफ कि एज रेशियो निकाल रहे हैं हम देखिएगा क्या होता है है रेशियो आई यह समझते हैं मुझे मतलब इसके आगे वाला जो पार्ट है ना मुझे लगता है वह अगर आपसे एक्जैम में टेस्ट किया जाए तो कुछ लोग फसेंगे मुझे बात बताओ इस इस एक्जैम्पल को यह इस वर्किंग को ध्यान से देखना और आपने मुझे आंसर करना है आपको एस जीरो पता है एस टी पता है ठीक है आपको एस जीरो पता है और एस टी पता है यह जो प्रॉइबिल्टी से मल्टिप्लाइ किया है मैं इसको थोड़े से आगे देख लूँगा अभी किले मैं से आगे यहां मूग कर दे रहा हूं मैं इन दोनों का यूज करने वाला हूं यह हैज रेशि क्या मैं स्टॉक खरीट सकता हूं अगर मैं किसी स्टॉक पर बुलिश हूं तो क्या मैं वह खरीच सकता हूं हां या ना अंसर करो if I am bullish on a stock, can I buy the stock? ओके, अगर मैं bullish हूँ, अगर मैं bullish हूँ, तो मैं क्या करसकता हूँ? स-प्लस कर सकता हूँ या नहीं? आप yes और no लिखते जाइएगा बस, क्या मैं bullish हूँ? तो S प्लस कर सकता हूँ? क्या मैं C प्लस कर सकता हूँ? क्या मैं P- कर सकता हूं और बीरिश में क्या करूंगा बताना S-C- और P- अच्छा एक बात बताओ अगर मैं ऐसी पोजीशन क्रियेट करना चाहता हूं जिसमें मार्केट कहीं भी जाए मार्केट कहीं भी जाए मुझे नुकसान भी ना हो भले फायदा भी ना हो इस पोजीशन को बोलते हैं डेल्टा न्यूट्रल लेकिन यह जो वर्ड है यह आपको L2 में सिखाया जाता है अभी के लिए आप इसे 100% हैज समझ लो 100% हैज अगेंस्ट प्राइज मूवमेंट अगर मैं ऐसा पोजीशन बनाना चाहता हूं तो मुझे बताना क्या मैं ऐसा कर सकता हूं कि मैं एस प्लस और सी माइनस एक ही पर्टिकुलर प्रोड़क्ट पर कर दूँ अगर मैं एस प्लस अगर मैं एक स्टॉक का शेयर खरीद लूँ और कॉल माइनस कर दूँ तो क्या सेम बात रहेगी और ओवरॉल इंपैक्ट क्या होगा निल अच्छा मैं किसी का सी माइनस और एस प्लस कर दूँ तो ओवरॉल इंपैक्ट क्या होगा निल ठीक बोल रहा हूं कि अलग बोल रहा हूं ठीक बोल रहा हूं सर अच्छा एक बात बताओ मुझे एस और सी दोनों का ही अपसाइड बेट है मतलब दोनों के दोनों सेम डिरेक्शन में मूव करेंगे मतलब एस गोज अप सी विल आलसो गो अप चीक है ना तो अगर मैं एस को लॉंग कर दूँ और सी को शॉट कर दूँ तो जब प्राईस उपर जायेगा तो मुझे यहां पे गेण हो जायेगा और यहां पे लॉस हो जाएगा हां या ना अगर गेन और लॉस का अमाउन बराबर हुआ तो ओवराल बेसिस पे निल हो जाएगा हाँ यहां तक समझ आता है तो लिखो ओके और अगर प्राइज गिर गया तो यहां पे लॉस हो जाएगा और यहां पे गेन हो जाएगा अगर अगेन इन दोनों का मैं किसी तरीके से प्राइज बराबर कर दूं तो अगर इसका लॉस और इसका गेन का कॉंटम बराबर कर दूं तो ओवराल निल हो जाएगा आर यू विट में तिल दिस पॉइंट इफ येस प्लीज राइट ओके इन दे चैट बॉक्स अभी तक किस जिसको सबकुर समझा गया हो ओके लिख दो चैट बॉक्स में बस ठीक है आगे मूव करते हैं एक बार ना यह देखिएगा मुझे बास बताओ जब मेरा स्टॉक चालेश से 62.5 गया वेन इट मूव फ्रॉम 40 तो 62.5 डेल्टा कितना आ रहे है 22.50 वन दे स्टॉक प्राइज मूवड बाइ 22.5 माइक कॉल प्राइज मूवड बाइ सेवंटीन पॉइंट फाइफ जिरो येस नो सेवंटीन पॉइंट फाइफ जिरो हां या ना ठीक है इससे बोलते हैं है रेशियो है रेशियो का क्या मतलब है डेल्टा सी वाइ डेल्टा स याट इस 17.50 वाइड वाइट वैंटी टो पॉइंट फाइफ जिरो यह आया 0.77 बार अर्यों विट में तिल दिस पॉइंट विट में तिल दिस पॉइंट यह नो यह बोलना क्या चाह रहे हैं अगर आप अच्छा एक सेकंड रुको यह है रेशियो आया 0.77 बार इसको 0.78 लिख सकता हूं अब सेम वर्किंग का इसी वर्किंग का पुट का हैज रेशियो निकाल रहा हूं इसी वर्किंग का पुट का हैज रेशियो निकाल रहा हूं देखिएगा या फिर यहीं पर ही लिखी लेते हैं ना पुट का हैज रेशियो हुआ है मुझे इसकी ज़बूरत नहीं है मैंने क्या किए मेरी कॉल की वैल्युव अगई थी 62.5 एन 42.5 अगर मेरा x 45 तो मैंने कॉल निकाला अगर मेरा x 45 है तो मैं पूट की वैल्यू निकालता हूं पूट कितना होगा बताना इब वाट विल बूट इंस केस तब्रक्रेवीज और फाइव तो चैनल बूरत बूर्ण सब्सक्रार पॉर्ट की वैल्यों जीरो ओर फाइव अधा डेल्टा पुट कितना होगा ये बताओ एक पार change in value of put option 5 होगा या minus 5 होगा 62.5 minus 40 plus 22.5 17.5 nil plus 17.5 0 minus 5 so this is minus 5 और hedge ratio of put option ये कितना होगा delta off put option divided by delta spot so this is minus 5 divided by 22.50 यह कितना रहा है बताना माइन्स दिस्assung कर्मिकत अस वी सब्सक्राइट ₺ माइनस जीरो पॉइंट टू टू टीक है मैं जिसको है जरेशियो लिख रहा हूं न इसको डेल्टा भी बोलते हैं है जरेशियो और डेल्टा ठीक है इसका मतलब क्या होता है एक बार वो समझ दो इसका मतलब है चेंज इन वैल्यू ऑफ ऑप्शन ड्यू टू चेंज इन स्पॉट प्राइज और यह कैसे मेजर कर रहे है डेल्टा सी और डेल्टा पी डिवाइड़ बाई डेल्टा एस यह कैसे निकाल रहे है डेल्टा सी बाई डेल्टा एस या फिर डेल्टा पी डेल्टा एस इसको क्या बोलता है डेल्टा या हैंज रेशियो ठीक है ना अब समझने वाली बात यह है कि डेल्टा ऑफ कॉल एपसोल्यूट प्लस डेल्टा ऑफ पॉट एपसोल्यूट इस इकवल तो बन देखो बैट रहा है गया यह जीरो पॉइंट सेवनेट प्लस मॉड औफ जीरो पॉइंट टू नेगेटिव इस इकवल तो वाट यह क्या बना इस इकवैटेट्ट 2.78 प्लस जीरो पॉइंट टू टू अट ऑफ पॉट इस एक्वल तो नेग्स इट सेम एकसर्सथाइज प्राइज हो अगर शेव एकसर्सनेस प्राइज हुद एम मैचउड अरुंट्क Jersey हो सेम अन्डर लाइं दो आपका कॉल का डेल्ता और पुट का डेल्टा का टोटल वन होगा एपसॉल्यूट टर्म्स में तो अगर एक पॉइंट सेवन एट दिया है तो दूसरा पॉइंट टू टू नेगेटिव ही है है एज रेशियो में आपने क्या सीखा आपने सबसे पहली चीछ सीखी यह तो यह एफ वन था है एफ टू यह एफ वन एफ वन में आपने निकालना सीख लिया एफ टू ही के जी एफ थ्री हाला कि यह अंडरस्टेंडिंग आपको खुदी हो गई होगी बट एक बार ध्यान रखो डेल्टा ओफ कॉल इस पॉजिटिव डेल्टा ओफ पॉट इस नेगेटिव डेल्टा ओफ कॉल इस पॉजिटिव डेल्टा ओफ पॉजिटिव डेल्टा ओफ पॉट इस नेगेटिव हाँ या ना आर यू विट मी तिल दिस पॉइंट और नॉट मैं एक बार वीडियो रिकॉर्डिंग पॉस कर रहा हम आप अपने डाउट्स पूश लिजे पहले प्राइस या फिर चेंज इनपॉट डिवाइडेट बाइट बाइचेंज इन स्टॉप प्राइस आपको एक और चीज़ यह पता अजैने कि डेल्टा ओफ ब्लस डेल्टा पॉट्वुट की एब्स इप्सॉल्यूट वाल्यूज इपोल तो बहल बन डेल्टा ओफ पॉजि डेल्टा ओफ कॉल विल भी पॉजिटेव दोनों के दोनों सेम डाइरेक्शन में मूब कर रहे हैं राइट आईए इस ये मेरे ख्याल से आपके एक्जैम का लेवल यहीं तक होगा इसके आगे का कुश्चन वो नहीं देगा लेकिन आपके बुक मेंने क्वेश्चन सॉल किये हुए हैं जो मैं अब आपको कराने वाला हूँ उसके तो इसलिए अगर आप ध्यान देंगे तो आपके लि आप यॉअ औरको निकालना सिखा रहे हूं क्या करने एक बार यह देखिएगा एक बार पॉइंट 7-8 डेल्टा पकल लेता हूं पॉइंट 7-7 यह एक यह वालाव यह डेल्टा एक डेल्टा ऑफ कॉल ऑप्षिन है इसका क्या मतलब है देखिएगा जब प्राइस बढ़ती है जब शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो कॉल का प्राइस घटेगा जब शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो कॉल का प्राइस घटेगा ठीक ना एंड वाइसे वर्सा शेयर का प्राइस गोज डाउन कॉल का प्राइस गोज अप डेल्टा निकाला कैसे था आपने डेल्टा आपने ऐसा निकाला था यू सेड चेंज इंग ओप्षिन ड्यू टू चेंज इंग इन श्टॉक ऑप्षिन या फिर अगर मैं बोलू तो मैं ऐसा भी बोल सकता हूं न डी इंटू डेल्टा एस इस इकवल टू डेल्टा सी है ना मैं बोलना क्या चाह रहा हूं देखिएगा मेरा यह डी आया था 0.77 यह 0.78 बोल दे रहा हूं 0.78 आया था यह 0.78 डेल्टा एस इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि एक कॉल आप्ष्शन 1 कॉल आप्ष्वन इस इकवल टू.78 शेयर्ड इस इकवल टू 0.78 शेयर्ड हा या ना तो अगर आप ऐसा पॉर्टफोलियो बनाना चाहते हैं जिसमें कल price के moment के बाद आपके portfolio की value में कोई change ना हो I repeat आप ऐसा एक portfolio वनाना चाहते हैं कि price चाहे उपर जाए price चाहे नीचे जाए आपके portfolio की value change ना हो तो आपको क्या करना चाहिए आपको one call long कर देने चाहिए one c प्लस कर देना चाहिए और 0.78S- कर देना चाहिए या फिर 0.78S- कर देना चाहिए और 1C- कर देना चाहिए क्या आपको यहां तक की कहानी समझ आ गई था हाँ या ना इस दिस पीस clear to you चीक है आगे बढ़ते हैं मान लीजे आपने ऐसा एक portfolio बनाया होता अगर आपने ऐसा portfolio बनाया होता तो क्या होता आपका S 0 था 50 S at time T कितना था S at time T कितना था 62.50 और दूसरा क्या आ रहा था 40 न? 62.50 और 40 चीक है और CT कितना आ रहा था CT आ रहा था 17.50 और 0 दिस वस 17.50 और 0 अभी तक कि मैंने probability से multiply नहीं किया है नहीं किया है अब मान लो आपने 0.78 shares लिये होते और एक call short किया होता एक call short किया होता तो इस case में आपकी wealth कितनी होती 0.78 इंटू 62.50 प्लस एक call short किया है तो वन इंटू माइनस 17.50 हाँ या ना आपकी wealth यह होती यह नहीं होती इसको total करो कितना रहा है बताओ 0.78 जहां मैंने लिखा है ना मैं computation के लिए 0.77 बार यूज कर रहा हूं मैं 0.77 बार यूज कर रहा हूं तो मैं क्या करता हूं मैं ना अपने calculator में 7 लिख देता हूं 0.7 लिखता हूं मैं जितनी बार टाइप कर सकता हूं मैं इतनी बार 77 लिख देता हूं पॉइंट 7777 जितने बार हो उतनी बार लिख देता हूं इंटू 62.5 एस्टी ओ वन 17.5 नेगेटिव एस्टी ओ टू रिकॉल वन प्लस रिकॉल टू आंसर आ रहा है 31.11 ठीक है एक बार वेल्थ सिनारियो टू में निकालो यह सिनारियो वन था अब मूव वाला सिनारियो टू में निकालो वेल्थ कितनी आ रही है जीरो पॉइंट सेवन सेवन बार इंटू 40 प्लस वन इंटू जीरो यह कितना आ रहा है यह भी आ रहा है 31.11 यह वाले केस में भी वैल्यू 31.11 आ रही है हाँ या ना अगर आपकी वैल्यू 31.11 आ रही है तो लिखो ओके यह तो वाकई एक है यह नहीं है अब एक बार सोच के देखो न चाहे प्राइस कहीं भी चला गया हो आपका पॉट्फोलियो कहां चला गया 31.11 यूर पॉट्फोलियो founders कंप्लीटली घजट येस और नो ये टोटल वेयल्थ है आपकी इस इस टोटल वेल्थ स्टोटल लाग किया होता और एक कॉल죠 आ गांता एक बार एक काम करो, इसको 50 बना के देख लो, इसको 50 बना के देख लो, चलो होगा के, अभी कले इसको और extend नहीं करते, confusion बढ़ जाएगी, मैं बोलना के चाहर हूँ, अगर आप 0.77 stock long करते हो, और एक call short करते हो, तो फरक ही नहीं पढ़ता, आपका कोई भी price हो, price आपका कल के दिन पर कुछ भी price हो जाए, फरक नहीं पढ़ता, आपके portfolio की value, end में 31.11 ही आएगी, ठीक है जी, ये मैंने कैसे निकाला, h into st minus ct, इससे निकाला, आपकी books ये formula यूज कर रही है, लेकिन मेरे ख्याल से, इसे formula बोलूँ चाहे नहीं बोलूँ, फरक नहीं पढ़ता, दोनों cases में value आगई 31.11, अच्छा मुझे एक बात बताओ, अगर मैं time 0 पे देखता हूँ, तो मैंने time 0 पे क्या किया होगा, मैंने time 0 पे 0.77 shares खरीदे होंगे, stock खरीदा होगा, और एक call को short किया होगा, minus 1 into call, ऐसा किया होगा, हाँ या ना, 0.77 stock, कितने पे लिये होंगे, stock का भाव है पचास, और call option कितने पे short किया होगा, यही तो निकालना है, तो minus call option की value is C, is equal to what, यह कितना आ गया, 0.77777 into 50, यह आ गया 38.85 minus C, यह आ गई portfolio की wealth, at time 0, हाँ या ना, यह portfolio value यह portfolio wealth at time 0 हो गई, यहां तक समझा रहा है आपको, यह 31.11 की value कब है, value at time 1 year, इसकी value at time 0 कब क्या होगी, value at T0, क्या होगी बताओ, 31.11 divided by 1.07, यह कितना आ गया, यह आ गया 29.07, यह दोनों की value आपस में match करनी चाहिए, यह कब match होगी, 38.38 minus C is equal to 29.07 कर दो, यह आ गया 9.31, यह आ गया 9.31, देखेगा आपके call option की यह value आ रही थी, गया 9.81, कुछ mathematical mistake हुआ है, कुछ mathematical mistake हुई है, find करो तो एक बार, 7% ही था ना, हमने RF कितना लिया था, 7% लिया था, कितना लिया था, RF, RF was 7% only, just one sec, 0.77 into 50, इस 38.88 है, ओके, दिस इस 38.88, minus 29.07, this is coming out as 9.81, यह precisely correct होगे, यह 38.88 था, अब देखना मैंने क्या किया है, एक बार यह hedge ratio वाला, पूरा का पूरा पीज, complete close कर रहा हूँ, सुनियेगा, मैंने hedge ratio कैसे निकाला, डेल्टा C by डेल्टा S, डेल्टा कॉल है, डेल्टा पोट कैसे निकलेगा, डेल्टा P by डेल्टा S, ठीक है जी, अब मैंको एक hedge portfolio बनाना है, hedge portfolio, मैं क्या चाहता हूँ, कि कल, पोटफोलियो की value constant रह जाए, irrespective of भाव कहीं भी जाए, तो मैं क्या करूँगा, मैं shares long करूँगा, और call short करूँगा, shares long और call short, सर इसका उल्टा भी कर सकते थे, बिलकुल कर सकते थे, कोई फरग नहीं बढ़ता, आप करके देखिएगा, answer same आएगा, L2 में सारे permutation combination है आपके slaves में, सारे permutations combinations है slaves में, यह क्या हो रहा था, hedge portfolio using call option, अगर hedge portfolio using put option बनेगा, तो क्या होगा, आप shares long करेंगे, और put भी long करेंगे, ठीक है न, क्योंकि इन दोनों की अलग-अलग movement है, अगर price बढ़ता है, तो shares long की है, value बढ़ेगी, call short की है, value घटेगी, यह दोनों का है जो गया, no result, अगर price बढ़ता है, तो shares long की है, value बढ़ेगी, put long की है, value घटेगी, combined result, constant, no effect on the portfolio, ठीक है, अब, movement तो पता चल गई, opposite है, यहां movement पता चल गई, same है, एक बार को call और share वाले का hedged portfolio देखते है, यह कैसे बनाओगे, आप delta into stock, जितना delta आया है आपका, dc into delta stock is equal to delta c, यह आगया आपका relationship, हाँ या ना, यह समझ आता है न, यह relationship आ गया, तो एक call में, one call is equal to d into s, one call is equal to delta stock, one call is equal to delta stock, तो अगर आप एक call को short कर रहे हो, तो आप 0.77 shares को long कर दो, ठीक है, जब आपने यह चीज़ की, तो क्या बना, आपके portfolio की value at time t कितनी आई, 31.11, चाहे up move हो, चाहे down move हो, आपके portfolio की value आ रही है, 31.11, ठीक है, portfolio की value at time t, portfolio value at time t is equal to 31.11, portfolio value at time 0 कितना होगा, 31.11 divided by 1.07, यह कितना आगया, यह आगया आपका 29.8, 29.07 आ गया, अब आपने देखा portfolio at time 0 बनाया कैसे जा सकता था, तो यह बनाया कैसे जा सकता था, आप डेल्टा number of stocks खरीदते, minus call short करते, इसकी value कितनी आने चाहिए, 29.07, डेल्टा into stock, stock का price given है, डेल्टा given है, C निकालना है, डेल्टा है 0.77 multiplied by stock, stock का भाव है कितना, 50, minus C is equal to 29.07, C की value आ गई 9.81, इसी तरीके से P की value निकालने जाओगे तो वही आजाए कि 1.81, तो आपको ए 1.81 कितने तरीकों से निकालने आता है, पहला, put call parity से, दूसरा, binomial table, binomial model से, और तीसरा, hedge ratio से, मुझे उमीद नहीं है कि आपसे exam में hedge ratio से, इतना लंबा चौड़ा काम करवाएगा, मुझे क्या उमीद है, आपसे बस hedge ratio पूछ लेगा, मुझे उमीद है आपसे ये जो मैंने आपको पूरा करवाए, इसमें F3 तक के पूछेगा, इसके आगे का नहीं पूछेगा, लेकिन अगर मैं आपकी जगह होता, तो मैं चांस नहीं लेता, मैं करके सारा का सारा जाता, तो this was F4, ठीक है, इसी तरीके से आप डेल्टा पूट की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, हम कर रहे थे कल, ऑप्शन की वैल्यूइशन, जिसमें कॉल की वैल्यूइशन हमने निकाल ली थी बाइप PCP, बाइनॉमियल और डेल्टा, उसके बाद पूट की वैल्यूइशन वन पॉइंट एट सेवन थी, यह मैंने आपको पॉट कॉल पैरिटी और बाइनॉमियल से करा दिया था और हैज रेशियो से करने का होमवर्क दे दिया था जाद अदर लोग कर गया है नहीं है, कुछ लोगों ने भी बना दिया है, ठीक है, अब लेट लेट उस सी जो स्टूडेंट्स का अजब दे स्टूडेंट्स अज़स्टन अज़स्टन इस लिसन फ्रॉम नें क्या किया उन्होंने कैसे किया है, बताईए दोस्तों, क्या करेंगे बताओ, पहले तो इंडिविजूल कैसे में पूट की वैल्यूज मिलेगी हमको, एक्सरसाइस प्राइज ओफ फॉटी फाइफ फाइफ रुपीस, तो इस टाइम टी इस जिल, और फाइफ रुपीस, अब क्या किया आपने, डेन रिक्याट के लेट इस रेशियों, अच्छा, ठीक ह त्वेंटी दूएज पैफ थुएज पर टॉएल पाइव सिरो पॉजिटीव यह नेगेटिव ट्वेंटी इडू पैव 20 इडू पॉजिटिव पॉजिटिव मानिस फैव यह ओके ऐध डेल्टा ईफ ठोट यह कितना है माइनस 5 वाई 22.5 ौ कितना है यह है जिरो पैंट टूट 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 टीक है अब क्या गरूँ तर इसकी वैल्यू हम इंडिविज्वल ऑप्षिंस में डाल के देखेंगे तो उसकी वैल्यू थर्टीन पैंट सेवें थर्टीन पॉइंट एट एट आ रहे है क्या है आपने हैज कैसे बनाया अब हैशन पॉर्फोलियू अब हैशन पॉर्ट पॉर्ट पॉल्यू यह कैसे बनाया आपने 62.5 इंटू हैज रिशयो और 40 इंटू हैज रिशयो प्लास पूट आप वैल्यू जिस इंटु पॉइंट वाइज रिशयो प्लस दर्स जिरो नहीं नहीं भात ही थैपने एक से रूप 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 आरामसे पाइटा डीपी इस एक्विल टू डेल्टा पी डिवाइडड बाइड वैड्टा एस है ठीक है नम आप अब क्या बोल रहे हो डीपी इंट्टू डेल्टा एस इस इक्वल टू डेल्टा भी बोलना क्या चाह रहें देखिएगा स्पॉट स्पॉट और पुट यह ऑपोजट डेरेक्शन में मूव करता है एनी विच वेज डेल्टा भी इस अल्वेज नेगेटिव राइट इसकी जो वैलियो वो नेगेटिव में आती है तक आध यह अभी तक क्या हम जब कॉल के साथ हेजज पॉट्फोलियो बना रहे थे तो व === टलॉघ लॉंग कर रहे हैं क है कोल के साथ बता रहो हो और पुंट शॉट कर रहे ते या फिर फॉट शॉट कर रहे थे और मोन कर रहे थे यह था स्पार्ट और कॉल्स्वाई का दीन या फिर शेयर जो बोलना चाहते हैं वो बोल लिजे अगर आप इसे करेंगे लॉंग तो यूड लॉंग दपोट ऐस वेल अगर आप इसे करेंगे शॉट तो यूड शॉट दपोट ऐस वेल रईट इस इस आउड विल गो थेनो अब क्या रिलेशंशिप बनेगा है रेश्यो इस पॉइंट टू टून था में हैज ratio right little तो दो पॉइंट्स पे आप दो परटफोलियोः देखने वाले एड़ टाइम टी टाइम Garden जी अगर मैं बात करूँ के सब्सथा देगा 85 आपका leaders क्यों कैसा दिखेगा अच्छा एक और चीज में मिस कर गया बोलना अभी तब कि हम बोलते थे वन शेयर स्वरी वन कॉल कि इस इक्वल टू फ्रैक्शनल शेयर्स कि या फिर वन सी इस इक्वल टू एच एस ऐसा कुछ कहते हैं अब आपका पॉर्टफोलियो एट टाइम टी कैसा दिखेगा मुझे बतावा वी हो में के एच इंटू एस प्लिस पी एसा दिखेगा आया न एक कितना जिरू पॉर्ट टू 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 नेगटिव सिंक्टितन अगर अपक्प्रक्रेव तो अशुण10 या pepper पॉंस पॉइंट टू टू ये इंटो फॉटिव ये प्लस पांस रुपेल यही गी है के आपने ताइम में बोड़ा डिफ्रेंस है, माइनस फाइव आना चाहिए माइनस फाइव आना चाहिए हाँ तो तो सेम होना चाहिए दुबारा बोलो सौरी इंवेस्मेंट एंड वैल्यू शुद भी आइधर बोथ निगेटिव और बोथ पॉजट अच्छा ओके ओके ठीकी ठीकी कि एस फेजिए यह माइबट माइबध माइबड इस दोनों का साइन सेम होगा तोनों ओन कर रहे है और दोनों कर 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 रहे हो कितनी आर्ये मुझे बताना एक बाए कि यह सेकेंड वाले केस में भी यह आ रही है अब अगर मैं इसे this is the value at time t अगर मैं इसे फॉल बाक करूं at time 0 तो इसकी क्या वाली हो जाएगी 13.8 divided by 1.07 था गया ये ऐस ताव जाएगं तॉल पॉल वाल्यु नौल आट वहां क्या करेंगे। फोल्स प्र ट। शिरो प्लस पीच इस पॉयं टुरुत बार इनटो एस फिरो कि वाठ फिव फ्टिस ये उन प्लस पीज पॉइंट टू बार इन्टू 50 प्लस पी इस एक्वल तो 12.98 पी इस कमिंग आउट एस 1.87 एग्जाट सेम वैल्यू एक को ध्यान क्या रखना ध्यान सिर्फ यह रखना है कि अगर कॉल वाला पॉर्ट फोलियो बना रहे हैं तो इस एंट में जाके सॉल्यूशन कैसा हुरहे है पूरा का पूरा क्लोजर कर रहा हूं डिस्केशन का इस टाइम जीरो इस टाइम टी यहां पर आएगा एच इंटु एस टी माइनस सी टी चाहे आप मूव हो चाहे डाउन मूव हो दोनों के दोनों में वैल्यू सेम ही आने बादी है ठीक है इसको पूल बैक करेंगे तो इस स्टेप वन स्टेप टू विल भी है एच एस टी माइनस सी टी डिवाइड़ बाई वन प्लस आरे फोल्ट टी पावर टी और यह किसके बराबर होगा एट विल बी इकुल टू एच इंटु एस जीरो माइनस सी जीरो यह इससे सी जीरो की वैल्यू आ जाएगी कंप्यूट सी जीरो ठीक है अगर यही पुट के लिए होगा तो क्या करेंगे सेम चीज़ अगर पुट के लिए होगी तो इट विल भी एच एस टी प्लस पी टी चाहे अप मूव हो चाहे डाउन मूव हो एक की बात है इसकी अगर आज की वैल्यू प्लस पी जीरो इसको डिसकाउंट करो गया डिसकाउंट करने के बाद इस रिलेशंशिप पे रखोगे और यू विल से कंप्यूट पी जीरो आट्स इट ठीक है जी यू कंप्यूट द वैल्यू पी जीरो अंडियर टन यही निकाल लेकले बोला तो इस तिंग जैंट दू अधि मतलब यह इस वाला वीडियो यहीं एंड करता हूं नेक्स वीडियो में देखते हैं जो बच्छे कोई टॉपिक्स हैं फारे जोटा सा पॉइंट रहे गया है हमारा बस यह खतम करेंगे और अप्शन सा हंड्रेट परसेंट प्लोज डन इंडस्टेट फोर एलवन सुनिए अपको टाइम जीरो टाइम टी सब पर वैल्यू होगे रहा निकालने हुए आपको पता है यहां पे कॉल आप्शन की अचसया ऐस एस माइनस एक्स है ना और और को मैंक्स की केस में वैल्यू है मैक्स ओफ गॉमा सिर्स गया मैच माइनस के अट मुछ एक बात बताव यह वाली जो वैल्यू है ऐा ताइम वैल्यू है यह घर ऐआम घख admired निए टाइम वैलिए क्यो नहीं सारे लिख रहे है आइए ये टाइम वैल्यों क्यों नहीं है पेकश सर्थ एंड ऑफ दी क्ट्राइक में टाइम वैल्यू जीरो हो जाता है तो जो टोटल वैल्यू विच इस for an option at any point of time the total value is the combination of IV and TV at maturity TV 0 by definition तो जो बचता है वो IV ही बचता है ठीक है फिर इनफ अब मुझे एक बात बताईए आपकी बुक्स में एक एस्पेक्ट डिसकस किया हुआ है कि lower bound और upper bound of values पूछ रहे हो अभी सिर्फ और सिर्फ call पर focus करते हैं मुझे बताओ at time t मतलब between this मुझे एक बात बताओ यहाँ पर इस option की इस call option की lowest value कितनी होगी lowest value कितनी होगी यह मैं आपको ऐसेच पढ़ा चुगा हूँ सब के सब लिख रहे है जीरो सब नालायक है सब नालायक है हो ही नहीं सकती जीरो मुझे एक बात बताओ at this point of time time value तो पक्का positive होगी होगी time value तो पक्का positive होगी होगी this will be s minus pv of x सही बोल रहा हूं या गलत बोल रहा हूं या फिर 0 इन दोनों का maximum तो आई वी कहां जा सकती है आई वी होगी 0 आई वी हो जाएगी 0 या फिर आई वी होगी positive तो practically इसकी lowest value क्या होगी इसकी जितनी आई वी है वो तो होगी होगी इसकी value plus something something होगी तो इसी लिए इसकी lowest value क्या होगी इसकी आई वी हां या ना इसकी आई वी येस और नो सब्सक्राइब करने तो दिखाता हूं जहां लिखा है कि अब मुझे बताओ यहां पर क्या हो रहा था एक सो पांच होता है तो call is in the money 85 होता है तो out of the money value हो गई 0 मैंने आपसे बीच का पूछा अगर यह सतर रुपए तब क्या होगा यह सतर रुपए तो यह out of the money है यह out of the money है इसका intrinsic value निकालोगे तो 0 आ रहा है लेकिन value फिर भी 0 से जादा ही आएगी अगर बीच में value 1.500 रुपए रहती इसका जो पीछला example था देखो यहां पे value 1.500 रुपए थी तो इसकी intrinsic value में बोल दे रहा था 50 है हलाकि इसमें थोड़ी सी problem है यह 50 नहीं है यह मैं आपका concept develop करा था तब मैंने 50 लिख दिया था अगर आपको ध्यान हो तो this is not 50 actually this should be 50 कैसे निकाला था यह s-x से निकाला था आपको s-pv of x करना है मानलो आर दिया हुआ है पांच परसेंट तो यह s कितना है s is 150 माइनस पीवी ओफ एक्स एक्स कितना है 100 100 divided by 1.054 to the power 9 by 12 यह आएगा ना ठीक कर रहा हूं गलत कर रहा हूं कि यह जो 50 आइवी लिखा है यह से रख करके लिख दिया था लेकिन यह 100 परसेंट सही नहीं है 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 हंड्रेट डिव वन पॉइंट जीरो फाइवाइट दी पावर एक्स पॉइंट सेवन फाइंगेटिव हुआ है कि कि इंट्उ हंट्रेड नेगेटिव प्लस 150 53.5 आ रहा है मेरा देखना यह आ रहे कि आपका 53.59 53.60 लिख देता हूं इसको में यह आ मेरा तो value minimum इतनी तो रहेगी रहेगी तो बोलना क्या चाह रहे हैं कि आपकी जो total value है वो क्या रहेगी IV से तो उपर ही रहेगी 0 plus 50 plus time value क्या रहेगी उसको छोड़ो लेकिन IV से तो ज़ादा ही रहेगी उसकी value हाँ या ना हाँ या ना हाँ जी सर आप तो सही में पढ़ा चुकी हो यह तो मजाक में थोड़ी ना बोल रहा था तो मुझे एक बात बताना एक call option का lower bound क्या होगा हाँ या ना अब बताओ इसका upper bound क्या होगा इसका upper bound क्या होगा इसकी maximum value कितनी हो सकती है एक student ने लिखाए infinite एक student ने लिखाए infinite कल एक question दिया था आपको एक बार वह अला question करते हैं दुबारा रुखिए पहले question करवाया था आपको देखना European call option है एक साल का 105 इसका exercise प्राइज है चार टका आरेफ है तीन महीने के बाद अगर spot rate 115 और तीन महीने के बाद अगर spot rate 120 है तो आपको इसकी value निकाल नहीं है आपको यह दिया हुआ है कि कॉल आप्शन अच्छा ओके आपको 115 और 120 115 और 120 यह दोनों spot rates दिये हुए है एट टाइम 3 एट टाइम 3 आपको spot rate दिया है 115 और 120 अगर कॉल option की value 118 है सौरी अगर कॉल option की value 18 है दिससी 0.25 months अगर 18 रुपय का कॉल option का value है after 3 months तो आपको इसका terminal इसका time value निकालना है तो आप क्या किरोगे आपके पास exercise price दिया है इससे आपने pvfx निकाल लिए वो आगया 101.96 ठीक है वो आगया 101.96 101.96 इस यॉर पीवी ओफ एक्स इस पीवी ओफ एक्स ठीक है एंड यॉर स्पोट इस एक सो पंदरा स्पोट इस एक सो पंदरा तो बैट किसकी लगी हुए यह 101.96 की लगी हुए और वैल्यू है किती एक सो पंदरा तो आपकी इंट्रिंसिक वैल्यू हो गई 13.04 तो आपकी time value कितनी आगे बताना what is your time value 18-13.04 which was 4.96 in this case in this case बताओ इस option की minimum value क्या होगी IV minimum value क्या होगी इसकी IV that is minimum value of यह C plus क्या होगा IV that is 13.04 हा या ना और इसकी maximum value क्या होगी बताओ और यह तो 18 आपने कर दिया मैं बोल रहा हूं इस call option की maximum value क्या हो सकती है यह तो अभी की value आ रहे है ना 18 यह value आप लोग बोल रहे हो 18 यह 18 की value तो अभी आ रहे है यह 18 की value तो अभी आ रहे है मान लो मैं आपको यह कहता है जस्ट वन सिक एक सिकन्द रुपाँ मैं आपको यह कहता कि मान लीजे जो स्पॉर्ट है यह जो स्पॉर्ट है यह देवड़सो हो गया फिर कितनी आती वैल्यू कि फिर कितनी आती वैल्यू कि हैड दिस बीन 150 देन वाट पूर्ट बीड़ केस कि अब समझ नहीं रहे हो कुश्चन को अभी तक भी सुनो आपको वैल्यू फॉप्शन निकाल ला है रहीं का बैल्यू फॉप्षन कि यह मैनस पी वी ऑफड यह है क्या वाट्यो पॉप्शन औ리 आंसर इस नौ यह कया है वैल्यू अफ रॉप्शन के दो दो कंपोनेंट्स है इट आई वी और टीवी पिवी ऑल्वेस पॉजिटेव है तो मिनेमम वैल्यू क्या होगी मिनेमुम आईवी तो होगी वैल्यू आईवी क्या है मैक्स ओफ एस माइनस पीवी ओफ एक्स कॉमा जीरो हाँ या ना यह टोटल में लाके हो गई वैल्यू ऑफ ऑप्शन मैंने आपसे पूछा इसकी मिनिमम्म वैल्यू क्या होगी तो आपने बोला यह होगी मैंने आपसे पूछा इसकी मैक्सिमम्म वैल्यू क्या होगी इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी यह हमेशा पॉजिटेव है यह हमेशा पॉजिटेव है मान लेता हूँ मैं इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी अच्छा इसकी मैक्सिमम वैल्यू कब होगी मुझे बताना जब स्पोर्ट बहुत ज्यादा हो जाए जब स्पोर्ट बहु मान लो स्पॉर्ट होता हंड्रेड तो क्या होती इसकी वैल्यू सर हंड्रेड हो जाती अगर मान सॉरी स्पॉर्ट होता मान लीजे 500 तब क्या होता 500 माइनस पीवी ओफ एक्स मैं आपसे माकसिमम वैल्यू पूछ रहा हूं मैकसिमम वैल्यू क्या होगी मैकसिमम मैकसिमुम वैल्यू होगा स्पॉर्ट इससे ज arrangements आपके पास 2चीजे हैं हैं जब मिनिमूं इसके कितने पैसे लो गा मिनिमूं की टाइम पे आपको सोचना है मैं कितने पैसे लोगा तों पर और मैक्सिमम अगर मैं बोलू तो क्या बोल रहा हूं कि मैं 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 मैंक्सिमम कितने में खरीद लूँगा इसे तो यार अगर मुझे यह खरीद ना हो तो मैं जाके बोलूँगा कि यार मैं चुपचाप से पॉट ना खरीद लूँ जितने का स्पॉट खरीदूंगा मेरे पास क्या दे रहा है मुझे यह ऑप्शन क्या दे रहा है मुझे ऑप्शन दे रहा है राइट टुबाइए आफ्टर 9 मंस अगर थ्री मंस हो चुके हैं तो 9 मंस का डूरेशन बाकी है 12 मंस होने में राइट और मुझे कॉल ऑप्शन एक सो पच्पन रुपए का मिल रहा है तो क्या मैं लूँगा क्या दिया आंसर इस नो मैं कितने मैं क्या बोलूँगा कि यह राइट टुबाइए आफ्टर 9 मंस के बदले मैं सीधा सीधा स्पॉर्ट खरीद के ना बैठ जाओ तो मैं मैं मैक्सिम ना हो तो मैं बोलूँगा ऑप्शन क्यों खरीद हूं चुप चाप से जाके शेरी खरीद लेता हूं यह देड़सो का है तो अगर अगर आपका जो ऑप्शन है वह 155 का है तो आप क्या बोलोगे दिमाग खराब है गया ऐसा तो करोगे नहीं तो आप मैक्सिमम क्या लेकिन पीवी ऑफ एक्स भी तो माइनस करना था मैं बोल रहा हूं इस पॉइंट पर मैंजिन करके देखो जस्टेट इस पॉइंट है जस्टेट इस पॉइंट मानलो बारा महीन है ना यह मानलो 11.5 मंस पे 11.5 मंस पे हूँ चल रहा है यह कितना दए 105 पांटशेहर देड़ सो मानेश लिग यह कोई बंदा मुझसे मैक्सिमम क्तिने रूपएं देगा उस्का दिमाग हरा भाभ है तब भी वो मुझे कितने यह विल पे मी स्पॉर्ट क्यों इससे जादा तो वैल्यू जानी नहीं चीए ना बिकॉज देन ही कें डारेक्टली वाइदा स्टॉक इट्सेल स्टॉक देड़ु सौर्पे का मिल रहा है तो कॉल ऑप्शन इससे मेंगा तो होई नहीं सकता तो वाट इस दा अपर बाउंड इपर बाउंड इस पॉर्ट प्राइज इट्सेल आरियू विध मी ओन डिस और नॉट आगे चलते एक बार पूट के लिए सूचते हैं यही चीजम है एक बार पूट के लिए सोचते हैं यही चीजम है इस पूट का अपपर बाउंड और लोर बाउंड क्या होगा मैं आपको इसके बाद एक जगा बताऊंगा जहां मैं फस्ता था मुझे जब यह सोच के प्रॉब्लम होती थी ठीक है मुझे क्या प्रॉब्लम होती थी मैं आप नहीं वैसे उससे आप डबल कंक्यूज हो जाएंगे आपकी बुक्स यह वाला नरेटिव फॉलो कर रही है तो आप इसी को स्टिक करिए मैं को इसमें जो मैंने आपको नरेटिव समझा है मुझे इस नरेटिव में एक छोटी सी प्रॉब्लम होती थी बटा नौट डिस्कस डाट विट यू कि mij डाओ अ पुट का लोर मंट पर वांड क्या होगा बताई यह की मुझे ऐख बात डराओ कि पुट का लोर्ऋ बाँंड क्या होगा स्पॉट का लोर बांड क्या है और अपर वांट किया है और अपर बाउंड क्या होगा इस वरी-स वर शुर्ट का लोर बाउंड किया होगा अगें इंट्रंसेख वाल्यू इंट्रिंसिक वाल्यू सिंपल है यह भी ठीक है ना कि पूट के केस में भी क्या होगा अगर 10 रुपए इस पीटी एकर पूट का भाव चल रहा है दस रुपए का या फिर अगर कोई भी केस में मैं बोलू अगर मैच्वारीटी पर क्या वैल्लियों अगर बीच में बोलू तो क्या होगी प्रेजेंट वैल्लियो इसके साथ साथ कुछ पॉजिटिव ही है यह अगर जीरो है अगर यह जीरो है तो भी कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा टाइम वैल्यू रहेगी रहेगी लेकिन लोवाउंड क्या है मतलब इसके नीचे तो किसी कीमत पे नी जाएगा तो जीरो के नीचे तो किसी कीमत पे जाएगा ही नी इन फैक्ट अगर आप एक चीछ सोच पा रहे हो अगर आप एक चीछ सोच पा रहे हो तो अगर आप कॉल की बात करें चाहे पुट की बात करें दोनों की वैल्यू कभी भी नेगेटिव हो ही नहीं सकती यह value will always be positive तो lower bound क्या होगा हमेशा 0 lower bound क्या होगा हमेशा 0 और यह lower bound0 किसको भोलना चाहे हूं यह 0 कब होगा this has to be positive always क्या बोगा इसमें एक रहे रहे iv एक रहे टीवी यह tv क्या होगा यह always positive है और iv क्या होगा यह 0 पुट के केस में, अगर आप एक पूट ऑप्शन खरीदना चाहते हो तो मैक्सिमम कितने पैसे दे दोगे अगर आप एक पूट ऑप्शन खरीदना चाहते हो तो मैक्सिमम कितने पैसे दे दोगे बिलकुल एक्स दे दोगे आप और क्या दोगे इससे जाधा तो कभी नहीं पे करोगे इससे जादा तो कभी नहीं पे करोगे पुट के केस में आप मैक्सिमम एक्स दे देंगे ठीक है अब देखेगा आपकी श्वेजर यहां पे नहीं छोट असा डिफरेंस चीज बोलती है और हम वही चीज करेंगे जो यह बोल रहा है देखना यूरोपियन कॉल का माक्सिमम वाल्यू किया ए? स्ट यूरोपियन पुट का मिनिमम वाल्यू यह है लोवर बाउंड यह है अपर बाउंड यह क्या होगे यह स्पॉट यूरोपियन कॉल का लोवर बाउंड क्या रहा है बताना बोल रहा है ct is more than equal to max of 0, st minus x into 1 plus rf hold to the power minus t minus t यह क्या बक्वास कर रहा है यह बोल रहा है आई-वी से ज़्यादा होगा यह सब आई-वी का मतलब है और यह क्या लिख रहा है यह भी इसका मतलब आई-वी है यह सब बक्वास है लंबी-लंबी बाते हैं उन्होंने पता नहीं क्या क्या लिख दिया max of 0, x divided by x into 1 plus rf hold to the power minus t minus t minus s यह क्या है this is nothing but iv तो lower bound तो हमेशा क्या आई-वी हाँ या ना इस lower bound is iv are you with me till this point अपर बाउंड European call का क्या है एक्स यह यहां पर European put का अपर बाउंड क्या के रहे एक्स डिवाइड वाइड वाइड वन प्लस आरेफ hold to the power t minus t यहां पर क्या बोलना चाह रही है यह बोल रहा है बॉस यह था टाइम जीरो यह था टाइम यह था टाइम टी ठीक है अब पुट मैक्सिमुम कितने का लेलोगे जितना एक्स होता क्योंकि आपने एक्स पे करना था एक्स टी अब आपको अगर यहाँ पर time small t पर value निकालनी है तो आप क्या करोगे यह बोल रहा है PV of x होगी इसकी value दिखना है क्या बोल रहा है x divided by 1 plus rf hold to the power t minus t मान लिजेए यह 12 months है यह 3 months है तो 12 minus 3 तो यह क्या बोल रहा है यह answer बोल रहा है PV of x तो हम इसे मान ले रहे हैं यह correct है क्यों विकाज यह बोल रहा है boss अगर कोई चीज आपको 1.500 रुपे में मिलती यहाँ पर तो आप इसके आज थोड़ा 1.500 दे दोगे आप present value of 1.500 दोगे ठीक है जी yes or no अब मैं आपको बता रहा हूँ मुझे problem क्या आती थी मुझे problem यह आती थी कि में को यह लगता था जब मैंने पहली बार पड़ा कि देखना European put के time पे हम क्या बोल रहे हैं कि यार हम बाद में नहीं खरीद के आज ही खरीद लेते हैं तो present value of 1.50 तो एक बात बताना अगर same logic call पे apply करूँ तो अगर मैं को stock की खरीद लूँ अगर मैं आज की rate पे तो यह s के बदले क्या होगा present value of s हाँ या ना but you have to understand that यह जो s यहाँ पे use हो रहा है न यह s small t है यह present value of s capital T नहीं है यह simple small t है long story short बोलना क्या चाह रहे हैं कॉल पुट minimum value आईवी maximum value spot और पीवी ओफ एक्स ठीक है जी बस इतना याद रखना है अगर आपके कोई भी डाउट्स हो तो फ्लीज बोली मैं रिकॉर्डिंग पॉस कर रहूँ ठीक है इस इस इट एस फार एज यह लोवर बाउंड अपर बाउंड वर कंसर्ण यह हम कर चुके हैं यह आपका फाइनल क्रक्स है इसके बाद एक लास्ट टॉपिक रहता है मेरे ख्याल से यह आप से खुद से ही हो जाएगा यह आप से क्या पूछ रहे हैं इन सब का इफेक्ट कॉल ऑप्शन और पूट ऑप्शन पर क्या पड़ता है वह बताओ तो देखना एस माइनस पीवी ऑफ एक्स कॉमा जीरो यह इसका मैक्स सुरी मैक्स ठीक है ना वह बोल रहा अगर प्राइज ऑफ अंडरलाइंग इंक्रीज करोगे अगर स्पॉट इंक्रीज करोगे तो कॉल ऑप्शन की वैल्यू में क्या इंक्रीज पूट में इसका ऑपोजिट डिक् एक्सराइज प्राइज इंक्रीज करोगे इस होल तिंग विल फॉल विल फॉल तो दिससounds इंक्रीज अगें इटीज से क्या अगेइन से वंपलन प्लस आरётсяएव इंक्रीज किया अपने इस होल। इंक्रीजिज और इस this whole thing False Biz घट गया यह गटने से यह पूरा nंवर बढ़ गया तो the overall impact is इंक्रीज इसके वाईसर वर्साइड टिक्रीज रई वन टू थ्री एंडल फोर्थ वॉलाटिलिटी पर क्या इंपाक्ट होगा वॉलाटिलिटी का क्या मतलब है देखना एक बार यह हो आप ताइम जीरो पढब वपर अ कि अगर एक कि एक यह लाईन है डो कि अहीं आपसे पूछ रहा हूं कि सकरेस्ट में अब मैडडीज वरिस फार्मर के सोच नहां किस केस में और ऍावी के जो प्राइजेज नो वो ऐसे रहने वाले मैं और केस नंबर क्रोट प्राइजेज हैं वो ऐसे रहने वाले कि हुआ प्छिश कल वाला नाटप हो गए है जाफ है क्ल प्रिस्क बहुत जादा है न यह तो कहीं भी बाग सकता है बहुत जादा हो सकते हैं तो अगर आप लॉंग पार्टी की बात कर रहें तो हमेशा वोलाइटिलिटी अच्छी लगती है आपको यू लाइफ वॉलाइटिलीटी बेकोज जतना जादा वॉलेटाइल रहेगा उतन जादा उप्षेंस वालुएबल रहेंगे तो टाइम टू एक्सपारेशन को पार्क कर देते हैं इसको छोड़ो कॉस्ट ऑफ होल्डिंग दी अंडरलाइंग एंड बेनेफिट्स कॉस्ट को कैसे काउंट करते हैं बताएगे सब्सक्सक्राइब यहां को द 이번 बोल रहे हैं यहां कोस्ट और बेनेफिट बोल रहे हैं वीडियो अपने अंसर देना र ήक्राइस वाल्यू ओफ फॉरवार्ड क्या होती है वेल्लियो फॉर्वड इस एडिस s minus x divided by 1 plus rf plus present value of opportunity cost minus present value of benefit हां या ना और value of अच्छा अभी तक आप क्या पढ़ रहे थे f की value क्या होती है s minus pv of x तो call option की value क्या हो गई यह हो गई max of 0, s minus pv of x ठीक है जी अब मुझे बताओ अगर forward की यह value है अगर आप option cost और benefit consider कर रहे हो तो value of call option क्या होगी max of 0, s minus pv of x plus present value of opportunity cost minus present value of benefit ठीक है जी यह होगा हां या ना यह होगा अब मुझे बताओ opportunity cost बढ़ाने से क्या होगा overall call की value increase हो जाएगी और benefits बढ़ाने से क्या होगा benefits बढ़ाने से क्या होगा overall value decrease कर जाएगी तो these two are done put में exactly opposite relationship in fact call or put में न हमेशा opposite relationship रहेगा एक्सेप्ट फॉर एक्सेप्ट फॉर volatility एंड टाइम एक्सेप्ट फॉर वोलेटिलिटी एंड टाइम वोलेटिलिटी तुम्हें आपको समझा चुका हूं जितनी ज्यादा वोलेटिलिटी है उतना ज्यादा वैल्यू रहेगी option की time to expiration का क्या मतलब है time to expiration आप already पढ़के आए हैं यह है time zero यह है time t time zero पे time zero पे time value होती है highest यहां पे होती है time value highest और यह धीरे धीरे decrease करती जाती है तो अगर time to expiration ज्यादा है time to expiration मतलब आप टाइम जीरो पे खड़े हो और दो options हैं एक है five year option एक है one year option एक ऑप्शन वन यह है वाला वन यहार ओप्शन वाले की time value ज्यादा होगी या फाइव यह वाले की time value ज्यादा होगी हुआ गो न इसमें आप एसा सोच के देखू न अगर मेर पास दो options है मेली पास दो उप्शन पाइफ काबशन को कि ऑन जियर का ओप्शन एक बार को भूल जाओ पीgen ale एक बार बोलो यह अमेरिकन ऑप्शन है तो मुझे बात बताना फाइव एर अमेरिकन ऑप्शन क्या दे रहा है ना व्र नियरडें खिया दे रहा है हाह या ना सर लेकिन यह तो आपने अमेरिछन वाली चीज़ बोलव दी है और यहां सब कुछ तो सेम्स लिखहा है लेकिन में अमेरिकन पॉट इस सम्सक्वन इस पायर उगा उतना जाधा वैलियutil होगी लेकिन कुछ यूरोपियन पूट्स में ऐसा नहीं होगा कुछ यूरोपियन पूट्स आरन एक्सेप्शन उसके किसमें डिक्रीज हो जाएगी यह मैं आपको एक्जैंपल से समझा रहा हूं देखिएगा पूट का क्या मतलब है बियरेज बैट बुलिश बैट बियरेज बैट मान लीजे टाइम जीरो पे एक्स इस इक्वल टू सौ रुपियर ठीक है जी एक्सरसाइज प्राइज हंडेड रुपीज मेरी क्या बैट है कि भाव जाएगा सौ से नीचे ठीक है कब एक साल में मान लो नौ महीने हुए हैं यह और जो प्राइस एड नाइन मंस हो गया मान लो यह हो गया है पांच रुपए एक रुपए हो गया मान लो मान लो यह हो गया एक रुपे अब मुझे बताना इसमें प्रॉब्लम क्या दिख रही है आपको अगर अगले तीन महीने के लिए होल्ड किया जाए अगर अगले तीन महीने के लिए होल्ड किया जाए इन जनरल जितना लंबा समय उतनी जादा वैल दी लेकिन अब क्या हो रहा है अगले तीन महीने के लिए अगर मैं इस option को hold करूँ तो क्या होगा मुझे अच्छा मुझे एक बात बता सुब को छोड़ो अगर यह American होता अगर यह American option होता और मैं बोलता कि आज इस option को exercise कर लेते हैं तो मुझे benefit कितने कहा था मुझे benefit कितने कहा था अगर यह American option होता और मैं आज यह exercise कर लेता तो मुझे benefit कितने कहा था अगर यह option कौन सा यह option है put option obviously यह option है put option मेरी bet क्या है that price after one year will be less than hundred नौ महीने में price पहुंच गया सिर्फ एक रुपएगा तो क्या मैं bet जीत रहा हूं या हार रहा हूं I am winning the bet कि और अगर यह American option होता और मैं exercise कर लेता आज की डिट में तो मुझे benefit कितने का मिलता मुझे 99 रुपीज का benefit मिलता अब यह ठेरा European option क्या मैं exercise कर सकता हूं at time nine months नहीं कर सकता नहीं कर सकता अब अगर मैं नौ महीने और अगर मैं और तीन महीने के लिए करूं तो क्या possibility है एक possibility है कि यह और डिक्रीज हो जाएगा प्राइस कितना डिक्रीज हो जाएगा वन से जीरो पहुंच जाएगा तो यह जो मेरा विनिंग अमाउंट है 99 का यह इंक्रीज होके 100 हो सकता है और केस नंबर टू प्राइस बढ़ जाए और बढ़ने पे तो मेर अगर बढ़ गया तो मेरा गैन जीरो तक कैंथा कि हां या ना कि जो मैं रुपी चल रहा है मैरा यह ऊगले तीन महिने में अगर यह पहुंचा तो क्या करूंगा वसकता है मेरा लॉस पुरा का पूरा का खाता मुझा और मुझे जीरो कर कि जो गेन यह पूरा पूरा जीरो हो जाय और मेरा गेन हो सकता है जीरो पर आकर ठक जाए हां या ना यह पॉसिबिलिटी है झिस अगर कि ऐ खर, करूंगा अगर मैं deep in the money put की बात करूंगा तो मेरा क्या दे लोगा यह जल्दी से जल्दी मैं exercise कर पाऊं और अगर जादा समय रहता है अगर time to expiration जादा है तो मुझे इसकी value कम हो जाएगी मतलब यह जनरली इसकी वैसे मुझे को positive value नहीं मिलने वाली क्या यह बात आपको समझ आती है हाँ या ना इसी चीज़ को दुबारा एक बार समझाता हूं time zero पे अमेरिक European put है European put ठीक है x is equal to 100 आप क्या चाहोगे spot आपको दो case मिल रहे है spot price at यह time 12 months है है यह 12 months minus five days है 12 months minus five days पर प्राइज हो गया पांच रुपएगा कि स्टी इस इक्वल टू पांच रुपएग और केस नंबर टू केस नंबर टू केस नंबर टू इस पर नहीं हुआ है थ्री मंद्स में हो गया यह पांच रुपएगा आपको केस नंबर एच्छा लग रहा है या केस नंबर बी अच्छा लग रहा है केस ए बढ़िया लग रहा है या केस बी बढ़िया लग रहा है आपको गलत केस बी ज्यादा अच्छा है क्यों सॉरी केस ए ज्यादा अच्छा है येस येस केस ए अच्छा है क्यों क्योंकि दोनों में इंट्रिंसिक वैल्यू तो सेम है दोनों में intrinsic value तो मोटा-मोटा same है ठीक है PV of x-s करोगे तो वो भी अलग-अलग आ जाएगा बट मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि दोनों के दोनों cases में x 100 है और s 50 है लेकिन case number b में न समय बहुत पड़ा हुआ है market में bounce back मारने का case number a में bounce back मारने का समय नहीं बचाए कुछ जादा तो case a में आप definitely sure हो कि ये तो profit में close होगा case b में क्या पता loss में close हो जाए तो यहाँ पर एक तरीके से अगर मैं बोलूँ कि जादा time होने के वज़े से आपको ये negative चीज़ पड़ रही है तो ये correct होगी ये बात ठीक है I've explained you all of these इसका reason समझना अच्छी चीज थी नहीं तो आपको रटना पड़ेगा आपका choice है आप जैसा सही समझे वैसा कर सकते हैं I'm completely done as far as options are concerned thanks a lot take care bye-bye